आज के इस AdornTalks most important podcast, not special podcast, most important podcast में क्या अलग है? अलग है ये वक्त, Jupiter Guru का गोचर, Jupiter अपनी राशि बदल रहा है और ये बहुत मेजर इवेंट है आप सबकी लाइफ में। आप सबकी लाइफ में जितनी भी बारह राशियां हैं उन सारी राशियों में Jupiter के चेंज होने की वजह से, अपनी राशि चेंज करने की वजह से हम सबकी लाइफ में एक बहुत बड़ा इंपैक्ट आने वाला है। आज से इस पूरे साल का जो ये ट्रांजिट स्टार्ट हो रहा है ये सबसे बड़ा है क्योंकि Jupiter प्लैनेट सबसे बड़ा होता है। एस्ट्रो Trishla mam के साथ इस पॉडकास्ट में आपको क्या मिलने वाला है? बहुत सारा ज्ञान, बहुत सारे उपाय और ये आपका एक मौका है। ये एक ऐसा मौका है जिस मौके पे अगर आप खेल गए, आपने चौका मार दिया तो आप मैच जीत जाएंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मौका है। और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि Trishla mam पिछले चार पॉडकास्ट से हमेशा बोले जा रही हैं कि अभी गोचर चेंज होने वाला है और ये इतना इंपॉर्टेंट इवेंट है कि इस पे हम एक बड़ा एपिसोड बनाएंगे, एक महा एपिसोड बनाएंगे, तभी हम ये आपके पास दो ढाई घंटे का एपिसोड लेके आ रहे हैं। अब इस एपिसोड में बहुत सारी चीजें स्पेशल हैं। पहले आपके उपाय जो होते हैं हर बार, वो इस गोचर के हिसाब से जब तक Jupiter एक राशि से दूसरी राशि में आ रहा है, इस पूरी टाइम में आप कैसे इसको एक्सट्रीम बेनिफिट लेके जा सकते हैं। मैंने सीधा एक सवाल पूछा था, क्या ये हम सबके पास मौका है मैम अपनी सारी परेशानियों से दूर होने का, अपने सारे जितने भी चीज़ें खराब जा रही हैं लाइफ में उन सबको संभालने का? Then ma'am said yes. ये एक ऐसा ट्रांजिट है जो आपको बहुत फायदा देके जाएगा। इसकी शूटिंग करने हम जयपुर तक चले गए, आपको बीच बीच में जयपुर के शॉट्स दिखेंगे और बहुत सारी चीज़ें दिखेगी। हम जयपुर में पूरा पॉडकास्ट क्यों नहीं करके आए, उसके पीछे भी एक रीज़न है जो आपको पता लगेगा इस पूरे एपिसोड को देखने के बाद। हमने लाइव जयपुर की पूरी फील देके आपको उपाय बताया है कि आपको कैसे वास्तु करना है, राइट। एस्ट्रोलॉजर Trishla mam आपको वास्तु के भी उपाय बताएंगी कि आपको कैसी चीजें करनी है आपके वास्तु के अकॉर्डिंग, जो इस पूरे गोचर में आपको बहुत मुनाफा देंगी। हमने बारह की बारह राशियों की बात करी है और हर राशि वालों के उपाय की बात करी है, आपको क्या करना है इस पूरे गोचर में और क्या नहीं करना। सो इस पॉडकास्ट में बहुत सारा ज्ञान है, बहुत सारे उपाय हैं। This is one of our special episode. Do check out our website Karmic Gems, जहाँ पे आपको बहुत सारे हील्ड, बहुत सारे चार्ज प्रोडक्ट्स मिलेंगे जो सिर्फ आपके लिए बनाए गए हैं। उन सबको चेकआउट कीजिए। Do check out our another channel Karmic Kritya hindi podcast, जहाँ पे Trishla mam ने बात करी है सेक्स के बारे में, तंत्र के बारे में और बहुत ऐसी बातें जो इंडियन इंटरनेट पे करने से लोग डरते हैं। सो देखिए इस इंपॉर्टेंट एपिसोड को, देखिए इस महा एपिसोड को और अपनी जिंदगी बदलने का एक मौका मिस मत करना। Till then enjoy astro Trishla ma'am on AdornTalks Hindi podcast. Enjoy AdornTalks Hindi podcast, enjoy yourself. जय श्री कृष्ण मैम।
जय श्री कृष्ण।
आ, सबसे पहले तो मैं बोलना चाहूँगा ये पॉडकास्ट जितना इंपॉर्टेंट है उससे ज़्यादा मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा वृंदावन की बातें।
जो अभी हमने पूरा उत्सव अटेंड किया, पूरा लाइक वो आउटस्टैंडिंग था। थोड़ा सा ऑडियंस को बताइए, मैं बी रोल डालूंगा ज़रूर, क्योंकि वो मेरे लिए लाइफ का लाइक एक बहुत ही बड़ा, पूरी जितने भी हम सारे वहाँ पे लोग थे सबके लिए बहुत बड़ा एक सौभाग्य था कि हमने वो अटेंड कर पाए। और वो लाइफ का एक सबसे लाइक मैं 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 मानता हूँ कि ऐसा मोमेंट फिर कब देखने को मिलेगा, लाइक सौभाग्य ही होता है ये।
जल्दी।
जल्दी ऑफ कोर्स, बट थोड़ा सा आप बताइए उसके बारे में, उसके बाद हम ये पॉडकास्ट स्टार्ट करेंगे जो इम्पोर्टेंट है।
आ, हम लोगों ने श्री राधा वल्लभ जी का ब्यावला किया था और उनकी कृपा से बहुत अच्छा उत्सव हुआ हमारा।
जी।
और हम लोगों ने वैसे तो ब्यावला जो होता है वो एक तरह का एक आ, गीत है है ना, जिसे ठाकुर जी को सखी रूप में सुनाया जाता है।
जी।
ऐसा कहते हैं कि सखियों ने बैठ के उनको ब्यावला सुनाया था गा के।
हम्म।
तो आ, वो एक तरीके से ब्यावला उनको सुनाया जाता है, पर हमने उस ब्यावले को थोड़ा सा और अच्छा बना दिया था।
जी।
तो हमने उसके अंदर ब्याह वाली सारी की सारी परंपराएं निभाई थी।
जी।
हमने अच्छे अच्छे बहुत अच्छे भजन और बहुत अच्छे हम लोगों ने बन्ने बन्नी गाए थे, खूब डांस किया था, मेहंदी का कार्यक्रम हुआ था, फिर पालकी निकली थी ढोल वगैरह के साथ, बारात गई थी।
राइट। हम्म। पूरी बारात गई थी पूरी, लाइक सारे नाचते हुए इतना इतनी हाई एनर्जीज के साथ सारे ढोल नगाड़े सारे ऐसे जा रहे थे। बताइए, आप बताइए।
फिर हम लोग ठाकुर जी के मंदिर पहुँचे, वहाँ पर उनका ब्यावला उनके सामने गवाया गया और प्रसादी थी।
Out of the world experience. मैं बहुत इंटरनेशनल, नेशनल हर जगह मैंने खाना खाया है, मैं बहुत बड़ा फूडी हूँ, पंजाबी हूँ, पर अब तक इससे ज़्यादा टेस्टी, यम्मी, स्वादिष्ट, शुद्ध, सारे मतलब जितने मैं वर्ड्स यूज़ नहीं कर सकता, इतना अच्छा भोजन, इतना एक्सट्रीमली लाइक मैं वो बहुत सारा अभी भी खा सकता हूँ, फुल पेट होने के खाने के बावजूद भी मैं खा सकता हूँ, बहुत यम्मी था।
और ठाकुर जी की इतनी कृपा चल रही है मुझ पे तो खैर हमेशा रहती ही है, पर अब संगति का असर तो मेरे साथ साथ वरुण के ऊपर भी बहुत अच्छी कृपा चल रही है। पहले हमने वहाँ पे श्री राधा वल्लभ जी का ब्यावला करा, वहाँ की प्रसादी ली, और फिर हम जयपुर गए तो हमने गढ़ गणेश की प्रसादी ली, और वो भी इतनी अच्छी थी,
हम्म। गढ़ जी, राइट, extremely good. I I feel कि जैसी भगवान जी का भोग लग जाता है, खाना कुछ out of the world he tasty हो जाता है।
पेट भर जाता है, नीयत नहीं भरती।
हाँ हाँ,
ऐसा लगता है अभी थोड़ा और खा ले, थोड़ा और खा ले।
और और डाले।
और हम लोग जब वहाँ पहुँचे थे, रात को करीबन दस बज रहे थे जब हम वहाँ पहुँचे थे, तो हमें नहर के गणेश जी के दर्शन मिले।
हम्म।
और फिर हम लोगों को अचानक से गढ़ गणेश जी के जो पंडित जी हैं, Anand ji, thank you so much Anand ji, आपके आ, साथ की वजह से हमको वहाँ की प्रसादी मिली, तो हम लोगों ने वो भी भोग लिया।
जी।
और मुझे ऐसा लगता है कि ठाकुर जी की प्रसादी कहीं भी खा लो, कैसी भी खा लो, मतलब उसमें स्वाद आना ही आना है।
हम्म। हंड्रेड परसेंट
एक अलग ही उसके अंदर कुछ रम जाता है, क्या पता नहीं,
हाँ प्यार उनका आशीर्वाद।
उनका आशीर्वाद, उनका प्यार, और इतना वो टेस्टी हो जाता है कि ऐसा लगता है कि पता नहीं अंदर तक क्या है जो हमको बहुत संतुष्ट करके जा रहा है।
लाइक वो भोजन ऐसा होता है कि आपके पेट तक नहीं, आपकी पूरी रूह तक पहुंच रहा होता है। लाइक आत्मा खा रही है ऐसा। और मैं मजाक नहीं कर रहा कि मैं पॉडकास्ट के लिए आपको लगेगा कि मैं बोल रहा हूँ, बट वो आपके बस लाइक उसकी खुशबू ही बहुत थी।
बहुत थी।
राइट।
और खाना हम रोज़ाना खाते हैं, भोजन हम रोज़ करते हैं, लेकिन वो एक ऐसी प्रसादी है जिसको खाने के बाद लगता है कि पूरे जन्मों की भूख तृप्त हो गई।
हम्म। राइट।
जैसे ठाकुर जी को देखकर ये नहीं लगता कि आँखों की पूरी ज़िंदगी की एक, हाँ, इन आँखों ने पूरी दुनिया देखी, लेकिन अब ठाकुर जी को देख के लगता है कि अब पूर्ण हो गया।
सब देख लिया, सब देख लिया। हम्म। हम्म।
सारे रंग, सारी प्रकृति, सारे नज़ारे, सब कुछ देखने के बाद यहाँ आके दृष्टि को जो मिल गया ना, वो पूर्ण हो गया।
राइट। हम्म।
अभी तक कुछ खाली था, कुछ अधूरा था, सारी चकाचौंध देख ली, लेकिन कुछ था जो मिस हो रहा था।
हम्म।
वो मुझे लगता है कि जब ठाकुर जी के एक दर्शन होते ना तो लगता है बस पूर्ण हो गया।
एब्सोल्युटली, लाइक वो just one eye contact and everything just थम गया पूरा समाज।
वो एक आंख बस उनको देख लेना और बस वहीं पर।
जी। हाँ, आई I show you सारे, हम ये सारी फोटोज़ वगैरह आपको पॉडकास्ट में दिखाएंगे, बट लेट्स टॉक आज का जो स्पेशल पॉडकास्ट जिसके लिए हम बना रहे हैं, ये बहुत लंबा पॉडकास्ट बन रहा है। एंड हमने नवरात्रि के पॉडकास्ट में बात की थी कि Guru का गोचर चेंज हो रहा है, राइट? और उसके ऊपर मैम ने बताया था कि बहुत सारी चीज़ें देश में, विदेश में, आप सबकी राशियों के अकॉर्डिंग सब में बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। And this a very big topic, very heavy topic, जिसके लिए हम जयपुर तक पहुंच गए आपका शूट करते करते। और I tell you एक छोटी सी मैं स्टोरी बताना चाहूँगा।
हाँ।
वहाँ पे हम लोग जयपुर में शूट कर रहे थे और जयपुर एक्सट्रीमली गर्मी, एक्सट्रीमली गर्मी, एंड बस मैम ने पता नहीं, और मैं कुछ झूठ नहीं बोल रहा, कुछ मजाक नहीं कर रहा, बना नहीं रहा, मैम ने बस इतना बोला था कि वरुण इतनी गर्मी में कैसे शूट होगा, आप, आप कर पाओगे? मैंने कहा यस मैम, हम ट्राई करेंगे, सब कुछ करेंगे। और धूप आ रही है, धूप, अब मैं फ़ोटो दिखाऊंगा, धूप आ रही है और विद इन बीस पच्चीस मिनट के अंदर अंदर बारिश स्टार्ट हो गई।
और मौसम क्या ठंडा हुआ, एकदम चेंज हुआ। और हमने हमने सोचा 20-25 मिनट के हम लोग जो मेन उपाय थे जो मैम को कवर करने थे वो सारे कर लेंगे जो आप तक आने ज़रूरी थे, और वो शूट हमने एक डेढ़ घंटे का कर लिया। अब उसमें कट के सारा बिल्कुल क्रीम हो गया आप तक आएगा, और बाकी का हम कंटिन्यू यहाँ पे कर रहे हैं कृष्ण जी की ब्लेसिंग्स में। सो, ये पॉडकास्ट बहुत इंपॉर्टेंट है पूरे साल के लिए, इनफैक्ट हर बार के लिए जब भी गोचर आता है। सो स्टार्ट करते हैं मैम, आप बताइए गुरु के गोचर के बारे में।
गुरु बृहस्पति जी ने कहा जाता है और इंग्लिश में जिन्हें Jupiter कहते हैं।
हम्म हम्म।
गुरु की जो अपनी राशियां हैं वो है धनु और मीन। गुरु इंसान को प्रसिद्धि देता है, नाम देता है, यश देता है, सद्बुद्धि देता है, संस्कार देता है।
जी।
गुरु जिनकी भी मदद करता है, ऐसा व्यक्ति अपनी भी रक्षा करता है और औरों की भी रक्षा करता है। गुरु बृहस्पति रक्षा, मानव जाति की रक्षा का कार्य ही करते हैं, चाहे वो ब्रह्मांड में रहकर कर रहे हों या वो गुरु रूप में किसी कुंडली में बैठकर लोगों के कल्याण का कार्य कर रहे हों, उनकी रक्षा का कार्य कर रहे हों।
ओके। हम्म हम्म। ओके।
रक्षा बहुत तरह से होती है। रक्षा होती है आपकी, आ, एक तो ये कि कोई आपका शत्रु हो, वो आप पर हावी हो रहा हो, तो गुरु आपकी रक्षा कर रहे हैं उनसे, ठीक है।
हम्म।
एक होता है कि वो आपके बुद्धि को, आपके नॉलेज को इतना बढ़ा दें कि आप हर एक गलत चीज से या नेगेटिव थॉट से अपने आप का प्रोटेक्शन कर पाएं,
हम्म हम्म। ओके।
समझदार बना देते हैं आपको, ठीक है।
वाइज बना देंगे। जी।
इसी प्रकार गुरु या तो किसी की वाणी में बैठकर आपको सही मार्गदर्शन दे देते हैं तो आपकी रक्षा हो जाती है। गुरु आपको धर्म से जोड़ देते हैं तो आपकी रक्षा हो जाती है।
हम्म हम्म।
और गुरु अपने आप में ठाकुर जी का ही एक रूप है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं मैं ये मानती हूँ कि हमारी कुंडली में बैठे हुए गुरु साक्षात ठाकुर जी का आशीर्वाद है,
ओके। जी।
ठीक है। हमारी कुंडली के अंदर बारह राशियां होती हैं, जिसमें से दो राशियां जो हैं वो गुरु बृहस्पति की हैं।
हम्म हम्म।
और गोचर के अंदर गुरु लगभग लगभग तेरह महीने में एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं।
ओके। गोचर का क्या मतलब होता है एग्जैक्ट?
गोचर का मतलब होता है हर ग्रह जो है वो टाइम के साथ ट्रैवल कर रहा होता है, ठीक है।
जी। हाँ।
तो उनका जो ट्रैवल है वो एक राशि से निकलकर दूसरी राशि में चला जाता है, इसे गोचर कहते हैं।
और टाइम पीरियड को।
हाँ, ठीक है।
ओके। जी।
अब जब बृहस्पति अभी तक वो बैठे हुए थे मेष राशि में, मंगल की राशि में, अब बृहस्पति चले जाएंगे वृष राशि यानी कि शुक्र की राशि में,
ठीक है। ओके।
ठीक। और जिस दिन अभी शायद जब पॉडकास्ट डल रहा होगा उसी दिन ये गोचर हमारा बदल रहा होगा।
ये ये पॉडकास्ट एग्जैक्टली उसी टाइम पर डालेंगे जब गोचर चेंज हो रहा है।
हाँ, तो ये उसी समय चेंज हो रहे होंगे एक मई को दो बज के उनतीस मिनट पर, और उस समय चंद्रमा जो है मकर राशि में होंगे।
राइट। जी। ओके। जी।
ठीक है, अब प्रत्येक राशियों पर इनका क्या-क्या इफेक्ट आना चाहिए या क्या आएगा वो हम डिस्कस करेंगे।
हम्म हम्म।
बारह राशियों पर गुरु का क्या प्रभाव रहेगा, लेकिन उससे पहले गुरु से रिलेटेड कुछ चीज़ें जो मैं आपको बता देती हूँ और आप लोग भी बहुत ध्यान से और प्रेम से सुनिएगा।
जी। हम्म हम्म।
गुरु नीच हो जाते हैं मकर राशि में जाकर और उच्च के हो जाते हैं कर्क राशि में, चंद्रमा की राशि में जाकर।
ओके। ठीक है।
ठीक है, गुरु जो हैं वो आपकी कुंडली के अंदर आपको बल देते हैं, बुद्धि देते हैं, विवेक देते हैं। बृहस्पति आपकी गृहस्थी को, आपके गृहस्थ जीवन को बल देने का कार्य करते हैं।
हम्म।
जिस भी व्यक्ति का बृहस्पति अच्छा नहीं होगा, ऐसे व्यक्ति को अपने करे हुए कर्मों से एप्रिसिएशन नहीं मिलेगा,
जी। चाहे कुछ भी वो करता रहे, उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा।
नहीं किया जाएगा।
ओके।
आपको सच्चा गुरु कभी प्राप्त नहीं होगा,
ओके।
आप भटकते रह जाओगे।
हम्म हम्म।
कभी आप, आपने कई लोगों को देखा होगा वरुण, उनका ऐसा होता है कि आ, बहुत आस्था के साथ पता चला वो महादेव को पूज रहे हैं, अब तो जो है वो हमारे भोलेनाथ हैं, बस हमारे भोलेनाथ हैं।
हाँ। जी।
थोड़े दिनों बाद आप उनको देखोगे तो वो माँ दुर्गा का बहुत पूजन करने लगे।
हाँ।
कुछ टाइम बाद आप उनको देखोगे तो वो गणेश जी के भक्त हो गए।
हम्म।
कुछ टाइम बाद आप उनको देखोगे तो वो कृष्ण जी को पूजने लगे।
हम्म।
उनसे पूछो क्यों, तो वो ये कहेंगे नहीं उनका करके कुछ मिला नहीं, उनका करके कुछ हुआ नहीं।
हाँ।
तो ये जो आपको आपके आधिपत्य देव से बार बार हटा देते हैं, वो कौन होते हैं? बृहस्पति।
ओके।
कौन से बृहस्पति? जो आपकी कुंडली के अंदर अच्छे से आपको रिजल्ट नहीं दे रहे होंगे, तो वो आपके मन को बारी बारी धर्म से विचलित करके और आपको एक जगह नहीं ठहरने देंगे।
हम्म। हम्म, ओके, मेक सेंस। एक बार बस थोड़ा सा बीच में लाइट करना चाहूँगा, नीच वर्ड हम यूज़ करते हैं जब वो नेगेटिव इफेक्ट डालता है प्लैनेट। ये बहुत सारे इंटरनेशनल ऑडियंस के फिर कमेंट्स आते हैं, तो उनके लिए।
जो ग्रह होते हैं हमारे, वो दो तरह की राशियों में अपना अपना प्रभाव देते हैं। जैसे उनकी अपनी दो राशियां हैं, आ, मेष राशि मंगल की है और वृश्चिक राशि मंगल की है।
जी। ओके।
सूर्य और चंद्रमा की एक राशि होती है, बाकी जितने प्लैनेट्स हैं उनकी दो राशियां होती हैं।
ठीक है।
तो उसी प्रकार से आपके गुरु बृहस्पति की भी दो राशियां हैं, एक धनु है, एक मीन है।
ओके। जी।
अब इनको दो और घर मिलते हैं जहां पर ये अपना अच्छा और बुरा इफेक्ट दे देते हैं।
हम्म हम्म।
तो जब ये कर्क राशि में होते हैं तो ये उच्च के हो जाते हैं, यानी कि इनका बल जो है वहां पर और ज्यादा अच्छा हो जाता है।
बेटर रिजल्ट आएंगे।
एक तो वो है जो घर है आपका, आपके पास दो घर है, आप उन दोनों घरों को बहुत अच्छे से संभाल रहे हो, और एक आपका कर, कर्म क्षेत्र है जहां जाकर आपकी पावर और बढ़ गई,
हाँ। ओके। जी।
जहां आप और अच्छा अपना कार्य करके दिखा सकते हैं।
हम्म हम्म।
और एक ऐसा स्थान है उससे ठीक सातवीं राशि,
ओके।
जहां पर कोई भी ग्रह उच्च का होगा उससे ठीक सातवीं राशि में वो जाकर नीच का हो जाएगा।
Okay. Okay, got it.
ठीक है, तो जब वो वहां नीच का हो जाता है इसका मतलब उसकी पावर्स जो है वो कमजोर हो जाती है, खराब नहीं हो जाता, नेगेटिव नहीं हो जाता, उसे बल की जरूरत होती है।
हम्म। ओके, और बल हम रेमेडीज से कर सकते हैं।
रेमेडीज से भी कर सकते हैं, सात्विकता से भी कर सकते हैं, अपनी दिनचर्याओं से भी कर सकते हैं, अपने कर्मों से भी कर सकते हैं, अपने भाव से भी कर सकते हैं, अपनी थॉट से भी कर सकते हैं।
गॉट it. जी।
ठीक, तो उच्च राशि में होगा, आप उनके जरा से एफर्ट्स करेंगे आपको तुरंत उसका रिजल्ट मिलेगा। नीच में होगा तो आपको सौ कर्म करने पड़ेंगे तब आपको एक परसेंट उसका रिजल्ट मिलेगा। बस ये अंतर हो जाता है।
सो जब जब भी नीच में है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, it just आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी।
ग्रहों से मेरे ख्याल से कभी भी डरने की जरूरत है ही नहीं।
हाँ, ये तो फैक्ट है, बट मार्केट ऐसी है जो डरा ही देती है।
ग्रहों से डरना नहीं चाहिए, ग्रहों को समझना चाहिए।
हम्म।
ग्रह समझने की चीज है। जो ग्रह आपको पीड़ा दे रहा है उस ग्रह के हिसाब से कर्म करना चालू कर दीजिए ना। उस ग्रह को जो अच्छा है वो कर्म करिए, जो उसको नहीं पसंद है वो कार्य छोड़ दीजिए, तो वो ग्रह अपने आप आपके लिए बहुत अच्छा काम करके आपको अच्छे रिजल्ट्स देने लगेगा।
हम्म। हम्म, मेक सेंस।
गुरु बृहस्पति कहते हैं कि आप सात्विक रहिए, आप धार्मिक रहिए, आप धर्म कर्म का काम करिए। जिनके बृहस्पति अच्छे नहीं होंगे ऐसे लोग मंदिर में जाना बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे।
हम्म।
जबकि बृहस्पति ये कहते हैं कि अगर वो आपकी कुंडली में हल्का सा भी कम इफेक्ट दे रहे हैं तो ऐसे व्यक्तियों को महीने में एक ना एक बार धार्मिक स्थल पर जरूर जाना चाहिए। अब ये बहुत छोटी सी रेमेडी, अब कोई कहेगा ये कैसे,
बताइए।
ये क्या बात हुई कि धार्मिक स्थल पे चले जाओ तो गुरु अच्छे हो जाएंगे।
हाँ। हाँ।
कनेक्शन है ना, चीज़ों का कनेक्शन है एक दूसरे से।
हम्म।
आप वहां जाएंगे आपको बल मिल जाएगा।
सो वो बल कैसे मिल रहा है, लाइक वो कनेक्शन क्या है एग्जैक्ट, कि हमको वहाँ की कॉस्मिक एनर्जीज ऐसी हैं या कैसे रहता है?
कॉस्मिक एनर्जी भी वहां की ऐसी है और आपका जो वो ग्रह है वो चाह ही यही रहा है ना।
Okay, so is it like that कि जो ग्रह होते हैं, सपोज मेरी राशि में वो ग्रह चाहता है कि मैं ये ये काम करूं, और अगर मैं वो काम नहीं कर रहा, उसके अपोजिट काम कर रहा हूँ, तो वो मेरे को फिर नेगेटिव इफेक्ट देगा, सो that कि मैं वापस से ट्रैक पे आऊँ।
बिल्कुल।
तो टेक्निकली अगर मैं इसको बहुत लेमन लैंग्वेज में समझूँ तो सारे ग्रह मिलके मेरी ज़िंदगी बेटर ही कराना चाह रहे हैं।
आप ग्रहों को कैसे आ, कैसे आप सोचते हैं? अगर मैं बात करूं एक कुंडली दिखाने की, आप किसी के पास अगर अपनी कुंडली दिखाने गए तो आप क्या सोचते हैं कि आप क्या करने जा रहे हो वहां पे?
हम्म हम्म।
आप किसी ज्योतिषी के पास जाकर अपनी कुंडली दिखाकर क्या करना चाहते हो?
हाँ, कि ज़िंदगी अलाइन होए, सही चले, सुख शांति बने रहे, कलेश कम होए घर में।
तो आप अपने ग्रहों को क्या समझते हो?
ये तो बहुत डीप क्वेश्चन पूछ लिया आपने मेरे से। ग्रहों को हम, ये मेरा सवाल होना चाहिए था <laughs> बट हाँ, this is this make sense कि
मैं एक आम जनता से ये बात पूछ रही हूँ कि आप ग्रहों को क्या समझते हो? आपको क्या लगता है वो आपके दुश्मन है?
नहीं नहीं, पर ये तो इंटेंस हो रहा है, मज़ा आएगा। ओके, सो मेरे लिए ग्रह क्या है, मैं इनको कैसे देखता हूँ, इस पे थोड़ा सोचता हूँ कि मैं ये समझता हूँ इतने सारे पॉडकास्ट करने के बाद कि ये एक ज़रिया है जहाँ से मैं समझ सकता हूँ कि क्या मेरे पुराने पैटर्न्स रहे हैं, क्या फ्यूचर प्रिडिक्शन जिससे हो सकती है और ये सारी चीज़ें। तो मैं इसको एज अ पैटर्न साइंस देखता हूँ।
सब कुछ हटा दीजिए, आपकी कुंडली, आपका लग्न, आपकी चंद्र लग्न, आपका प्लेसमेंट ऑफ ग्रह जो भी आपके हैं, ये सारे के सारे मिलकर आपको ये बता रहे होते हैं कि वरुण आपके लिए पर्टिकुलरली ये चीज़ें सही हैं और ये चीज़ें सही नहीं हैं।
हटा दिया। हम्म ओके,
आपको जीवन के अंदर इन चीज़ों पर अमल करना चाहिए और इन चीज़ों पर नहीं करना चाहिए।
ठीक है।
एक तरीके से आप ये समझ लीजिए कि ग्रह आपको ये बता रहे कि वरुण आप ज़्यादा ठंडा खाओगे तो आपको टॉन्सिल की प्रॉब्लम होगी ही होगी।
हाँ, okay. AdornTalks Hindi podcast presenting Karmic Gems to you. अब ये कार्मिक जेम्स क्या है, I show you first, उसके बाद मैं आपको स्टोरी बताऊंगा। सो कार्मिक जेम्स हमने एक प्रोडक्ट लाइन निकाली है फॉर ऑल दोस्त जो लोग एस्ट्रोलॉजर्स तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, फॉर ऑल दोस्त जो मेरे पास आते हैं और पूछते हैं कि यार आप हमारे को बताओ कि सही एस्ट्रोलॉजर कौन सा है, आप मेरे को बताओ, तो I tell you this is a perfect way आप अंदर घुस सकते हैं इस ऑकल्ट साइंस की इंडस्ट्री में। इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है जो मैंने एक छोटी सी वीडियो में डाल दी है, आपको हमारे चैनल पे वो पूरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें हम पूरा बता रहे हैं कि कार्मिक जेम्स क्यों शुरू हुआ है और इसके पीछे क्या लॉजिक है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि I know आपका बहुत इंटरेस्ट बना हुआ है इस पॉडकास्ट में, तो so sorry, but I show you क्या चीज़ें हैं।
Bracelets हैं और हम Bracelets नहीं बेच रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, हम लोग ये चार्ज कर रहे हैं और ये आपके लिए बने हैं। ये इसको हमारी टीम, जो एस्ट्रोलॉजर्स की टीम है जो हमने हायर कर रखी है, वो आपके लिए चार्ज करेंगे Bracelets और तब आपके पास पहुंचेंगे। बहुत सारी चीज़ें आप वेबसाइट पे जाइए, वेबसाइट देख लीजिए, बस इनको खरीदना मत। रीज़न खरीदने ना, मैं क्यों बोल रहा हूँ ऐसा मत खरीदना, because इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है। अगर आप इन पे बिलीव नहीं करते हो तो ये आपके लिए काम नहीं करेंगे, एज सिंपल एज that. अगर आप इन पे नहीं मानते हो तो इनको बिल्कुल मत खरीदना। अगर आप मानते हो, देखो सिंपल सा लॉजिक है, आपकी बॉडी, भूत प्रेत पिशाच भगवान सब इस दुनिया में हैं। आप जिस पे मानते हो आप उसको अट्रैक्ट कर लेते हो। तो अगर आप इन पे मानते हो तो ये आपके लिए काम करना शुरू करेंगे। I am so sorry मैं बीच में आया, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और एक बार आप ये वेबसाइट देख लीजिए। और राधे राधे।
आप ज़्यादा गर्म खाओगे पियोगे या आप ज़्यादा गर्म चीज़ों का इंटेक करोगे तो आपका ये दिक्कत आएगा ही आएगा।
गाइडेंस है।
एग्जैक्टली गाइडेंस।
हम्म।
जिंदगी कैसे जीनी है, जिंदगी को किन चीज़ों के साथ जीना चाहिए, उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, हमारी सोच कैसी होनी चाहिए, हम किन किन चीज़ों को फॉलो करें, हम किन चीज़ों को छोड़ दें, किन चीज़ों को त्याग दें, ये सारे के सारे आपके ग्रह ही तो आपको बताते हैं।
हम्म। एक थोड़ा सा ऑफ टॉपिक सवाल है। जब हम ऐसे सोचते हैं कि हमारा मन है ये करने का, और बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स कहते हैं कि ये ग्रह आपका ऐसा मन करा रहा है, तो फिर मैं अपने आप को तो खो खोया हुआ महसूस करूँगा कि अगर सपोज़ मेरे को पता नहीं एग्जैक्टली कौन सा ग्रह क्या मेरे को थॉट्स दे रहा है, बट अगर मेरे को सपोज़ एक ग्रह ऐसे थॉट्स दे रहा है और वो थॉट्स फिर मेरे नहीं होके उस ग्रह के थॉट्स हैं, तो फिर मेरा वजूद कहाँ रहा?
उस ग्रह को जब मैं आपको ये बोल रही हूँ कि आपका चंद्रमा आपको ऐसे थॉट्स दे रहा है, तो आप अपने चंद्रमा के अकॉर्डिंगली काम करना स्टार्ट कर दीजिए ना,
हम्म हम्म। तो फिर मैं अपने थॉट्स को अलाइन कर पाऊंगा।
बिल्कुल कर पाएंगे। आप मुझे एक बात बताइए ना, जितने भी ऋषि मुनि हुए हैं, जितने भी साधु संत हुए हैं, जितने भी बड़े बड़े योगी हुए हैं, इन्होंने क्या किया है?
बहुत तप करके इन सारी चीज़ों को अलाइन किया। इज़ it like कि अपने आप को प्रकृति के साथ एक कर देना?
प्रकृति के साथ एक कर देना या अपने जीवन को एक सुचारू रूप से चलाने के लिए अपने आप को खाली कर देना, शून्य कर देना।
हम्म, ओके, शिव जी की तरह।
हाँ,
हम्म,
और ये क्यों किया गया? केवल इसीलिए कि हमारे मन में किसी भी तरह के विकार ना आए, हमारे मन के अंदर किसी भी तरह के कोई नेगेटिव थॉट्स ना आए, हमारे कर्मों में कुछ नेगेटिविटी ना हो, हमारे मन वचन या कर्म से कभी किसी का बुरा या हास ना हो।
सेकंड thoughts. Hmm, ओके.
इन्हीं चीजों पर तो कंट्रोल करने की कोशिश की गई है।
हम्म हम्म
इन्हीं चीज़ों को बैलेंस करने की बात करते हैं।
हम्म।
जब बहुत ज़्यादा मन विचलित होता है, हम बहुत ज़्यादा डीप डिप्रेशन में चले जाते हैं, हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स में आ जाते हैं, जब हमारे अंदर बहुत उथल पुथल चल रही होती है, भयंकर समुद्र की लहरें हमारे मन के अंदर विचलन कर रही होती है, तो हम क्या करते हैं, मेडिटेशन करो,
हाँ, मन शांत करते हैं।
मन शांत होगा,
हम्म।
ध्यान लगाओ, पूजा पाठ करो, मन शांत होगा।
हम्म।
तो ग्रह क्या है? माध्यम है ना। आपकी हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है ग्रह।
मतलब अगर जैसे भी ज़िंदगी जीनी, एक तो हो गया मैं ज़िंदगी जीना चाहता हूँ, और दूसरा हो गया मेरे को ज़िंदगी कैसे जीनी चाहिए,
मेरे हिसाब से मैं ये दोनों भी नहीं कहूंगी, मैं ये कहूंगी कि अपने ग्रहों को जानकर, पहचानकर, उनकी प्रवृत्ति को, उनकी चीज़ों को, उनका आपसे क्या एक्सपेक्टेशन है ये जानकर वो आपको हेल्प करते हैं हर एक चीज़ को इजी बना देने के लिए।
जो आपका एक्चुअल लाइफ का पर्पस है।
आपके लाइफ के जो गड्ढे हैं ना, उनको भरने का काम कर देती है आपकी कुंडली में बैठे हुए ग्रह।
हाँ। हम्म, ओके, क्लियर।
मुझे सक्सेस चाहिए, मंगल नहीं दे पा रहा मुझे सक्सेस, मंगल की वजह से मेरी सक्सेस रुक रही है, सूर्य की वजह से मेरी सक्सेस रुक रही है, तो मुझे सूर्य और मंगल से रिलेटेड कार्य कर लेने चाहिए।
तो मेरी सक्सेस हो जाएगी।
हाँ
और अगर मेरे को चंद्रमा की वजह से हो रही है तो मेरे को उनके लिए कार्य करना चाहिए।
हाँ, तो ग्रह हेल्प कर रहे हैं ना, ग्रह मित्र हैं आपके, शत्रु नहीं है।
हम्म। हम्म।
ग्रह कोई खराब नहीं है, एक तरीके से देवता है, देवताओं में पूजा की जाती है हर ग्रह की।
सो बेसिकली इसी बात को, आपकी बात को आगे लेके जाएं तो आपने बताया कि सूरज और सपोज मंगल हमारे को रोक रहा है, वो रोक इस अब अब यहीं पे बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स डरा देते हैं कि आपको रोक रहा है तो आपके दुश्मन है, बट आपने कहा कि ये दोस्त हैं। अब दोस्त है तो इसको मैं ऐसे समझूं कि अगर मैंने सूरज की जो भी रेमेडीज़ हैं या मंगल की जो रेमेडीज़ है वो करा तो मैंने अपने लाइफस्टाइल को बदला, मैंने अपने सोच को बदला, अपने आप को और मेहनती बनाया करा, तो उन्होंने मेरे को हेल्प किया कि नहीं अभी तुम इस जहाँ पे पहुँचना चाहते हो उसके काबिल नहीं हो, तो आप ये सारी चीज़ें करके उसके काबिल बनोगे तो आपको वो चीज़ें मिलेगी, नहीं तो अगर आपको नॉर्मली मिल गई तो आप वैसे भी नहीं संभाल पाओगे।
मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल देती हूँ वरुण।
हाँ जी।
जैसे कि अगर किसी के दूसरे भाव के अंदर शनि बैठा है, मंगल बैठा है या राहु बैठा है, तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वो बहुत कटुवाणी का होता है, बहुत हार्श बोलता है, बहुत गंदा बोलता है, एकदम रूड बोलता है।
हाँ जी। हम्म। रूड एकदम, हम्म।
ऐसे व्यक्ति के अगर आप वाणी पर कंट्रोल करा दो,
हम्म।
ऐसे व्यक्ति को अगर आप मौन रखना सिखा दो,
हम्म।
करके देख लीजिए, थाउजेंड परसेंट नहीं कह रही हूं मैं, आप जो कहें जितना कहें उतनी काउंटिंग तक ले जाइए, ये आपके साथ काम करेगा ही करेगा। ऐसा व्यक्ति अगर अपनी वाणी के ऊपर संयम रख सकता है तो ऐसा व्यक्ति करोड़ नहीं अरबपति हो सकता है।
Okay, got it.
हम्म।
पर वो व्यक्ति क्या करेगा? मंगल के उपाय कर लेगा। हर शनिवार को शनिदेव के मंदिर में चला जाएगा, मेरा तो शनि खराब है इसलिए मुझे सक्सेस नहीं मिल रही।
हम्म।
शनि वहां बैठे ही इसीलिए है कि बेटा मेरे अनुकूल काम कर, मैं जो चाह रहा हूं वैसा बन जा, फिर देख मैं तुझे क्या देता हूं।
हम्म।
ठाकुर जी क्या कहते हैं? सेम यही तो कहते हैं, तू मुझे अपने आप को एक बार सौंप के तो देख, फिर देख मैं तेरी क्या किस्मत बनाता हूं।
हम्म। राइट।
हर किसी के हाथ होते हैं और हर किसी के हाथ में किस्मत की रेखा होती है। छोटी बड़ी ये अलग बात है, कटी या साफ ये अलग बात है।
हम्म।
इसका मतलब किस्मत तो आप लेकर आए हो, कर्म तो आप लेकर आए हो, वो बनाना कैसे है और बिगाड़ना कैसे है ये आपकी कुंडली आपको बता रही है।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
आप ये चाहेंगे कि कोई गुरु प्रधान व्यक्ति अपने जीवन के अंदर धर्म के नाम पर एक रुपया भी खर्च ना करे, धर्म के नाम पर एक छोटी सी चीज भी ना करे, किसी धार्मिक स्थल पे ना जाए, धार्मिक स्थलों पे जाकर वहां पर किसी भी गरीब व्यक्ति की किसी तरीके से सहायता ना करे, तो ऐसे व्यक्ति का गुरु कैसे ठीक होगा?
हम्म।
कर्म करके, केवल कर्म करके नहीं होगा।
कर्म ही करना पड़ेगा। नहीं, उपाय करना।
आप कितने भी वर्कहोलिक हो जाइए, आपको अपने करे हुए कर्म का हंड्रेड में से टेन परसेंट मिलेगा, नाइन्टी परसेंट फिर भी खाली रह जाएगा।
ओके। हम्म।
उच्च का गुरु कोई लेकर बैठा है, बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं गज केसरी योग लेकर बैठे हैं, उच्च का गुरु लेकर बैठे हैं। आप उच्च का गुरु लेकर बैठ जाइए, आप लाभ स्थान में गुरु लेकर बैठ जाइए। वैसे तो गुरु जिस घर में बैठते हैं उस घर की हानि करते हैं, और गुरु की दृष्टि जिस घर पे जाती है उस घर का लाभ होता है।
ओके।
शनि के साथ उल्टा होता है, शनि जिस घर में बैठते हैं उस घर को बढ़ा देते हैं और जिस घर पर अपनी दृष्टि डालते हैं उसको थोड़ा सा परेशान कर देते हैं।
रिश्ता होता था। ओके।
परंतु गुरु अगर लाभ स्थान में बैठ गए, गुरु अगर उच्च के हैं, गुरु अगर आपकी कुंडली में आपको बहुत अच्छे फल दे रहे हैं, उनका नक्षत्र बहुत अच्छा है, तो ऐसी कंडीशन में जो व्यक्ति है अगर उसके अंदर किसी को सुनने की क्षमता नहीं होगी,
हाँ।
कई लोग नहीं होते कोई बात चल रही होती बीच बीच में काट देते हैं,
हाँ, अपनी बात रखने लग जाते हैं।
अपनी बात रखने लग जाते हैं, मेरी बात ऊंची रखो, मेरी बात को पहले प्रायोरिटी दो, मेरी बात पूरी होनी चाहिए, आप कुछ कर रहे हो करते रहो, लेकिन नहीं मेरा काम पहले करो।
हम्म। हाँ।
तो आप बेशक उच्च का गुरु लेकर बैठ जाइए साहब, आप चाहे लाभ स्थान में गुरु लेकर बैठ जाइए, चाहे आप किसी भी अच्छे स्थान में गुरु को वास करा दीजिए आपकी कुंडली के अंदर, आपको उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे।
ओके।
वाह, चलो यहाँ तक हमें समझ आया। अब हम लेके चलते हैं इसको कि आ, जैसे आपने बताया गोचर चेंज हो रहा है, इसका कितना हद तक इम्पैक्ट होता है? लाइक कि जैसे अब सपोज मैं मान के चलो मेरी लाइफ अभी जिसकी जितने भी ऑडियंस देख रहे हैं उन सबकी लाइफ चल रही है, अब जब ये पॉडकास्ट चल रहा है तभी गोचर चेंज हो रहा है, अब से कुछ चेंजेस आने स्टार्ट हो जाएंगे लाइफ में जो हमें दिखेंगे?
जब भी कोई बड़ा ग्रह परिवर्तित होता है, वो ग्रह है जो एक बहुत मैक्सिमम टाइम तक उस जगह पर या उस स्थान पर बैठते हैं, जैसे कि शनि।
हाँ जी, हाँ जी,
शनि को इसीलिए सबसे ज़्यादा डराया जाता है, सबसे ज़्यादा डरावना ग्रह बन गया है शनि।
हम्म,
जबकि मैं कहती हूँ अगर आपने शनि को अपना गुरु बना लिया ना, तो इससे अच्छी यूनिवर्सिटी नहीं है कोई दुनिया के अंदर, पूरे ब्रह्मांड के अंदर।
अरे वाह,
शनि अगर आपके गुरु बन गए तो आप वो बन जाओगे जो किसी ने सोचा नहीं होगा।
ओके,
इसी प्रकार गुरु जब गोचर चेंज करते हैं, उस समय अगर आपने अपनी राशि के साथ गुरु का कॉम्बिनेशन मिलाकर वो कर्म करने चालू कर दिए, तो गुरु इतने अच्छे रिजल्ट्स दे देंगे जो आपके अगले आने वाले 12-15 सालों को संवार देंगे।
ओके, तो मतलब ये मौका है।
ये मौका है।
तो ये ये कितना इम्पोर्टेंट इवेंट है सबके लिए जितने भी ऑडियंस देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये समझ नहीं आएगा कि ये लाइक
हंड्रेड परसेंट, हाँ, हंड्रेड परसेंट इसका बहुत प्रभाव आएगा सबके ऊपर।
हम्म, मैं ये जानबूझ के सवाल पूछ रहा हूँ इंटेंसिटी बनाने के लिए, because ma'am ने बताया था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है और इसलिए हम इतना भाग रात हो रही है और हम किस हालत में ये पॉडकास्ट रिकॉर्ड कर रहे हैं ना, और क्या हमें एडिट कब करना है, डालना है, ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि दिस इज़ इम्पोर्टेंट और इसलिए ये पॉडकास्ट हम बना रहे हैं, इतना लंबा बना रहे हैं कि ये एक्चुअली इंपॉर्टेंट है और ये आपका एक मूवमेंट है, मौका है जहाँ पे आप जो भी लोग परेशान हैं वो चेंजेस कर सकते हैं, राइट? तो अब आप बताइए।
हमें नेट आज मुझे लगता है 20 से 25 दिन हो गए हैं और हमारी ऐसी ट्रैवलिंग चल रही है कि हम रोज़ रात को तीन चार, तीन चार बजे तक जाग रहे हैं और सुबह वापस से हम 10-11 बजे अपने काम पर वापस लग जा रहे हैं।
हाँ, एक हम्म, बैक टू वर्क।
और मेरे साथ तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे करनी होती हैं। तो ऐसी स्थिति में हम लोग रात को 3:30 बजे आए हैं वापस और अगेन आज फिर हम, हम आपके साथ पॉडकास्ट कर रहे हैं।
हाँ हाँ, मतलब I tell you date भी नहीं बदली है और मैं मैम से फिर से मिल रहा हूँ। <laughs> एग्जैक्टली डेट भी नहीं बदली है आज की।
हाँ।
हम रात को तीन चार बजे आए हैं और फिर से शाम को काम पे हैं। काम सुबह से ही कर रहे हैं और शूट पे फिर से शाम को है। <laughs> तो अब ये इतना इंपॉर्टेंट इवेंट है, जितनी भी ऑडियंस देख रही है उन सबका एक मौका है, तो इसमें वो क्या करें और क्या ना करें।
आपकी चंद्र राशि, चंद्र राशि का मतलब होता है जब आपका जन्म हुआ है उस डेट, उस टाइम पर चंद्रमा जिस राशि में विराजमान थे, जिस राशि में बैठे थे, वो आपकी चंद्र राशि होती है।
ओके।
ठीक है, उस राशि के हिसाब से ही हमारे जीवन की सारी चीज़ों को देखा जाता है। विदेशों में सूर्य प्रधान होते हैं और हमारे इंडिया के अंदर चंद्र प्रधान है।
तो जितने भी लोग बाहर पैदा हुए हैं इंडिया से, वो सूर्य को देखें।
उनकी जो कैलकुलेशन होती है वो सूर्य के उस पर बेस्ड होती है, वो सन को ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं और हम लोग जो है वो मून को ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं।
ओके।
हमारे यहाँ जितने भी हमारे त्यौहार हैं, हमारा पंचांग है, हमारी जितनी तिथियाँ हैं, वो सारी की सारी चंद्रमा के ऊपर ही आधारित हैं।
ओके। जी।
पूर्णिमा, बड़ी पूर्णिमा आ गई तो हमारे यहाँ होली हो गई, अमावस बड़ी आ गई तो हमारे यहाँ दिवाली हो गई, है ना।
हम्म।
चौथ आ गई तो हमारे यहाँ करवा चौथ हो गई, तीज का चांद है तो हमारे यहाँ हड़ताल का तीज हो गई।
जी।
इस तरीके से हमारे यहाँ पर चंद्रमा प्रधान माने गए हैं।
ओके।
तो हम लोग चंद्र राशि को ज़्यादा विशेष मानते हैं। ये बात अलग है कि आप समय के साथ सब बहुत मॉडर्न हो गए हैं तो वो लोग सन साइन जो होता है उसको ज़्यादा बड़ा मानते हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर आप प्राचीन बात करेंगे, आप मुझसे बात करेंगे कि आप ज्योतिष जब आरंभ हुई थी उसके हिसाब से बताइए, तो आपको हमेशा अपनी चंद्र राशि के अनुरूप ही चीजें करनी चाहिए।
वैदिक एस्ट्रोलॉजी के अकॉर्डिंग।
बिल्कुल, जैसे कि आपको कोई मुहूर्त निकालना है तो आप अपनी चंद्र राशि के अकॉर्डिंग निकलवाएंगे।
ओके।
शादी में जब लोगों की कुंडलियां मिलाई जाती हैं, वैसे तो कुंडलियां बहुत कम लोग मिलाते हैं, गुण मिलाते हैं, तो जब गुण मिलाए जाते हैं तो वो भी नाम पर ही आधारित होते हैं और वो नाम जो होते हैं वो चंद्रमा की राशि जो आपकी है उसी पर आधारित होते हैं।
हम्म। ओके।
आपको कहीं का मुहूर्त करना है तो वो जो तिथि है वो भी आपकी चंद्र राशि से ही देखी जाएगी।
हम्म। ओके।
तो आपकी लाइफ के जितने भी इवेंट्स हैं, आपकी लाइफ के जितने भी बड़े उत्सव हैं, वो सारे के सारे आपकी चंद्र राशि के आधार पर ही कोई ब्राह्मण आपको निकाल कर बताएगा कि ये इस समय होना चाहिए, ये इस समय होना चाहिए, ये इस समय होना चाहिए।
ओके। सो ये अब ये लाइफ टिप भी मिल गई आप लोगों को आगे के लिए भी।
जी।
ओके।
तो आपकी जो भी चंद्र राशि है उससे आपका जो ये गुरु है वो गोचर के अंदर परिवर्तन कर रहे हैं और उसका प्रभाव आपके ऊपर क्या आएगा।
ओके। दिल थाम के बैठ जाएं सारे, बताइए।
मेष राशि, मेष राशि के अंदर अभी गुरु विराजमान थे, अब गुरु वहां से निकल के वृष राशि के अंदर प्रवेश कर रहे हैं।
हाँ जी।
मेष राशि वालों को सतर्क रहने की जरूरत है। मेष राशि वालों को स्किन प्रॉब्लम हो सकती है, खास करके उनको बाल, बाल भी कहाँ, बीच में जो चोटी वाला स्थान होता है, यहां से उनको बाल जाने की दिक्कतें उत्पन्न हो सकती हैं।
टाँट के।
जी।
ओके।
मेष राशि वालों को यश, मान, कीर्ति थोड़ा सा दिक्कत करेगी और उनको छोटी छोटी बातों पर ऐसा लगेगा जैसे उनका हास हो रहा है, उनका अपमान किया जा रहा है, उनकी वैल्यू नहीं है।
हम्म। ओके।
ठीक? मेष राशि वालों को केसर मंदिर के अंदर दान करना है गुरुवार के दिन।
ओके।
मेष राशि वालों को शिवजी के मंदिर में जाकर नंदी जी के गले में एक घंटी बांधनी है गुरुवार के दिन, और ऐसा उनको हर महीने एक गुरुवार जरूर कर लेना है, यानी कि तेरह महीने तक तेरह अलग अलग शिव मंदिरों में जाकर उनको नंदी बाबा को एक घंटी बांध देनी है।
जी। अ, एक बार आप ये भी बता दीजिए कि ये जो गोचर है ये कब तक है, लाइक ये वैलिडिटी होती है इसकी कैसे?
तेरह महीने तक रहेगा। नेक्स्ट ईयर 2025 में जून में ये वापस से चेंज होंगे, फिर ये मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे।
ओके। तब हम उसके लिए बना देंगे,
हाँ, तब तो हम आएंगे ही बनाने।
तब तक आप ये देखो, बताइए।
वृष राशि, वृष राशि में गुरु जा रहे हैं और ये शुक्र की राशि है।
हाँ जी।
शुक्र लोगों के लिए सिर्फ लग्जरी है, रोमांस है, लव है, सेक्स है, बस यही है। जबकि शुक्र सच मायनों में देखें तो सच्चा प्यार है,
Okay, true love.
True love. शुक्र आपकी कुंडली के अंदर आपके पार्टनर का आपके प्रति अनकंडीशनल लव दिखाता है।
ओके। जी।
शुक्र आपकी कुंडली के अंदर अगर बैठे हैं अच्छे स्थान पर और अच्छे रिजल्ट्स दे रहे हैं, तो आपको आपके पार्टनर की वजह से, उसके आपसे प्रेम करने की वजह से, जैसे ठाकुर जी के साथ था, ठाकुर जी की शक्ति का स्रोत कौन है?
हम्म। राधा रानी।
जी। इसी तरीके से आपकी शक्ति का स्रोत भी आपका साथी ही बनेगा।
ओके।
ठीक है, आप अपने लक्ष्य से चले ना चले, लेकिन आप अपने साथी के लक्ष्य से बहुत आगे बढ़ जाएंगे,
हम्म, इनहांस हो जाएगा वो।
एनहेंस हो जाएगा। तो शुक्र भी देखिए, चाहे राक्षसों के सही, लेकिन है तो गुरु।
हाँ।
और शुक्र के पास अपने तरह की बहुत सारी विविध विद्याएं हैं।
जी।
शुक्राचार्य इतने ज्यादा ज्ञानी व्यक्ति थे कि उनके पास जितनी शास्त्रों की, जितनी ग्रहों की गणना की उनके पास में विद्या थी, उतनी ही उनके पास में तंत्र की भी विद्या थी।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
उन्होंने ही राक्षसों को मार्गदर्शन हमेशा दिया है कि ये कर लो तो ऐसा हो जाएगा, ये कर लो तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा तप कर लोगे तो तुमको ये वरदान मिल जाएगा,
हम्म। ओके।
है ना।
जी।
अब आप दो गुरुओं के साथ चलने वाले हैं।
हम्म।
आपकी राशि के आधे पत्ते
Guru.
शुक्र, ठीक है, जो आपके अंदर कैसी फीलिंग्स देते हैं कि बहुत बड़ा बनना है, बहुत बड़े-बड़े काम करने हैं, बहुत पैसा होना चाहिए, बहुत नाम प्रतिष्ठा होनी चाहिए, लग्जरी गाड़ियां होनी चाहिए, बड़ा घर होना चाहिए, राइट।
शुक्र। हम्म हम्म। जी जी।
अब वहीं पर आकर बैठ गए बृहस्पति Guru.
जी।
अब वो आपको क्या करेंगे? देंगे, बहुत कुछ देंगे, लेकिन कैसे?
डिटैच करा के।
नहीं, आपकी उन सारी चीजों को सात्विक बना के।
वही एक सात्विक बना के स्पिरिचुअलिटी के साथ।
आप जितना ज्यादा धर्म के मार्ग पर जुड़ जाएंगे, आप जितना ज्यादा धर्म को मानने लगेंगे, आप जितना ज्यादा महादेव की पूजा करने लगेंगे, आप जितना ज्यादा गुरुओं का सम्मान करने लगेंगे, नाम, यश, प्रतिष्ठा, पैसा, लग्जरी, ये सब कुछ आपको ये Guru के गोचर में प्राप्त होगा ही होगा।
हम्म।
आपके जो इतने साल के सपने पूरे नहीं हो पा रहे थे, ये सही समय है आपके उन सपनों के सही होने का।
हम्म।
लेकिन आचरण बिगाड़ा तो यही समय है आपके डूब जाने का।
सो बेसिकली आपको धर्म और सारे इन चीज़ों में जाना चाहिए।
और दिखावे का धर्म नहीं, दिखावे का वो रील वाला धर्म मत करना कि आप टीका लगा के घूम रहे हैं और आप अपने आप को धार्मिक कह रहे हैं।
हाँ ऑफ कोर्स। हाँ। राइट।
नहीं, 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 आप दो इस समय आप डबल गुरुओं की नजर में हैं।
टेक्निकली देखो दो टीचर आपको ऐसे इंस्पेक्ट कर रहे हैं पूरा।
Exactly
right.
इस समय लोगों के जो वृष राशि वाले लोग हैं उनके मन के अंदर बहुत नए-नए विचार आएंगे, उनके अंदर कार्य क्षेत्र के अंदर कुछ बदलाव करने के मन में भाव आएंगे।
हम्म हम्म।
ऐसे लोगों का पारिवारिक जीवन, ऐसे लोगों की लव लाइफ बहुत अच्छी होने वाली है।
अरे वाह। ओके।
और वृष राशि वालों को गुरुवार के दिन श्री हरि के मंदिर में, यानी कि बृहस्पति जी के मंदिर के अंदर, या फिर विष्णु जी के, या फिर आप कृष्ण जी के या राम जी के मंदिर के अंदर आपको जाकर गुड़ और चना चढ़ाना चाहिए।
ओके।
डन।
ठीक है। वृष राशि वालों को पीतल और तांबे के पात्र में एक साल के लिए जल और भोजन नहीं करना है,
नहीं करना है। ओके, क्यों ऐसा पर?
रेमेडी है।
ओके, ओके। जी, जी।
ठीक है। अब आते हैं हम मिथुन राशि पर। मिथुन राशि मतलब बुध की राशि, ठीक।
हम्म,
बुध और गुरु, इनका एक बहुत अजीब संबंध है,
बताइए,
वो फिर किसी दिन बताएंगे, आज मूड नहीं है, आज रहने दो।
थोड़ा सा बता दीजिए। अच्छा चलो ठीक है, ठीक है।
थोड़ा सा बस हिंट दे देती हूँ कि एक तरीके से गुरु की जो पत्नी है
हाँ जी।
उनके पुत्र हैं बुध,
ओके।
लेकिन पिता गुरु नहीं है,
ओ,
पिता बृहस्पति नहीं है।
ओके।
समझ गए?
जी।
ठीक है।
बताइए।
तो यहां पर गुरु का जो इफेक्ट आएगा वो थोड़ा सा डिस्टर्ब करने वाला आएगा, मन के भावों को थोड़ा सा ऊपर नीचे करेंगे, धन संबंधी दिक्कतें आएंगी, जल्दबाजी में बिना किसी के एडवाइस लिए, बिना किसी से पूछे अगर आपने कोई भी डिसीजंस लिए तो आपके डिसीजंस गलत हो जाएंगे।
हार्श होएगा। जी। ओके।
पार्टनरशिप में एक साल मिथुन राशि वालों को कार्य नहीं करना है।
अच्छा, इस टाइम पे जो लोग पार्टनरशिप करते हुए आ रहे हैं वो उनको भी दिक्कत है,
जो करते आ रहे हैं वो अलग बात है, ये जो टाइम पीरियड है इसमें आपको कोई नई पार्टनरशिप नहीं करनी है।
नया ना करें। ओके, क्योंकि फिर वो डर जाते हैं।
नहीं, जो ऑलरेडी हो गया उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जो नया करने जा रहे हैं उसके अंदर थोड़ा सा आपको विचार करने की जरूरत है।
जी। ये टाइम पीरियड से जो टाइम पीरियड एंड हो रहा है वहाँ तक।
जी, आपको किसी भी व्यक्ति पे अंधा भरोसा नहीं करना,
हम्म।
जांचना है, टटोलना है उस व्यक्ति को, यही आपके लिए हितकर रहेगा।
जी।
आंखें बंद कर ली आपने, अंधविश्वास आप करने लगे तो आपको धोखा मिलेगा ही मिलेगा।
हम्म। ओके।
मिथुन राशि वालों की लव लाइफ में भी दिक्कतें आएंगी,
ओके।
पर आपकी प्रोफेशनल लाइफ बहुत अच्छी हो सकती है अगर आप बहुत संयम के साथ और धीरे धीरे स्टेप करके आगे बढ़ते हैं तो।
जी। हम्म। काम करते रहें।
मिथुन राशि वालों को चने की दाल गुरुवार के दिन भिगो के रख लेनी है और चने की दाल बुधवार के दिन आपको केले के पेड़ के अंदर ज़रूर चढ़ा देनी चाहिए।
ओके।
गुरुवार के आप व्रत रख सकते हैं।
हम्म जी।
अगर आप लड्डू गोपाल की सेवा करते हैं तो गुरुवार के दिन दूध के अंदर केसर डाल के उनका अभिषेक कर लीजिए।
हम्म। तो अब आपको लेके चल रहे हैं मैम और मैं जयपुर। अब जयपुर क्यों लेके जा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे आपको और इंटेंस रेमेडीज और कैसे इस गोचर का, कैसे इस परिवर्तन का, गुरु के परिवर्तन, जुपिटर के परिवर्तन का फायदा उठाना है, ये आपको जयपुर जाके पता लगेगा। यहाँ आपको वास्तु टिप्स भी मिलने वाली हैं। अगर किसी का जुपिटर खराब है वो भी पता लगने वाला है कि कैसे फिक्स करें। जिन लेडीज का जुपिटर खराब है, बृहस्पति खराब है, उसकी बहुत सारे उपाय और रेमेडीज और कैसे गुरु जुपिटर बृहस्पति आपके ऊपर प्रभाव करता है और क्या उसके लक्षण है, ये सब आपको जयपुर में पता लगेगा, जो इस पूरे पॉडकास्ट का अब मान लो लाइमलाइट चार चांद है। मैं बीच में आके ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हमने कुछ नया ट्राई किया है। जयपुर जाके आप लोगों के लिए हमने शूट किया कि आपको पूरा एक वाइब मिले, सब कुछ मिले। सो, इसके लिए मैं बीच में आ रहा हूँ, तो आपको थोड़ा सा और क्लियर पता लगेगा। तो प्लीज अप्रिशिएट our efforts अगर आपको पसंद आता है तो, और प्लीज बेल आइकॉन ऑन कर लो क्योंकि Youtube पता नहीं क्यों AdornTalks के नोटिफिकेशन दे नहीं रहा है। मैम, ये गुरु के गोचर का जो राशि राशि परिवर्तन हो रहा है, आ, बहुत सारे लोगों के घर के वास्तु में भी फिर ये इम्पैक्ट डालेगा, तो आप थोड़ी सी रेमेडीज घर से रिलेटेड कि अगर हम जैसे घर से निकलते हैं या हम अपने घर में सुख शांति बनाए रखें, हैप्पीनेस बनाए रखें, तो उसके लिए कुछ रेमेडीज आप बताइए।
देखिए वरुण, सबसे पहली चीज ये है, घर का जो ईशान कोण होता है वो वहाँ गुरु की जो है बहुत कृपा होती है, आशीर्वाद होता है।
ओके।
और अगर वो आपके घर का अच्छा है, स्वच्छ है, क्लियर है, खुला है, तो आपको हमेशा गुरु बृहस्पति से आशीर्वाद और पॉजिटिविटी मिलती रहेगी।
ओके।
लेकिन अगर आपके घर के वास्तु में बहुत गड़बड़ है, आपके घर के अंदर तंत्र मंत्र बहुत होता है, आपके घर के अंदर नेगेटिविटी बहुत ज्यादा रहती है, कलह, घर के अंदर जो छोटी छोटी बातों पर लोग कलह करने लगते हैं, जरा सा किसी ने कुछ बोला और फैमिली मेंबर ने वहीं उसी बात को अपोज किया, सामने वाले की भी ईगो जागृत हो गई, तुमने मेरी बात अभी क्यों काट दी, तुमने मेरी बात को गलत कैसे कह दिया।
हम्म लड़ाइयाँ हो जाती हैं।
इतनी सी बात पे वो बहस इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई कि घर में खाना नहीं बन रहा है, सब लड़ाइयां सुलझाने में लगे हैं। और ये एक दो दिन नहीं, ये लगातार प्रोसेस में चलता रहता है। घर के लोगों की प्रसिद्धि नहीं हो पाती, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, लेकिन घर के अंदर प्रसिद्धि नहीं लोगों को प्राप्त हो पाती।
हम्म
क्योंकि गुरु क्या करते हैं, गुरु आपके हर काम को अच्छा बनाने का काम करते हैं, एनहेंस कर देंगे।
तो इनहांस कर देंगे, ओके।
तो गुरु अगर आपके वास्तु पर इफेक्ट डालेंगे तो डेफिनेटली आपका वास्तु कैसा भी हो, किसी भी तरह का हो, वहां आपको सुकून मिलेगा ही मिलेगा, शांति मिलेगी ही मिलेगी, ग्रह कलेश खत्म होंगे ही होंगे, आपके घर के लोगों की बरकत होना चालू हो ही जाएगा। तो गुरु रिलेटेड वास्तु की कुछ टिप्स हैं। सबसे पहली चीज तो यह है, देखिए आजकल अब लोग कहेंगे मैम ऐसी चीजें बताती है जो पॉसिबल नहीं है, लेकिन भाई हम करते हैं तो हमें लगता है कि अगर आपकी चाह है ना तो आप कुछ भी कर सकते हो।
राइट।
आपको महीने में कम से कम एक बार अपने घर की जो दहलीज होती है इसको गोबर से लेपना चाहिए।
जी। ओके ओके सो ये आप भी करते हो अपने घर में?
मैं तो करती हूँ
बस देख रहा हूँ मैम कर रही हैं।
और मैं तो फ्लैट में रह रही हूँ और मेरा फ्लैट तो वरुण ने देखा है कि बहुत ही ज्यादा जिसे कहते हैं,
राइट मॉडर्न डे आज के जमाने का घर है।
हाँ, लेकिन मैं करती हूँ क्योंकि मुझे ऐसा हमेशा लगता है कि आप कहीं भी रहिए, आप अपनी संस्कृति से, अपनी जमीन से जुड़े रहेंगे ना, तो आपको हमेशा बरकत मिलती रहेगी।
राइट
अब फ्लैट में रहते हैं, पहले तो जमीन ही नहीं है हमारे पास, हम तो आसमान में चले गए, हम तो स्काई में रह रहे हैं, हम लैंड पे थोड़े ना रह रहे हैं।
जी। हाँ। राइट हवा में है सारे।
पहली चीज हवा में है ना। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जो चीज हमारा वहां पर पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अब आपको पता है जमीनों के दाम क्या है, आप घरों में रह नहीं सकते, तो चाहे थोड़ा ही सही लेकिन आप लेप लीजिए, चाहे थोड़ी देर बाद उसको साफ कर दीजिए, अच्छे से वहां पे सफाई करके वापस आप वहां पर पोछा वोछा लगाकर आप उस जगह को स्वच्छ कर दीजिए।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन अगर पॉसिबल है एक महीने में एक बार नहीं है, तीन महीने में कर लीजिए, कम से कम मेन अपने त्योहारों पे तो करिए।
राइट
इससे घर की पॉजिटिविटी बहुत बड़ी रहती है।
हम्म।
दूसरा बहुत सरल उपाय, जिन लोगों को जीवन के अंदर बरकत नहीं मिलती, प्रसिद्धि नहीं मिलती, नाम यश कीर्ति नहीं मिलती, ऐसे लोगों को हर गुरुवार को अपने घर की चौखट को पहले गंगा जल से धो लेना चाहिए और दोनों तरफ, घर के दोनों तरफ आपको हल्दी का स्वास्तिक बनाना चाहिए।
हम्म। हल्दी का स्वास्थ्य।
हल्दी का स्वास्तिक।
ओके।
Guru के गोचर में ये कार्य आप पूरे साल करेंगे, पूरे साल करेंगे, चाहे आप महीने के एक गुरुवार चुन लीजिए, लेकिन आप हर महीने का एक गुरुवार ये कार्य अपने घर पर जरूर करेंगे।
अच्छा। जी। हम्म।
अगली बार जब आप ये कार्य करेंगे तो पुराना जो अपने स्वास्तिक है उसको गंगा जल से साफ कर देना और उसके ऊपर नया स्वास्तिक का निर्माण कर देना है। शुक्र और Guru, इन दोनों का संबंध होने जा रहा है।
ओके।
शुक्र की राशि में ही तो Guru आ रहे हैं ना बेटा, तो आपके बच्चों का मन भटके नहीं, गलत रास्ते पर ना जाए आपके बच्चे, आपके बच्चों के ऊपर शुक्र का प्रभाव बहुत ज्यादा ना चढ़ जाए, आपका पति आपको छोड़कर किसी और के पीछे ना चला जाए, आपके हस्बैंड का अट्रैक्शन किसी और की तरफ ना हो जाए, उसके लिए पहले ही अपने घर को प्रोटेक्ट कर लीजिए, Guru का वास कर दीजिए, ताकि वहां पर जो भी रहेगा उसकी बुद्धियां हमेशा सही रहेगी, सद्बुद्धि मिलती रहेगी।
जी। हम्म। जी। हम्म। एब्सोल्युटली।
ठीक। दूसरा सबसे बड़ा उपाय, आपके घर में अगर गृह कलेश बहुत होते हैं, आपके घर के अंदर बहुत ज्यादा लोग आपस में एक दूसरे से मनमुटाव करके रखते हैं, तो आप सूत का धागा ले लीजिए सफेद, थोड़ी सी हल्दी लीजिए, थोड़ा सा केसर लीजिए और उसको पानी में घोल लीजिए और उस धागे को उस पानी में डाल दीजिए। गुरुवार के दिन सुबह करीबन करीबन सात बजे, सात सवा सात बजे तक आपको अपने घर के मंदिर में घी का दीपक जला लेना है। आपको इक्यावन बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इसका जाप करना है और उसके बाद आपको वो धागा लाकर अपने घर के मुख्य द्वार में, अगर आपके यहाँ ऐसा ताला लगा हुआ है तो इस ताले पे लपेट दीजिए, नहीं तो इस तरह की कुंडी हो तो इस कुंडी पे लपेट दीजिए।
जी।
आपके घर से हर तरह का कलेश, द्वेष, लड़ाई, झगड़ा दूर हो जाएगा। ये आपको एक बार करना है और इसको आपको हर तीन महीने के बाद चेंज करके नया लगा देना है और ये गुरु के इस परिवर्तन पर आपको ये कार्य जरूर कर लेना है। कुछ लोगों के मैं मेन गेट पे देखती हूँ, हमारे यहाँ भी प्रॉब्लम है कि आप अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर लाइट नहीं लगा पाते।
हाँ।
रात्रि के वक्त अगर हमारे घर का मुख्य द्वार अंधेरे में रहता है तो हमारे घर के अंदर नेगेटिव चीजों का वास जरूर होता है। नेगेटिव चीजों का मतलब मेरा किसी एंटिटी से नहीं है कि भूत प्रेत ऐसा कुछ आएगा, नेगेटिव एनर्जी आपके घर के अंदर प्रवेश कर जाती है।
नेगेटिव नेगेटिविटी हो जाती है।
तो आपको अपने घर के दोनों तरफ वैसे तो लाइट हमेशा लगा के रखनी चाहिए, अगर नहीं कर पाते हैं तो आप संध्या के वक्त अपने घर के दोनों तरफ एक कैंडल जरूर जला के रखिए ताकि वहां पर रोशनी जरूर रहे। ये काम आपको जरूर करना चाहिए और रोजाना करना चाहिए। घर का जो आपका मुख्य द्वार होता है, जो ये दहलीज होती है, इस पर आपको गुरुवार के दिन पानी के अंदर नमक डालकर पोछा जरूर लगाना चाहिए। सिर्फ दहलीज दहलीज पे, घर में नमक का पोछा मत लगाइएगा उस दिन, केवल दहलीज के ऊपर आपको नमक का पोछा लगा देना है।
जी।
अगर आपके घर के अंदर बहुत ज्यादा वास्तु का प्रॉब्लम होता है तो आप अपने घर के मुख्य द्वार पर जरूर से एक बांदरवार लगाइए। बांदरवार जो हम लगाते हैं अपने घर पे, अशोक के पत्तों की बांदरवार बनती है, नहीं तो कौड़ियों की बन जाती है और बहुत सारी चीजों की आजकल तो बहुत आर्टिफिशियल बनती है, वो जरूर लगानी चाहिए।
नेम प्लेट टाइप। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
क्योंकि अब ये वाला ट्रेंड तो खत्म हो गया, हम तो एक ट्रेडिशनल हट के नीचे खड़े हैं, है ना।
हाँ।
तो ये वाला जो ये ट्रेंड है ये तो खत्म हो गया, जो हाथ से मांडना मंडता था ये तो अब खत्म हो चुका।
राइट।
लेकिन आप अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर जरूर से एक बांदरवार बना कर रखिए। अगर आपके घर में बहुत ज्यादा वास्तु की दिक्कतें आ रही हैं और बार-बार बार-बार आपको लग रहा है कि हमारे घर में वास्तु रिलेटेड दिक्कतें बढ़ती जा रही हैं, तो आपको अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर सिंदूर चढ़ी हुई गणेश जी की मूर्ति स्थापित जरूर करनी चाहिए।
हम्म हम्म। जी। ओके। तो मैं बता दूं ऑडियंस को कि अभी हम दोपहर के तीन बज रहे हैं, तीन साढ़े तीन बज रहे हैं और हम जयपुर में हैं, बहुत गर्मी में हैं। तो अगर आपका पसीने निकलते दिख रहे हैं हमारे और कहीं से थोड़ी सी भी शोर आ रहा है चिड़िया का या कहीं से कुछ भी शोर आ रहा है तो माफ़ करना, बट आप लोगों के लिए क्योंकि मैं चाहता था और मैम का मन था कि हम कुछ एक्चुअल उपाय देते हुए आपको समझ भी आए, तो हमने ये लोकेशन फाइनल करी है और भी बहुत सारी लोकेशन पे हम शूट करेंगे। सो बस आप देखते रहे और ऐसे ही प्यार बनाए रखें। मैम आप बताइए।
कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए ये समय बहुत अच्छा जाने वाला है।
जी। हम्म हम्म।
कर्क राशि वालों के जीवन में कोई नया व्यक्ति या कोई नई ऐसी चीज, अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं जिससे उनका भाग्य उदय होने वाला है।
और आगे जाकर उनको उससे बहुत लाभ मिलेगा।
वाह। ओके।
नई जॉब चेंज कर सकते हैं, नया बिजनेस डेवलप कर सकते हैं, लेकिन हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। छोटी-छोटी चीज़ों से उनको इन्फेक्शन होने लगेगा। जगह चेंज हो गई तो, पानी चेंज हो गया तो इन्फेक्शन का प्रॉब्लम इनको बहुत ज़्यादा रहने वाला है।
हम्म।
कर्क राशि वालों को अपने माँ-बाप से या अपने रिश्तेदारों से ना बिना मतलब के इस समय इरिटेशन रहेगी।
ओके।
ठीक। कर्क राशि वालों को इस वक्त पर एक साल तक, जब तक गुरु अपने राशि वृष में बैठे हैं तब तक, एक साल तक ऐसे लोगों को गुरुवार शनिवार मंदिर में जरूर जाना है, वो भी नंगे पैर।
हम्म। जी।
घर से ही नंगे पैर जाइए और एक फेरा डालकर आ जाइए।
कोई भी घर के पास के मंदिर में,
पास दूर वो आप देखिए
वो अपनी श्रद्धा के हिसाब से आपका।
जी, लेकिन आपको मंदिर जाना जरूर है।
जी। जी।
जितना आप गुरु के दान कर सकते हैं, पीली चीजों का दान कर सकते हैं, पीले फल का दान कर सकते हैं, इस पीरियड में आपको वो जरूर करना चाहिए।
ओके।
ठीक है। सिंह राशि वालों के लिए ये समय 50-50 वाला है, बहुत फायदा भी करेगा और कहीं ना कहीं उनको परेशानियां भी देगा।
हम्म।
एक तो ये बहुत ज्यादा वर्कोहॉलिक हो जाएंगे, ये बिना काम के रह नहीं पाएंगे,
हम्म।
एक जगह टिकाव नहीं रहेगा सिंह राशि वालों का।
ओके।
बॉडी के अंदर ड्राइनेस बहुत आने लगेगी।
हम्म हम्म।
ठीक है, स्किन रिलेटेड छोटी-छोटी दिक्कतें उत्पन्न हो जाएंगी।
हम्म। ओके।
ठीक है, थोड़ा सा इनको इस समय अपनी वाणी पर भी संयम रखने की जरूरत है।
हम्म।
ये अपने बोल से, अपनी वाणी से अपने बहुत सारे संबंधों को खराब कर लेंगे। ये मैं खास करके लव लाइफ वालों को कह रही हूँ।
चौकन्ना रहे,
आपके मुंह से निकला हुआ एक वाक्य आपके पार्टनर को हर्ट कर सकता है, फिर आप मिन्नतें करते रह जाइएगा, वो आपके वापस वापस नहीं आएंगे।
संभल के रहो भाई। ओके।
सिंह राशि वालों को केसर डालकर सूर्य को अर्घ चढ़ाना चालू कर देना चाहिए इस वक्त पर।
सूर्य को अर्घ क्या होता है?
अर्घ, जल।
अच्छा जी।
ठीक है। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए ये समय बहुत पॉजिटिव जाने वाला है।
वाह। ओके।
इनकी इन्वेस्टमेंट्स लॉन्ग टर्म की अगर ये करेंगे तो इनको फायदा करेगी।
ओके।
ठीक है, इनको केवल अपने सीक्रेट्स दूसरों के साथ शेयर नहीं करने।
हम्म।
थोड़ा सा सीक्रेटिव हो जाए।
हाँ, वैसे भी मिथुन राशि वाले जो होते हैं वो थोड़े से ड्यूल पर्सनालिटी होते हैं, वो अपनी चीज़ों को अंदर रखना जानते हैं, वो ऊपर कुछ है अंदर कुछ है, तो उनको उसी चीज़ को कायम रखना है इस वक्त पर।
हम्म। ओके। हम्म। जैसे हो वैसी रहो।
हाँ, गुस्से में आकर, इमोशंस में आकर अपनी चीज़ों को बाहर मत निकालना, दबा के रखना, नज़र से, तंत्र मंत्र से, ऐसी चीज़ों से अपना प्रोटेक्शन करके रखना।
हम्म। ओके। हम्म।
आप किसी से भी लड़ाई झगड़ा करने से बचना, वरना स्वयं अपने आप को ही आप आत्मदोष लगा लेंगे,
खुद ही बच जाएंगे।
बिल्कुल फंस जाएंगे और बहुत लॉन्ग टर्म तक ये आपको परेशान करेगा। और इसका असर आपको ठीक साढ़े तीन साल बाद पता चलेगा कि ये क्या हो गया मेरे साथ।
भाई दूर रहना।
स्लो पॉइजन की तरह काम करेगा ये टाइम इनके लिए, अगर इन्होंने ये सारी चीज़ों को लेकर सतर्कता नहीं बरती तो।
हम्म। क्या करें, ये कोई उपाय?
अच्छा बोलिए, अच्छा कर्म करिए, गुरु तो यही चाहते हैं। आप जितने सरल हो सकते हैं उतना ज्यादा आप अपने गुरु को पॉजिटिव कर सकते हैं।
हम्म। प्लैनेट जो है Jupiter, उनकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं? जो एक तो वो स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल ले जाते हैं
शनि आपके जीवन के बाद आपको आपके जीवन के फलों को देता है।
जीवन के बाद। ओके।
आपका जीवन जब खत्म हो जाएगा उसके बाद शनि आपका न्याय करेगा कि अब आपको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा,
हाँ। इंटरेस्टिंग. ओके.
नरक मिलेगा, स्वर्ग मिलेगा या मोक्ष मिलेगा।
Right राइट.
गुरु जो होते हैं वो आपको इस जन्म में ही आपके कर्मों का फल दे देते हैं।
Wow, tense. जैसे जैसे मेरे कर्म है वो लाइक एक्चुअल टीचर की तरह कि जैसे आप रिजल्ट, जैसे आपने परफॉर्म किया वैसा रिजल्ट देंगे।
बिल्कुल, गुरु है ही टीचर। जिनके गुरु आपकी कुंडली में अच्छे बैठे होंगे वो काम ही टीचिंग का ही करेंगे, वो लोगों को शिक्षा ही दे रहे होंगे, वो लोगों को एडवाइस ही दे रहे होंगे, वो किसी ना किसी तरीके से किसी के जीवन को सुधारने का काम ही कर रहे होंगे, किसी को कुछ भी सिखाने का कार्य कर रहे होंगे।
अच्छा। हाँ। हम्म।
लोगों को ये लगता है हम कुकिंग सिखाने का काम करते हैं, इसमें तो गुरु का कोई रोल नहीं है।
हम्म हम्म।
नहीं जी, पंद्रह परसेंट ही सही, गुरु कहीं ना कहीं तो वहां पर इन्वॉल्व है, तभी आप सिखा पा रहे हो।
आप सिखा रहे हो।
आपके अंदर वो सिखाने की क्वालिटी लोग इसीलिए एक्सेप्ट कर पा रहे हैं क्योंकि आपके अंदर उस गुरु की क्वालिटी है,
हम्म।
वरना आप कितना भी सिखाते रह जाइए आपको कोई सुनेगा ही नहीं।
राइट। बहुत सारे मेक सेंस।
आपके पास कितनी अच्छी नॉलेज है लेकिन आप किसी को कुछ पढ़ा नहीं पाओगे, आप किसी को कुछ सिखा नहीं पाओगे, आप अच्छे टीचर नहीं बन पाओगे।
हम्म।
एक नॉलेज होना और एक उस नॉलेज को बांटना, ये दोनों चीजों में अंतर है। तो ये जो बांटना है ना, ये गुरु है।
वाह, ओके जी।
उस शिक्षा का आप कहीं सदुपयोग कर पाओ जो आपने ली है, ये गुरु है।
हम्म।
मैंने ज्योतिष पढ़ा, पढ़ के मैंने साइड में रख दिया, फिर मैं कुछ और करने लग गई, फिर मैंने उसको भी साइड रख दिया, और फिर पता चला जी मैंने एक छोटा सा एक शॉप खोल लिया, मैं उस शॉप को चला रही हूँ।
तो आपका गुरु नीच का हो गया।
नीच का नहीं हो गया, मेरा गुरु कार्य ही नहीं कर रहा।
ओके।
मैंने जो जो भी पढ़ा, जो जो भी मैंने काम लिया अपना, उसको मैंने कहीं भी किसी भी तरीके से उपयोग नहीं किया। और उपयोग किस चीज के लिए नहीं किया?
हम्म।
किसी की जिंदगी संवारने के लिए नहीं किया।
हम्म। ओके, मेक सेंस।
ये गुरु हैं
जी।
ठीक। अब इसके अंदर बहुत सारे कमेंट्स आने वाले हैं, फिर आप फी क्यों लेती हो?
<laughs>
तो एक ऐसा स्कूल बता दो जहां आप बच्चों को फ्री में पढ़ाते हो। वो तो गुरु का अपने आप में बहुत बड़ा गढ़ है, स्कूल तो बड़ा उदाहरण है गुरु का, विद्या सबसे ज्यादा वहीं प्राप्त की जाती है।
कमेंट्स में बताइए। हम्म।
गुरुकुल में क्यों नहीं भेज देते आप अपने बच्चों को?
हम्म।
फ्री में पढ़ाया जाएगा।
गुरुकुल में फ्री में पढ़ाते हैं, कुछ तो लेते होंगे कैसे ना कैसे। तो लाइक I एक मैं मार्केटिंग बैकग्राउंड से, और बोला जाता है कि कोई भी फ्री की चीज़ ना एक्चुअल में फ्री होती नहीं है।
गुरु की एक ये विशेषता भी होती है,
क्या?
गुरु प्रधान व्यक्ति से कभी भी फ्री में कोई काम मत करवाइए, वरना आपके कर्म वैसे ही खराब हो जाएंगे। चाहे आप एक गिलास पानी ही पिला दीजिए, चाहे आप उनकी थोड़ी सी सेवा ही कर दीजिए, चाहे आप उनके लिए खाना ही बना दीजिए, चाहे आप उनके पैर ही दबा दीजिए, चाहे आप उनके कपड़े ही धो दीजिए, चाहे आप उनके यहाँ जाके सफाई कर दीजिए।
हम्म। हम्म।
आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा मंदिरों में जाकर झाड़ू लगाते हैं।
हम्म।
आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा गुरुद्वारे में सफाइयाँ कर रहे होते, बड़े-बड़े करोड़पति मर्सिडीज में आ रहे हैं और गुरुद्वारे में झाड़ू पोछा कर रहे हैं, बर्तन मांज रहे हैं।
बर्तन मांज रहे हैं, राइट, लंगर कर रहे हैं।
उनके ऊपर गुरु की बहुत विशेष कृपा है। उनकी कुंडली में बैठा हुआ गुरु उनको बहुत कुछ दे रहा है, तभी वो ये कर पा रहे हैं।
हम्म।
तभी उनके अंदर वो भाव नहीं है कि मैं इतना, मेरे घर में तो दस नौकर है, मैं यहाँ क्यों झाड़ू पोछा करूं। आप पुराने राजा महाराजाओं पे जाइए, आप पुराने राजा महाराजाओं की कभी आप उनके जीवन का सार को पढ़ने की कोशिश तो करिए। वो अपने गुरुओं के यहाँ जाते थे तो थाल के थाल भर के हीरे मोती जवाहरात नहीं लेके जाते थे, वहां दस दिन पंद्रह दिन उनके आश्रमों में बिताते थे, उनकी सेवा करते थे।
हम्म। सेवा करते थे, वाह।
उनकी रानियों ने कभी अपने पति को खाना बना के नहीं खिलाया होगा, लेकिन अपने गुरुओं को अपने हाथ से उनके आश्रम में बैठ के खाना बना के खिलाती थी।
हम्म।
गुरु से कभी भी बिना भी किसी चीज के कोई भी चीज नहीं ली जाती, चाहे वो आशीर्वाद ही क्यों नहीं हो।
इंटेंस, ओके।
हमारे सनातन धर्म के अंदर क्यों फूल चढ़ाने का महत्व है ठाकुर जी के मंदिर में?
क्यों?
ठाकुर जी के फूलों की कमी है? ठाकुर जी तो खुद खुद फूलों की तरह महकते हैं।
क्यों चढ़ाए जाते हैं?
आप कुछ ना कुछ उनको दे रहे हैं क्योंकि आप उनसे आशीर्वाद लेने जा रहे हो। और मैंने बोला ना, बृहस्पति क्या है? स्वयं ठाकुर जी।
हम्म।
हम प्रसाद क्यों लेके जाते हैं ठाकुर जी को? उनको कमी है भोग की, और हमारी औकात है कि हम उनको खिला पाएंगे, पिला पाएंगे। मेरे ठाकुर जी खाने पर आ गए ना तो आपके घर के अन्न खाली हो जाएंगे।
जी। घर के क्या मोहल्ले शहर सारे ही खाली हो जाएगा।
ठाकुर जी का तुलादान हुआ था, आपको पता है?
बताइए मैम।
फिर हम ठाकुर जी पे आ जाएंगे।
यहाँ पे अब मेरे को एक बात बताओ कि हम यहाँ बैठे हों और हम नहीं डिस्ट्रैक्ट हो, ऐसा कभी हो सकता है? बताइए।
ठाकुर जी का तुलादान करवाया था उनकी ही एक रानी ने,
जी।
और एक तराजू में ठाकुर जी थे और एक तराजू में उनके सब पूरे जितने भी आ, महल का धन था, दौलत थी, गहने थे, सब आ गया था।
जी।
फिर भी ठाकुर जी का मुकाबला नहीं कर पा रहा था वो।
हम्म।
तो हार कर रुक्मणी जी को ध्यान आया और रुक्मणी जी ने कहा अच्छा ठीक है, मैं कुछ करती हूँ।
हाँ। हाँ।
वो गई और वो जाके वृंदा जी को लेकर आई, वृंदा मतलब तुलसी जी को लेकर आई, और उनके दो पत्र रखे और ठाकुर जी ऐसे नीचे।
हम्म।
तो ये भाव, ये जो प्यार लोग बोलते हैं ना, भाव से कुछ भी चढ़ा दीजिए ठाकुर जी रिझ जाएंगे, प्रेम से कुछ भी खिला दीजिए वो खा लेंगे।
हम्म।
ये क्या है?
हाँ।
वो भाव उत्पन्न करने वाला ग्रह आपका बृहस्पति है।
हम्म।
वो आपके ईश से आपकी भावनाएं जोड़ने वाला ग्रह आपका बृहस्पति है।
हम्म।
उसके अंदर जितनी प्योरिटी आप लाते चले जाएंगे, आप अपने ईश्वर से उतना ज्यादा कनेक्ट होते चले जाएंगे। धर्म और अध्यात्म क्या है? आपकी आत्मा का मिलन आपके परमात्मा से, वही तो गुरु कराता है।
वही तो पथ पथ पर आपका हाथ, आपकी उंगली पकड़कर आपके साथ चलता है और आपको आपके ईश्वर से जोड़े चले जाता है।
इतनी अच्छी बातें करते हो आप।
है सच्ची, thank you.
हाँ। तभी तभी तो इतने लोग देखते हैं आपको, सुनते हैं। <laughs>
ये उनका प्यार है, बहुत प्यार है। और मेरे ख्याल से पिछले 20-25 दिनों में तो आप भी देख रहे होंगे कि लोग मुझसे कितना प्यार करते हैं।
मैं क्या ही बताऊँ। <laughs>
और ये मेरे ठाकुर जी की कृपा है कि मैंने उनसे कभी ये नहीं मांगा वरुण कि आप मुझे यश दीजिए, मान दीजिए, कीर्ति दीजिए, प्रसिद्धि दीजिए।
हम्म। Also adding on one more thing, subscribe जरूर कर देना क्योंकि अब हम आपके लिए बहुत सारे ऑकल्ट साइंस में बहुत इंटरेस्टिंग एपिसोड लेके आ रहे हैं। और एक चैनल का नीचे लिंक होगा, आप प्लीज उसको सब्सक्राइब कर लेना because we are starting one more बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ज्यादा और डेप्थ वाला चैनल जहां पे आपको और मल्टीपल होस्ट मिलने वाले हैं। सो एंजॉय that to. आपको लिंक मिल जाएगा फर्स्ट कमेंट में हमारे नए Karmic Kritya चैनल का। एंजॉय योरसेल्फ।
मैंने मैंने कुछ भी नहीं मांगा अपने ठाकुर जी से, कुछ भी नहीं। हाँ, बस एक चीज़ है जो मैं हमेशा नतमस्तक होकर उनके सामने कहती हूँ और हमेशा शायद अपनी आखिरी सांस तक कहती रहूँगी कि ठाकुर जी मेरे अंदर से प्रेम मत मरने देना। और यही शायद मेरी सबसे बड़ी ताकत है और यही सिखाना, यही बताना शायद मैंने हमेशा चाहा है लोगों को। यही प्रेम सिखाते सिखाते मैं थक गई हूँ लोगों को कि ये प्रेम सीख लो, यही प्रेम आपकी सबसे बड़ी ताकत है,
हम्म।
क्योंकि प्रेम में ही वो ताकत है जो आपके अंदर अच्छाई ला सकती है। आपको कोई चीज़ अच्छा नहीं बना सकती सिवाय प्रेम के। श्री राम जी बहुत अच्छे क्यों थे? क्योंकि उनके अंदर बहुत प्रेम था। श्री कृष्ण बहुत अच्छे क्यों थे? क्योंकि उनके अंदर बहुत प्रेम था।
सबको लेके।
आप किसी भी एक ऐसे व्यक्ति का नाम लीजिए जिसको आप ये कहिए कि वो बहुत अच्छा है, तो मैं आपको बताऊंगी देखिए उसके अंदर कितना प्रेम है।
हम्म, बात सही है, सौ आने सच।
जिसके अंदर प्रेम होगा ना उसके अंदर अच्छाई होगी, और जिसके अंदर अच्छाई होगी उसके अंदर सच्चाई होगी, और जिसके अंदर सच्चाई होगी उसके अंदर ईश्वर होगा,
हम्म। और जिसके अंदर ईश्वर होगा उसके अंदर प्रेम है।
उसके अंदर प्रेम होगा।
वाह।
तो आप प्रेम ही हो। आपके अंदर से अगर वो प्रेम खत्म हो गया ना तो आपके अंदर से सब कुछ खत्म है। फिर तो आप हिटलर हो, रावण हो, कंस हो, शुंभ निशुंभ हो। प्रेम खत्म होते ही तो आप, आप दूसरी दुनिया की एक एंटिटी हो भाई।
<laughs>
फिर आप इस धरती के, इस पृथ्वी के ईश्वर से जुड़े हुए भक्त नहीं हो। चाहे आप यहीं रह रहे हो, इसी सृष्टि में रह रहे हो, लेकिन अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है ना तो आप जीरो हो। तो मैंने तो हमेशा उनसे यही मांगा कि आप मुझे सिर्फ प्रेम दीजिए, और इतनी उनके ऊपर मेरी शायद, अ, आस्था कह लीजिए, विश्वास कह लीजिए या भक्ति कह लीजिए, हमेशा रही है कि उन्होंने ना कभी मुझे इस चीज़ में निराश नहीं होने दिया। और मतलब मैं बहुत सारे लोगों को देखती हूँ, फ़ैन बहुत सारे लोगों के बहुत होते हैं, बहुत फ़ैन होते हैं, लेकिन कोई ऐसे आपसे गले लग के पागलों की तरह रोता नहीं है। आप उसी के गले रख के भुवक भुवक के रो सकते हो जिसको सच में आप दिल से अपना बहुत कुछ मानते हो।
हम्म। अल मैं बोलूँ बीच में थोड़ा सा? अ, अभी हम जब कामाख्या टेंपल पे शूट कर रहे थे, सो देखो बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ होते हैं, अ, बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ के लिए हल्ला मचता है, आवाज़ होती है, शोर होता है, पर मेरे को लगता है एक्चुअल सेलिब्रिटी नहीं, बट एक्चुअल मैं सेलिब्रिटी वर्ड नहीं यूज़ करना चाहूँगा, मैं एक्चुअल वर्ड ये यूज़ करूँगा कि जब लोग आपसे जुड़ जाते हैं ना तो बस चुप हो जाते हैं, वो बस गले रख के रोते हैं या फिर बस आपको देख के स्माइल करते हैं इतनी बड़ी आंखों में आंसू लेके। और जब हम कामाख्या टेम्पल पे शूट कर रहे थे, बस मैंने देखा लोग आ रहे थे और बस साइलेंट हो जाते थे कि ऐसे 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 करने लग जाते थे कि आप ऐसे ऐसे, और वो मोमेंट मेरे लिए बहुत स्पेशल हो जाता था कि मैं से दो स्टेप पीछे हो जाता था कि नहीं उनका ये मोमेंट है, मैं डिस्टर्ब नहीं करना चाहूँगा। हम पूरा शूट रोक देते थे और इस चक्कर में हमारा शूट हम कर ही नहीं पाए हैं।
कर ही नहीं पाए। <laughs>
तो हमने आपके लिए बहुत सारे जितना हम कर सकते थे हमने करा है, बट हमने प्लान किया था कि हम हर टेम्पल में जाके जिन जिन टेम्पल्स की हम बातें करते थे वहाँ जाके शूट करेंगे, बट जिस हिसाब से आप प्यार दे रहे हो, आपके प्यार की वजह से हमें लग रहा है कि अब ये पॉसिबल <laughs> नहीं हो पा रहा है, क्योंकि हम जहाँ बैठते हैं वहाँ लाइक अब हमारे को एक्चुअली बॉडी गार्ड्स लग रहे हैं हमके लिए <laughs> कि आप पूरी सराउंडिंग लेके जाना पड़ेगा, जस्ट because इसलिए नहीं कि आप हमारे पास ना आ पाओ, इसलिए क्योंकि हम काम तो कर पाए कि अगर हम काम ही नहीं कर पाएंगे तो आप तक पहुँचाएंगे कैसे चीज़ें जो हम लाना चाह रहे हैं।
मतलब कितना, अ, कैसे समझाऊं उस भाव को कि हाथ पकड़ के घंटों तक बैठी हैं मेरे साथ और कुछ बोल ही नहीं रही हैं, कुछ पूछना ही नहीं है,
बट हम्म, हाँ, सबसे बड़ी चीज़ वही कि बस वो शांत हो गए वैसे।
कुछ पूछना ही नहीं है, कोई मन में भाव ही नहीं है कि मैम ये बता दो, मैम कुंडली बता दो, मैम ये प्रॉब्लम है, मैम वो नहीं, कुछ नहीं, बस हाथ पकड़ा है और बैठ गए हैं।
हम्म,
तो वो एक, वो जो एक चीज़ है ना, वो शायद मुझे ऐसा लगता है आप कुछ मर्जी कर लीजिए, आपको सिर्फ उनके आशीर्वाद से ही प्राप्त होती है कि कोई आपको इतना प्यार कर ले, बिना मिले, बिना जाने, बिना समझे कोई आपसे ऐसे प्यार कर ले। ये प्यार तो सिर्फ मेरे ठाकुर जी दे सकते हैं। हम कहाँ थे? कन्या राशि।
कन्या राशि पे आपने बताना था कि उनको उपाय क्या करने हैं इस साल।
सॉरी बच्चों, हम बहुत इधर उधर हो जाते हैं।
जी।
आ, कन्या राशि वालों को इस साल जिन चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत है वो ये कि आप अवॉइड करिए ब्राउन कलर पहनना, आप अवॉइड करिए डार्क नीला रंग पहनना, आप अवॉइड करिए बहुत ज़्यादा बॉटल ग्रीन जो होता है वो कलर पहनना।
हम्म हम्म।
ब्लैक भी अगर आप कम से कम पहने तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। खुद ड्राइव करते वक्त आप सतर्कता रखिए, बहुत फास्ट ड्राइव मत करिए, बहुत रैश ड्राइव मत करिए, वरना आपको दिक्कत आ सकती है। आपके घर के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को लेके थोड़ी सी प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी,
ओके।
ठीक।
जी।
कन्या राशि वालों को पूरे साल जब तक गुरु राशि परिवर्तन नहीं कर देते तब तक गुरुवार के दिन मीठा जल जाकर आपको शिवजी के मंदिर में उन्हें अभिषेक करते हुए चढ़ा देना है। नमः शिवाय बोलते हुए चढ़ा दीजिए, ओम जुम सह बोलते हुए चढ़ा दीजिए, या महामृत्युंजय मंत्र बोलते हुए चढ़ा दीजिए।
जी।
ये आपको हर गुरुवार को करना ही करना है।
हम्म ओके। मैम जिनका Jupiter खराब होता है उन लोगों को क्या करना चाहिए? इस टाइम पीरियड में अगर किसी का Jupiter प्लैनेट खराब है तो उनको कुछ चीज़ों का ध्यान देना चाहिए?
जिन लोगों का गुरु बृहस्पति अच्छा नहीं होगा, ऐसे लोग धर्म कर्म से बहुत पीछे रहेंगे।
ओके।
ऐसे लोग धर्म कर्म के काम पर पैसा नहीं निकाल सकते।
हम्म
धर्म के नाम पर लोगों को बहकाने का काम करेंगे।
ओके।
धार्मिक लोगों का हमेशा अपमान करेंगे, गुरुओं का, ब्राह्मणों का हमेशा तिरस्कार करेंगे।
हम्म।
अपने से उम्र में बड़े लोग, अपने से उम्र, पद या फिर अपने से कास्ट में बड़े लोगों को हमेशा बुरा ही बोलेंगे,
ओके।
ठीक है।
हम्म।
बड़ों का अपमान करना, बड़ों की बातें ना सुनना, हमेशा ऐसी चीजों के पीछे भागना जिसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है, धर्म के विरुद्ध जाना, अपने धर्म के अलावा दूसरे धर्म के प्रति जागरूकता दिखाना, उसको प्रोत्साहित करना, उसकी वाहवाही करना, ये खराब बृहस्पति के लक्षण हैं।
जी। हम्म।
जिन लोगों के बीच में से यहां से बाल उड़ जाते हैं, जहां पर चोटी रखते हैं वहां से बाल उड़ जाते हैं, इसका मतलब उनका बृहस्पति खराब है, बिल्कुल वीक है।
हाँ हाँ। वीक है। ओके।
ऐसे लोग जो बहुत कड़वा बोलते हैं, बहुत बुरा बोलते हैं और अपने आगे किसी को भी कुछ नहीं मानते, जिनमें अहंकार बहुत आ जाता है, ऐसे लोग जो होते हैं उनका बृहस्पति खराब होता है।
हाँ जी। हाँ।
जो काम के अंदर बातें बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन काम जब करने की बारी आती है तो वो कुछ नहीं कर पाते हैं। ऐसे लोगों का बृहस्पति बहुत खराब होता है।
ओके।
वो लोग जो अपने माता-पिता की हर बात पर उनको टोकते हैं, मना करते हैं या उनके साथ में वाद विवाद, तर्क वितर्क करते हैं, ऐसे लोगों का बृहस्पति हमेशा खराब होता है। जो अपने टीचर को रिस्पेक्ट नहीं करते, गुरु कैसा भी है, कुछ भी है, अगर आपने उनकी रिस्पेक्ट नहीं करी तो आपका बृहस्पति खराब है।
जी।
बृहस्पति खराब होगा तो क्या होगा? भाग्य आपसे दूर हो जाएगा, लक काम नहीं करता।
लक नहीं काम करता। ओके।
बृहस्पति अच्छा नहीं होगा तो आपको कोई भी अच्छे कार्यों में प्रगति नहीं मिलेगी, आपके काम करने के जो प्रोसेस है वो स्लो हो जाएगी, आपको धन संबंधी हमेशा दिक्कतें बनी रहेंगी, आपके घर परिवार से हमेशा आपके साथ ग्रह कलेश या किसी ना किसी चीज का वाद विवाद हमेशा बना रहेगा।
हम्म।
पैतृक संपत्ति को लेकर आपको जरूर दिक्कतें आएंगी, लेकिन यहाँ पर एक शर्त आ जाती है कि बृहस्पति के साथ सूर्य का कॉम्बिनेशन भी होना चाहिए, तब ये पर्टिकुलरली काम करेगा कि आपको पैतृक संपत्ति को लेकर वाद विवाद और झगड़ों में फंसना ही पड़ेगा ही पड़ेगा।
जी। ओके।
बृहस्पति अगर आपका दूसरा, पांचवा, आठवां या बारहवां बैठा है तो ऐसे जातक को अपने जीवन के अंदर खुद के अलावा दूसरे की राय हमेशा खराब लगेगी। वो अपने से बड़ा किसी को नहीं बना पाते ना, वो अपने से बड़ा किसी को नहीं कर पाते।
घमंड आ जाता है।
घमंड नहीं आता, घमंड एक बहुत अलग चीज है। ये एक ऐसी चीज होती है कि बस मैं सही हूं, मैं ही बस हूं जो हूं।
ओके।
मैंने अगर ये कह दिया कि मुझे ग्रीन कलर पसंद है तो वो आपसे घंटों बैठ के तर्क कर लेंगे इस बात पे कि ग्रीन क्यों सही है।
हाँ, दुनिया को समझते नहीं लोग।
वो किसी को कुछ नहीं समझते और उनको, उनके पास ज्ञान बहुत होता है।
ओके।
ऐसे लोग जो होते हैं ना, बहुत खोजी होते हैं, बहुत चीजों को खोज खोज के निकालने में बिलीव करते हैं, लेकिन उस रिसर्च को वो हमेशा तर्क वितर्क और कुतर्क में ही यूज करते हैं।
हाँ। रिसर्चर होता है, अच्छा। बेनिफिट नहीं ले पाते।
बेनिफिट ना ले पाते हैं ना किसी को दे पाते हैं। बृहस्पति क्या है? टीचर।
हाँ।
आप किसी को अच्छी सलाह कब दे सकते हो? जब आपका बृहस्पति अच्छा होगा।
ओके।
आप किसी के लिए एक अच्छे आइडल कब बन सकते हो? जब आपका बृहस्पति अच्छा होगा।
हम्म।
आपकी बातें प्रभावित करती है। ये जो होता है ना लोगों के अंदर कि आप कुछ बोल रहे हो और एक संग बन गया, लोग आपको सुन रहे हैं, लोग आपकी बातों से बहुत प्रभावित हो रहे हैं, लोगों का आपके साथ अपने आप एक रिलेशन बन गया, चाहे वो आपसे मिले भी नहीं है, लेकिन वो आपकी बातों से इतना प्रभावित है कि वो आपके साथ ना चाहते हुए भी जुड़े हुए हैं।
हाँ। हाँ, हाँ।
ये कौन देता है आपको? एक अच्छा बृहस्पति। इसके विपरीत कैसा हो जाएगा अगर आपका बृहस्पति बुरा है तो आप लोगों से बात तो बहुत अच्छी करेंगे, बात करने की आपकी क्षमता खत्म नहीं होगी, आप जो चीज बोल रहे होंगे वो अच्छी बोल रहे होंगे, लेकिन फिर भी सामने वाला उस बात को ना सुनना पसंद करेगा ना अप्रिशिएट करना पसंद करेगा।
राइट।
क्यों? क्योंकि आपके बोलने का टोन गलत हो जाएगा। आप जो बताएंगे उसके अंदर आप अपना फायदा सोचेंगे, लोगों का भला नहीं कर पाएंगे। तो अच्छे बृहस्पति और बुरे बृहस्पति की ये सबसे बड़ी निशानी है।
हम्म। ओके ओके
ठीक है, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग आपको बहुत सारी चीजें बता रहे होते हैं, ऐसा है वैसा है, ये है, ऐसा हो जाता है वैसा हो जाता है, लेकिन उसमें वो बात करते हैं अपने भले की, हमने ये कर दिया था, हमारे द्वारा ये हो गया था।
हम्म।
नहीं, आप राय दे दीजिए, सामने वाले को अच्छा लगेगा तो वो करेगा और उसका अपने आप भला हो जाएगा। नहीं होगा तो कम से कम आपका बृहस्पति तो खराब नहीं होगा।
अपने आप को ही चढ़ाते रहते हैं।
अपने आप को चढ़ाते रहते हैं।
राइट
ठीक, जिनका बृहस्पति अच्छा नहीं होगा ऐसे लोगों को प्रसिद्धि नहीं मिल पाएगी।
हम्म। ओके
बृहस्पति सबसे अच्छा किसके साथ काम करता है? चंद्रमा के साथ।
ओके
जैसे ही वो चंद्रमा के साथ मिल गया वैसे ही क्या हो गया? गज केसरी योग।
अब थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो आप प्लीज़।
गज केसरी योग का मतलब हो गया ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर हाथी जितनी ताकत आ गई,
ओके
ठीक है, और जिसका वर्चस्व कैसा हो गया?
जी।
राजा तुल्य।
हम्म।
चाहे वो बहुत गरीब परिवार में भी जन्म लेगा, लेकिन वो धीरे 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 अपने आप को उस लायक बना लेगा कि लोग उसके साथ चलने लगेंगे।
जुड़ेंगे, चलेंगे,
उस, उसकी अपनी एक प्रजा हो जाएगी, उसका अपना एक सर्कल बन जाएगा।
प्रजा होएगी।
अब प्रजा तो आजकल होती नहीं है, सर्कल बन जाएगा, पीआर बहुत अच्छा हो जाएगा ऐसे व्यक्ति का, पब्लिक रिलेशनशिप, ऐसा व्यक्ति किसी का भी दिल जीत सकता है।
हम्म। तो मतलब जितने जैसे ये आ, आजकल अगर मैं एग्जांपल दूँ, Youtube सेलिब्रिटीज बन जाते हैं या कुछ होते हैं।
उसमें तो राहु का भी टच होता है ना बेटा, उसमें या राहु भी होता है, लेकिन हाँ गुरु अच्छा होगा तभी वो राहु भी काम करेगा वहां पर, वरना नहीं करेगा।
अच्छा हाँ। तो जो जो लोग एक्चुअल ज्ञान से रिलेटेड कर रहे हैं,
ज्ञान से रिलेटेड आप किसी दूसरे का फायदा करेंगे,
टीचर जो हुए सपोज,
बहुत तरह के काम होते हैं।
राइट,
एक काम वो होता है जिसमें हम अपना फायदा कर रहे होते हैं, ठीक है।
हाँ।
सपोज करिए कि आपने एक जोड़ी कपड़ा खरीदा और आपने वो लेकर आगे किसी को बेच दिया, ठीक है, आपने व्यापार किया, आपने इधर से माल उठाया, आपने अपना प्रॉफिट निकाला और आपने किसी को बेच दिया।
हाँ जी, हाँ हाँ, बेच दिया। जी।
एक आपने किसी चीज को पढ़ा, उस पर रिसर्च करी, उसके बारे में बहुत गहराई से आप उतरे नीचे और उसको आपने लोगों तक बांटा।
हम्म।
ये क्या है? ये अगले का फायदा भी है।
हम्म आपने सिखा दिया, मतलब आपने एक
आपने एक ज्ञान को आगे किसी को दे दिया, अब उसमें से आपका क्या फायदा होगा वो गारंटेड नहीं है।
जी।
हम्म मतलब आपने उस इंटेंशन से नहीं किया कि यार मेरे को बेनिफिट चाहिए इसका।
वो गारंटेड नहीं है, उसमें आपकी गारंटी नहीं है कि आप, आपने अगर चार बातें किसी को दी हैं, चार किताबें अगर आपने किसी को दी हैं, तो आपको उस चार किताब से बहुत आपका बिजनेस चलेगा या आपको उससे बहुत फायदा होगा, ऐसा नहीं है।
हम्म।
लेकिन उस चार किताब से अगले का क्या फायदा हो जाएगा।
करेक्ट।
एक शॉपकीपर जो किताबें बेचता है, पुस्तक बेचता है, वो सिर्फ पुस्तक बेचकर अपना मार्जिन निकालता है और अपना परिवार चलाता है, लेकिन उस पुस्तक को पढ़कर लोग आईएएस, आईपीएस,
जी। हम्म।
फॉरेस्ट सर्विसेज में, बैंक सर्विसेज में चले जाते हैं, तो उनका ज्यादा बेनिफिट है बजाय उनका जो दुकान उसकी चला रहे हैं। तो अंतर है ना, आपके फायदे से ज्यादा जब पब्लिक का फायदा हो जाए तो गुरु आपका काम करेगा।
राइट। एक्टिव हो जाता है।
जी,
तो ये एक महा उपाय हो गया काइंड ऑफ।
महा उपाय, बहुत सारे उपाय हैं गुरु के तो, लेकिन जब जब बृहस्पति आपके जीवन के अंदर आपको परेशान करेगा तब तब आपके वैवाहिक जीवन में बहुत दिक्कत आएगी, आपकी मैरिड लाइफ सबसे ज्यादा खराब होगी, शादी होगी ही नहीं, हो गई तो चलेगी नहीं।
अच्छा। क्यों ऐसा क्यों होता है? लाइक लॉजिक क्या है मतलब?
बृहस्पति वैवाहिक जीवन का ही कारक है, खास करके स्त्रियों के लिए,
ओके। तो लेडीज के लिए परेशानी हो जाती है, लेडीज परेशानी जनरेट करती है।
लेडीज के लिए परेशानी हो जाती है, ठीक है।
जी।
तो बृहस्पति आपके वैवाहिक जीवन में कहीं ना कहीं अवरोध पैदा कर देगा, या विवाह हो गया तो विवाह के बाद दिक्कतें उत्पन्न कर देगा। क्यों? क्योंकि बृहस्पति अच्छा नहीं होगा तो वो आपको वैवाहिक सुख नहीं देगा, वो आपको कैसा बना देगा?
सो
साधु।
अच्छा, तो मतलब आप टेक्निकली जो वाइफ होगी वो डिटैच होने लग जाएगी ऐसा?
वो डिटैच नहीं होने लग जाएगी, उसके इर्द गिर्द के लोग उससे डिटैच होने लग जाएंगे और वो अकेलापन फील करेगी,
अच्छा।
वो अकेली होती चली जाएगी।
हम्म।
एक तो होता है इंसान अपने मन से वैरागता ले ले कि भैया मैं सबके बीच हूं, लेकिन उसके बावजूद भी मेरा मन तो प्रभु में है, मैं तो उनसे जुड़ी रहूंगी।
हम्म। हाँ।
वो मीराबाई सब कुछ होते हुए भी नहीं, मुझे तो सिर्फ प्रभु ही चाहिए।
हाँ।
लेकिन बहुत सारी ऐसी बच्चियां हैं जिनको परिवार चाहिए, जिनको हस्बैंड चाहिए, जिनको अपने बच्चों के साथ रहना है, जिनको अपने परिवार के साथ रहना है, लेकिन उनको ना कोई समझ रहा है, ना उनकी कोई रिस्पेक्ट कर रहा है, ना उनको कोई अपना मान रहा है।
हम्म।
तब आपका बृहस्पति डेफिनेटली खराब है।
ओके।
बृहस्पति मंगल के साथ होगा तब भी अच्छे प्रभाव देगा, उसकी पावर जो है, उसकी ऊर्जा जो है वो दुगनी हो जाती है।
ठीक है।
बृहस्पति जब सूर्य के साथ होंगे तब भी वो आपको अच्छा रिजल्ट देंगे, प्रसिद्धि जरूर देंगे, फेम मिलेगा, बशर्ते आपको गुरु के कदमों पर चलना पड़ेगा।
फेम मिलेगा।
अब आप ये नहीं कर सकते कि आपका गुरु और सूर्य साथ बैठा है और आप दारू पिए,
तो नेगेटिव हो जाएगा।
बिल्कुल नेगेटिव हो जाएगा जी।
सो
आपका गुरु और मंगल साथ बैठा है और पता चला कि आपने बहुत सारी लड़कियों को धोखा देना चालू कर दिया, आप कमिटेड नहीं हैं,
हम्म। तो वो उल्टा हो जाएगा।
आप प्यार को सिर्फ मजाक समझ रहे हैं या टाइम पास समझ रहे हैं, आप लोगों को चीट कर रहे हैं, आप लोगों को धोखा देकर झूठ बोलकर अपना फायदा निकाल रहे हैं, तो ये कभी वर्क नहीं करेगा।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे लोग कहेंगे हमारा गुरु मंगल साथ बैठा है, तो कर्मों को भी टटोलिए।
हम्म। सो बेसिकली हम अपने कर्म के अकॉर्डिंग ही प्लैनेट सपोज अगर अच्छा भी है मेरी कुंडली में फेवरेबल है, बट मेरे कर्म उसके साथ के सिंक नहीं हो रहे, तो वो मेरे को उल्टा रिजल्ट देता है।
बिल्कुल देगा बेटा। जैसे कि बहुत सारी जगह ऐसा लिखा गया है कि बृहस्पति अगर सेवेंथ हाउस में बैठा है तो ऐसे व्यक्तियों को अपने घर के अंदर मंदिर नहीं बनाना चाहिए, ऐसे लोगों को घंटी नहीं बजानी चाहिए।
अच्छा। ओके।
बृहस्पति अगर टेंथ हाउस में बैठा है तो आपको मंदिर के आसपास घर कभी नहीं लेना चाहिए।
ऐसा क्यों पर?
मंदिर की घंटी की आवाज या मंदिर की आरती की आवाज आपके घर में रहने वाले सदस्यों को सुनाई नहीं देनी चाहिए। आपके जीवन में कलह चालू हो जाता है एक तरीके से। मैं फिर वही आ जाता है ना, साधु अकेला,
हम्म।
आपको बहुत सात्विक जीवन जीना पड़ेगा फिर,
तो आपको मटीरियलिस्टिक होना पड़ेगा।
क्योंकि वो आपको अध्यात्म की ऊर्जा देगा। ऐसा नहीं आपसे कुछ ले रहा है, वो आपको बहुत आध्यात्मिक इंसान बना देगा और आपको बहुत ऊंचाइयों तक ले जाएगा।
हम्म।
लेकिन आप चाह रख रहे हो किस चीज की? ग्लैमर की, फैमिली की, लव की,
फैमिली हाँ। हम्म।
अटैचमेंट की, और वो आपको क्या देना चाहता है?
हम्म।
वो आपको बिल्कुल बिल्कुल, तो दोनों चीजें एक, एक मयान में दो तलवारें कैसे रखेंगे साहब?
स्पिरिचुअलिटी से अलाइन कर रहा है। हम्म। तो इसमें ऐसा हो जाएगा कि आप चाहते हो कि मैं पैसा कमाऊं, मैं अपनी फैमिली अच्छी बनाऊं, पर आपके दिमाग बार बार स्पिरिचुअलिटी और ये सारी चीज़ों की तरफ जाएंगे और आप फिर खुद ही डिप्रेस हो जाते हो। ये इस फेज में मैं भी आया था एक बार, तो मेरे साथ भी हुआ ऐसा, तो मैं समझ पा रहा हूँ।
ऐसी कंडीशन में इंसान को अपना सर हमेशा ढक के रखना चाहिए।
ऐसे?
हाँ बिल्कुल, हमारे राजस्थान का तो कल्चर है, हमारे यहाँ तो बिना सर ढके कोई बाहर ही नहीं निकलता।
हाँ।
अब तो खैर बहुत मॉडर्न हो गए, अलग बात है, लेकिन आप हमारे टिपिकल गांव में चले जाइए, आज भी इतनी भारी भारी पगड़ियां पहने आपको लोग मिलेंगे।
हम्म।
और कहीं ना कहीं आप जब उनसे बात करेंगे, आप उनसे जब वार्तालाप करेंगे, आपको ऐसे ऐसे ज्ञान प्राप्त होंगे कि आप कहेंगे भाई ये कहाँ निकले हैं बाहर जो इनके पास सारी दुनिया का ज्ञान है।
दुनिया का ज्ञान और दुनिया का खाना भी।
हाँ।
मैं तो फूडी का तो खाना बड़ा अच्छा लग रहा है, दाल बाटी और सारा कुछ, और ये जयपुर कुर्ता मेरे को तो बहुत मजा आ रहा है।
<laughs>
आप बताओ।
तो लेकिन केवल हम वहां पे ये काउंट नहीं कर सकते ना कि केवल बृहस्पति बैठा है तो आपको ऐसा करना चाहिए। जैसे बहुत लोगों ने मुझे बोला कि हमें ऐसा कहा गया कि सप्तम का बृहस्पति है, आप घर के अंदर मंदिर मत रखिए। ठीक बात है, अगर हम एक तरीके से देखें तो ये आपके ऊपर लागू हो रहा है, लेकिन यहाँ पर यह भी तो देखना पड़ेगा कि बृहस्पति का संबंध किससे बन रहा है।
जी।
अब आप एक छोटी सी चीज देखिए, तुला राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, अब तीनों में ही बिल्कुल डिफरेंस हो जाता है, ठीक है।
हम्म हम्म। जी।
कैसे? तुला राशि के लोग अगर चित्रा नक्षत्र के हैं तो ऐसे लोग कैसे होते हैं?
हम्म
आपने अगर उनको कुछ दिया, आपने उनके लिए कुछ किया, तो वो आपसे बहुत जल्दी अटैच्ड हो जाएंगे।
ओके।
लेकिन अगर आपने उनके लिए करना बंद कर दिया तो उनसे बड़ा आपका कोई दुश्मन नहीं है।
हाँ।
और इतने बड़े दुश्मन हो जाएंगे वो आपके कि आप फिर उसके बाद उनको कितना भी प्यार से समझाते रहिए, एक ऐसी ईगो आ जाएगी नहीं मुझे तो इसको बर्बाद करना ही है। छोटी सी बात है, छोटी सी बात है, लेकिन वो आपके ऐसे पीछे पड़ जाएंगे कि आपको ऐसा लगेगा भाई मैंने कर क्या दिया ऐसा,
हाँ। होते हैं ऐसे लोग।
किस बात पे इसने इतनी बड़ी ईगो बना दी। एक छोटी सी बात कि आपने सीधा पैर पहले क्यों नहीं निकाला, उल्टा पैर पहले क्यों निकाल दिया, इतनी सी बात पर वो आपके मान सम्मान प्रतिष्ठा सबको दाव पे लगाने के लिए तैयार हो जाएंगे, आपका पूरा घर खानदान खत्म करने पर आ जाएंगे।
राइट। हम्म।
तो एक तरीके से वो वो शेर है जो सोता हुआ है तो अच्छा है, या आप उसको टाइम टू टाइम खाना दे रहे हैं तो ठीक है, मतलब आपने उनकी मर्जी का कर दिया तो ओके। वही तुला राशि के स्वाति नक्षत्र के लोगों को देख लीजिए, आप उन्हें कितना भी धोखा दीजिए, आप उन्हें कितना भी बार बार हर्ट करिए, लेकिन वो आपसे प्यार करना नहीं छोड़ेंगे।
ओके।
उन्होंने अगर आपसे प्यार कर लिया, तुला राशि स्वाति नक्षत्र, अगर उन्होंने आपसे प्यार कर लिया तो वो जिंदगी भर उस प्यार के लिए अपना सर्वस्व लुटाने के लिए तैयार है।
हम्म।
एक ही राशि है ना, तुला ही राशि है, नक्षत्र ही बदला, लेकिन कितना चेंज आ गया दोनों में।
राइट। हम्म। जमीन आसमान का फर्क है।
एक उतना ही प्यार के लिए कुछ भी करने को तैयार है, उसके अंदर कोई द्वेष नहीं है। आप उनका कितना भी बुरा कर लें तब भी वो ये कहेंगे हमने प्यार किया था ना, हम किसी का बुरा कैसे कर दें, वो बुरा कर रहा है तो हम उसको रिटर्न में बुरा कैसे दे दें।
हम्म।
उनके भाव कैसे हैं, बहुत प्यारे।
हम्म।
और ऐसे लोग ठाकुर जी के साथ कैसे जुड़ते हैं, बहुत कट्टर, निस्वार्थ, अनकंडीशनल लव जिनके पास है वो तुला राशि स्वाति नक्षत्र है।
हम्म। वाह ओके। जी।
ठीक है, ये अलग अलग चीजें अलग अलग उस पर चेंज हो जाती हैं। अब आप सिर्फ एक ये चीज मत देखिए राजा कि मेरा सप्तम में गुरु बैठा है, आपकी राशि भी वहां चेंज होगी, आपका राशि का स्वामी भी चेंज होगा, आपका वहां पे नक्षत्र भी चेंज होगा।
हम्म हम्म।
इतनी छोटी माइनर चीजें भी जीवन के अंदर प्रभाव डालती हैं।
हम्म।
तो हर किसी की एक जैसी वो नहीं होती, लेकिन हाँ कॉमन आप बात कर सकते हैं और आप इस पर थोड़ा सा चर्चा कर सकते हैं। जैसे आप मंदिर घर में रख सकते हैं, लेकिन आपको घर के अंदर घंटी नहीं बजानी चाहिए,
चाहे कुछ भी आरती कर रहे हैं या कहीं मंदिर में जा रहे हैं तब भी नहीं
घंटी मत बजाइए। तो जिनके सप्तम के अंदर गुरु है वो घंटी बजाना थोड़ा सा अवॉइड कर दें।
अवॉइड करें।
तो ये छोटे छोटे से उपाय हैं जिन्हें उनको करना चाहिए। केसर का आपको स्नान जरूर करना चाहिए। जिनका बृहस्पति अच्छा नहीं है उनको घी और केसर मिलाकर, घी के अंदर थोड़ी सी केसर मिलाकर उनको पीपल के पेड़ पर सात तिलक शनिवार के दिन जरूर लगाने चाहिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः बोलते हुए।
हम्म।
गुरुवार का व्रत उन्हें जरूर करना चाहिए।
हम्म।
गुरुवार के दिन उनको केले का और केली का पूजन जरूर करना चाहिए। किसी भी मंदिर में जाकर उनको एक केले का और एक केली का पौधा जो है वो रोपण करना चाहिए। ऐसे व्यक्तियों को, अपने से बुजुर्गों को, अपने से बड़े लोगों को कोई भी धार्मिक ग्रंथ पढ़कर सुनाना चाहिए। आपने बहुत लोगों के घर में देखा होगा, अब तो खत्म हो गया। मैं तो खासकर अपने एनसीआर में नहीं देखती, इसीलिए शायद मैं बार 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 जयपुर की तरफ खिंच जाती हूँ, क्योंकि मुझे आज भी वो चीज़ यहाँ पर बहुत मिलती है। तो मुझे लगता है कि ये ये मारोच है।
हाँ हाँ मेरे को भी ले आते हो आप।
<laughs> ये मारोच है, तो वो थोड़ा सा मुझे इसीलिए बार बार इधर की तरफ रुख दे देता है।
हाँ।
और आपको तो मैंने नहर के गणेश जी का दर्शन कराया, आपने देखा कितनी अच्छी और कितनी सुंदर मूर्ति थी।
बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लाइक मैं आँखों में देख रहा था और मैं देखता ही रह गया। तो मैं फ़ोटो लगाऊँगा यहाँ पे आप लोगों को के स्क्रीन पे।
<laughs> और वो पूरी सिंदूरी उससे वर्ण से उनको रंगा जाता है।
जी।
और उनके लिए ऐसा कहा जाता है कि उनके मंदिर में जो भी जाकर उल्टा स्वास्तिक बनाकर अपनी मनोकामना बोल दे, और जब उसकी मनोकामना पूरी हो जाए तो वो सीधा स्वास्तिक करके और वहां पर सवा मणि या अपना प्रसादी करे, तो ऐसे व्यक्ति की मनोकामना सिद्ध होती है।
हम्म। जी।
वहां पर आपने देखा होगा बहुत सारे धागे लगे हुए थे, और ऐसा कहा जाता है कि आप अपनी मनोकामना जाकर वहां पर धागा बांध दीजिए और नौ बुधवार आप वहां पर जाइए और दर्शन करिए प्रभु के, तो आपकी मनोकामना जरूर सिद्ध होती है।
हाँ। जी। जी। जी।
और इसी तरीके से वहां पर एक नारियल लाल कपड़े में या चुन्नी में उनको चढ़ाया जाता है, और कहा जाता है कि अगर आपने ये कार्य पूरे विश्वास के साथ किया तो आप उस दर से खाली नहीं आएंगे।
जी।
जैसे वरुण मुझसे पूछ रहा था कि आप वहां से निकली फिर आप सीढ़ियों पे क्यों बैठ गई, तो वो भी वहां की एक परंपरा है कि वहां पे पीठ दिखाकर नहीं जाया जाता।
बैठे हाँ।
वहां पर मंदिर से निकलने के बाद सीढ़ी पे दो मिनट बैठा जाता है और फिर वहां से चला जाता है। तो जब हम बैठे थे तो वरुण ने कहा कि आप कितने शांत हो ना यहाँ पर।
हाँ।
तो मैंने वरुण को बताया कि ये वो जगह है जो मेरी जिंदगी के शायद सबसे बुरे वक्त में इन्होंने मुझे बहुत संभाला, और मैं यहीं आती थी और घंटों घंटों मैं यहाँ बैठी रहती थी और मुझे एक बल मिलता रहता था, क्योंकि वो मेरे गोविंद देव जी के मंदिर से बहुत पास है।
हम्म। जी हाँ।
तो मैं वहाँ घंटों घंटों बैठती थी, सुबह चार बजे मंगला में जाती थी और घंटों बैठी रहती थी, जाप करती थी, वहाँ पे बैठ के उनका स्मरण करती थी। और गणपति बापा ने बहुत आशीर्वाद रखा है। तो
यस और मैं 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 उस टाइम पे जब मैम बैठी थी वहाँ पे सीढ़ियों में तो मैं एक सुकून देख रहा था फेस पे। बहुत सारे लोग आ रहे थे फ़ोटो खिंचा रहे थे कि आपको पहचान रहे थे बट स्टिल एक रिलैक्स और एक सुकून जैसे कि आप सिंक हो गए हो वहाँ पे एनर्जीज में। तो मेरे को वो चीज़ बहुत अच्छी फील हुई और वहाँ पे सुकून था, लाइक लोग इत-, भीड़ है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, बट फिर भी शांति थी। तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ थी। आप लोग जाइएगा ज़रूर अगर आप पास में हैं तो।
बिल्कुल। तो जब आपका गुरु बृहस्पति खराब होता है तो आपके जीवन के अंदर वो बहुत हर्डल्स पैदा कर देते हैं।
जी।
ऐसी कंडीशन में इंसान को गुरुवार के दिन किसी भी मंदिर में जाकर पीतल के पात्र के अंदर घी रखकर उनको जरूर अर्पित करना चाहिए। वैसे अगर आप भगवान विष्णु, राम जी या कृष्ण जी के मंदिर में ये जाकर करेंगे तो आपको ज्यादा लाभ प्राप्त होगा।
ओके।
आप नहाने के पानी में, खासकर ये एक साल तो आपको जरूर करना है कार्य, आपको नहाने के पानी के अंदर केसर हल्दी डालकर जरूर नहाना है।
ओके।
हल्दी सबसे अच्छा आपके जीवन का सरल उपाय है। अगर आप अपने बृहस्पति को ठीक करना चाहते हैं तो हल्दी का तिलक करिए, हल्दी से स्नान करिए, खाने में हल्दी का उपयोग जरूर करिए और एक कच्ची हल्दी की गांठ आप अपने गले में जरूर धारण कर लीजिए। लेकिन जिस दिन आप इन्हें धारण करें, एक पीला कोई भी आप फ्रूट वहां पर रख लीजिएगा, जाप करिएगा, धूप बत्ती करिएगा, उसके बाद में वो फल आपको स्वयं खा लेना है।
ओके, मतलब आपने
लोगों को वो ना सिद्ध करके पहनने का तरीका नहीं मालूम, किसी भी रत्न को या किसी भी ऐसे इन चीजों को, तो वो गलतियां कर देते हैं और फिर कहते हैं हमें कोई असर नहीं हो रहा उन चीजों का।
असर नहीं हो रहा।
रत्नों को एक अलग तरीके से तैयार किया जाता है और उनके साथ में प्रक्रिया होती है, जब तक आप वो पूर्ण नहीं करेंगे तब तक वो स्टोन्स आपके साथ काम नहीं करेंगे।
हम्म।
उसी तरह हल्दी की गांठ का जब ये आप उपाय करें तो ये काम जरूर करना और कोशिश करना कि आप इसको सही समय पर धारण करें। सुबह के सात और सवा सात का समय बहुत अच्छा होता है गुरुवार के दिन, आप उस समय धारण करेंगे तो आपको ये बहुत इफेक्ट करेगा।
ओके, एक बार वो तरीका फिर से बता दीजिए कि क्या कैसे करना है फल के साथ।
आपने एक कोई भी पीला फल रख लिया, अभी तो गर्मियां हैं, आम आ रहे हैं, आपने आम रख लिया, ठीक है। आपने एक प्लेट के अंदर हल्दी की गांठ को रख दिया, उसको आपने कच्चे दूध से पहले धो दिया, फिर आपने नॉर्मल पानी से धो दिया, फिर आपने गंगा जल से धो दिया, फिर आपने उनके ऊपर रोली चावल लगा दिया, हल्दी लगा दी।
जी।
हल्दी लगाने के बाद में आपने धूप बत्ती दिखाई, आपने बृहस्पति जी के किसी भी मंत्र का इक्यावन बार जाप कर लिया।
जी।
जाप करने के बाद में आपने वो जो गांठ है, वो जो आपने ली हुई है, उसको आपने अपने गले में धारण कर लिया। उसे लाल रंग के धागे में पिरोकर ही गले में धारण कर लीजिए या पीले रंग के धागे में, ठीक है। आपने धारण कर लिया। उसके बाद जो आपने फ्रूट रखा था उस फ्रूट को आप ही खाएंगे,
ओके, शेयर नहीं करना।
नहीं करना, ठीक है।
<laughs> ओके। जी।
ये एक तरीका है, हाँ, मतलब ये आपको डबल फायदा कर देगा।
सिद्ध करने का।
तो हल्दी की गांठ आप पहन सकते हैं, जो लोग नहीं पहन सकते वो अपने बिस्तर के नीचे रख सकते हैं, अपने तकिए के नीचे रख सकते हैं। चना और गुड़ का दान जरूर करना चाहिए गुरुवार के दिन अपने से बड़े बुजुर्गों को। हाँ, मैं बीच में बात काट गई, मैं आपको ये बता रही थी कि वहां अपने उधर मैंने ये कल्चर बहुत कम देखा है, लेकिन आप हमारे राजस्थान में देखेंगे तो अभी भी बहुत सारे घरों में ये परंपरा है, बनी हुई है।
कि सुबह सुबह जो घर के छोटे बच्चे होते हैं ना, वो बुजुर्ग लोगों को रामायण का पाठ पढ़ के सुनाते हैं, या कोई भी धार्मिक जो भी पाठ होते हैं वो उनको पढ़ के सुनाते हैं कि हनुमान चालीसा वो पढ़ रहे हैं और दादाजी सुन रहे हैं या दादी सुन रही हैं।
अच्छा। हाँ। अरे वाह!
तो ये ना गुरु बृहस्पति को मजबूत करने का एक बहुत बड़ा तरीका है।
हम्म।
एक तो आप खुद धार्मिक चीजों को पढ़ रहे हैं और धार्मिक चीजों को आप अपने जीवन के अंदर उतार रहे हैं।
हाँ।
एक होता है कि आप उन्हीं धार्मिक चीजों को अपने से बड़ों को पढ़ के सुना रहे हैं, तो आपको डबल प्रॉफिट हो गया।
जी। ओके।
बुजुर्ग किसको रिप्रेजेंट करते हैं? बृहस्पति को।
हाँ।
धार्मिक किताबें किसको रिप्रेजेंट करती हैं? बृहस्पति को। तो डबल हो गया ना।
ये महा महा उपाय हो गया।
राम कथा कही राम के सामने, इस तरह से हो गया ना कि आपका डबल प्रभाव हो गया, है ना।
हाँ। हम्म। जी।
तो ये एक बहुत छोटा सा सॉल्यूशन है जो आप कर सकते हैं। पीले रंग का धागा, क्या बताइए?
हल्दी वाला दूध? हाँ जी। हल्दी वाला दूध भी पी सकते
हाँ, हल्दी वाला दूध वो लोग पी सकते हैं जिनकी कुंडली के अंदर गज केसरी योग है और अभी गोचर के अंदर वृष राशि वाले यानी कि टॉरस, वो लोग जो हैं वो हल्दी वाला दूध जरूर पिएं, क्योंकि चंद्रमा और गुरु दोनों का आपस में संबंध हो रहा है।
हाँ। हम्म।
और जिनकी कुंडली में ऑलरेडी गज केसरी योग है उन्हें तो दूध के अंदर हमेशा हल्दी डालकर जरूर पीना चाहिए।
ओके। जी।
ठीक, जिनका चंद्रमा और गुरु आमने सामने बैठा है उन्हें थोड़ा सा कच्चा दूध और उसके अंदर थोड़ी सी हल्दी डालकर पानी में मिलाकर उससे स्नान करना चाहिए।
हम्म। ओके।
ठीक है, जिनका शनि गुरु और साथ में चंद्रमा बैठा है ऐसे लोगों को कच्चे दूध के अंदर हल्दी डालकर पीपल के पेड़ में जरूर चढ़ाना चाहिए गुरुवार और शनिवार के दिन।
हम्म। ओके।
लेकिन ये सारे कार्य सुबह 12 बजे से पहले होने चाहिए।
जल्दी उठना तुम लोगों को।
हाँ ठीक है, तो ये छोटी छोटी सी रेमेडीज हैं और जिनके गुरु अच्छे नहीं हैं उनको थोड़ा सा ध्यान रखकर इन चीजों को करना चाहिए।
जी।
गुरु कोई रुष्ट ग्रह नहीं होते, बुरे ग्रह नहीं होते। अगर आप उनको प्यार से, सम्मान से, थोड़ा सा भाव से, प्रेम से, बृहस्पति क्या है? स्वयं नारायण,
हम्म।
सत्यनारायण की कथा करिए। बृहस्पति अच्छा नहीं है तो,
हम्म।
बृहस्पति अच्छा नहीं है तो ठाकुर जी को दिन रात स्मरण करना चालू कर दीजिए। फिर जा पर कृपा राम की हुई ता पर कृपा करे हर कोई, तो वो वाली चीज है। तो बृहस्पति जिनके अच्छे नहीं है उनके लक्षण ऐसे होते हैं। और बृहस्पति अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है वरुण, फिर तो नॉन स्टॉप बातें हो सकती हैं, पर हमारा पॉडकास्ट वैसे ही बहुत बड़ा हो रहा है।
नॉन स्टॉप ही करेंगे हम। राइट।
तो ये सारी चीजें हैं, ये छोटे-छोटे उपाय हैं जिनको आप कर सकते हैं। बाकी बहुत सारे लोग पुखराज पहन लेते हैं, सुनहला पहन लेते हैं, तो उनको थोड़ा सा एक बार अपनी कुंडली के हिसाब से किसी अच्छे विशेषज्ञ से पूछकर करना चाहिए।
जी। हम्म।
कई कई बार नुकसान भी कर जाता है ये।
ओके।
इसीलिए मैंने हल्दी की गांठ कही, वो आपको नुकसान नहीं करेगी।
हम जितनी भी रेमेडीज़ आपको बताते हैं वो सारी यही देख के बताते हैं कि ये पब्लिक प्लेटफॉर्म पे जा रही है, लाखों लोग, करोड़ों लोगों तक ये पहुंचती हैं कैसे ना कैसे। तो हम हर एक चीज़ का ध्यान रखते हैं कि कोई भी ऐसी रेमेडी या कोई भी ऐसा उपाय ना आप तक पहुंचे जो उल्टा इफेक्ट दे। पर बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो आपको उल्टे इफेक्ट देते हैं, वो हम यहाँ पे डालते ही नहीं। वो हमेशा तब बताए जाते हैं जब एक्चुअल में कंसल्टेशन होती है या कुंडली देखी जाती है, राइट? तो यहाँ पे आप सेफ हो, तो इसकी टेंशन आपको लेने की ज़रूरत है नहीं।
जिन स्त्रियों के कुंडली के अंदर गुरु अच्छा नहीं है और जिनको बहुत वैवाहिक दिक्कतें आ रही हैं, ऐसी स्त्रियों को कभी भी बाल खोलकर खाना नहीं बनाना चाहिए।
ओके।
रसोई में बाल खोलकर नहीं जाना चाहिए, उनको हमेशा चोटी बांधकर या बालों को बांधकर ही रसोई में कार्य करना चाहिए, वरना उनका बृहस्पति और ज़्यादा खराब होगा और उनको पीड़ा बहुत मिलने लगेगी।
ओके।
क्योंकि रसोई वाला जो क्षेत्र है वो शुक्र और राहु दोनों को मिलाकर बन जाता है और वहां से फिर बृहस्पति और ज़्यादा खराब होते चले जाते हैं।
हम्म।
जिन लोगों को शारीरिक कष्ट बहुत रहते हैं और खास करके गुरु रिलेटेड शारीरिक कष्ट रहते हैं, ऐसे लोगों को गुरुवार के दिन अपनी नाभि के ऊपर केसर, चंदन, पीला चंदन, केसर और हल्दी मिलाकर तिलक जरूर लगाना चाहिए।
हम्म, ओके।
जिन लोगों को पेट संबंधी बहुत दिक्कत रहती है, ऐसी स्त्रियों को पीले धागे के अंदर एक पीली कौड़ी बांधकर गुरुवार के दिन हल्दी में डालकर उसे निकालकर ठाकुर जी का नाम स्मरण करके धूप बत्ती लगा के उन्हें अपने पेट पर बांध लेना चाहिए।
जी, ओके।
ये छोटे-छोटे सरल उपाय हैं, ये आप जीवन में करिए, परिवर्तन आए तो हमें जरूर बताइए। तुला राशि, तुला राशि वालों के लिए ये समय उनके कर्म के अनुसार उनको फल देने वाला है।
हम्म।
आपके जितने ज्यादा कर्म रहेंगे, मेहनत बहुत कराएंगे आपसे और फिर आपको रिजल्ट देंगे। बैठ के खाने का भाग्य अब आपका खत्म हो चुका
ओके।
कि आप बैठे रहेंगे और आपको बैठे बैठे खाने को मिल जाएगा, वो नहीं होगा।
हम्म।
या आपको बैठे बैठे आगे से चलकर चीजें आकर आपको बहुत कुछ दे देंगी, वो समय नहीं है। गुरु का ये राशि परिवर्तन, आप जितना कर्म करेंगे उसका रिजल्ट आपको मिलता जाएगा।
हम्म, हम्म।
आप अगर दिन के पंद्रह घंटे काम कर रहे हैं तो आपको पंद्रह घंटे का रिजल्ट मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपके कर्मों का आपको रिजल्ट ही नहीं मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, लेकिन वही मिलेगा जो आप करेंगे।
जी। जी। ओके।
जो बोएगा वही पाएगा,
जी। हम्म।
ठीक है ना, ज्यादा ना कम,
राइट। मेहनत कर रहे हैं।
अनुपात में चलेंगी चीजें।
जी।
तुला राशि वालों का थोड़ा सा इमोशनल पार्ट इस वक्त डाउन रहेगा,
ओके, थोड़ा लो रहेंगे।
इमोशनली थोड़ा सा दिक्कतें रहेंगी और आपके अंदर ऊर्जा भी आपको थोड़ी कम महसूस होगी। तो आपको बीच-बीच में ऐसा लगेगा कि क्या मुझे नजर लग गई,
हम्म।
मतलब आपकी चीजें कहीं ना कहीं थोड़े-थोड़े दिनों बाद स्टक होंगी। तो आपको ऐसा लगेगा कि कोई नजर लग गई क्या, कोई नेगेटिविटी आ गई क्या।
पर ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके ऊपर किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी या कुछ असर नहीं करेगी। आपको इस वक्त पर वैसे तो रोजाना करें तो बहुत अच्छा है, नहीं तो कम से कम गुरुवार के दिन हल्दी डालकर स्नान जरूर कर लेना है,
ओके। रोज़ाना ही कर लें।
ठीक है। तांबे के पात्र में जल पीना आरंभ कर दीजिए।
हम्म।
किसी सुनसान जगह पर जाकर एक छोटे से दिए के अंदर मिट्टी का कोई भी पात्र ले लीजिए, उसके अंदर घी, केसर और शक्कर तीनों डालकर आप किसी सुनसान जगह पर दबाकर आ जाइए गुरुवार के दिन।
ओके।
एक सुनहला पत्थर सवा पांच या सवा सात रत्ती का किसी भी शिवजी के मंदिर में जाकर वहां के पुजारी जी को भेंट कराइए,
ओके।
ठीक है। अब आते हैं हम वृश्चिक राशि पर।
जी।
वृश्चिक राशि मंगल की राशि होती है, मंगल की दूसरी राशि होती है और इस राशि के लिए गुरु का ये परिवर्तन बहुत भाग्यशाली जाने वाला है, बशर्ते ये लोग अपने गुस्से पर, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें।
ओके। हम्म।
ये कोई भी काम बहुत उत्सुकता के साथ ना करें, ये किसी को फॉल्स कमिटमेंट ना दें,
ओके। हम्म।
ये अपने से बड़ों का आदर करें। तो इनके लिए प्रोफेशनली भी और लव लाइफ में भी ये समय बहुत अच्छा इनको रिजल्ट देने वाला है,
वाओ।
ठीक है। वृश्चिक राशि वालों को मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को बेसन के लड्डू मंदिर में जाकर जरूर चढ़ाने हैं। मंदिर कोई भी हो सकता है,
ओके। ओके।
ठीक है। अब आते हैं हम धनु राशि पर।
जी।
धनु जो कि गुरु की अपनी स्वराशि है,
ओके। उनकी खुद की।
खुद की राशि है।
जी।
धनु राशि वालों के लिए यह समय बहुत धर्म कर्म का होगा। उनकी छोटी-छोटी धार्मिक यात्राएं चालू हो जाएगी। धर्म के प्रति उनका बहुत रुझान बढ़ जाएगा।
हम्म।
लेकिन अगर ऐसे लोग तामसिक चीजों का अपने जीवन के अंदर प्रयोग करते हैं तो किसी धार्मिक पुरुष या किसी धार्मिक व्यक्ति द्वारा ही इनके साथ बहुत बड़ा विश्वासघात हो जाएगा।
ओह! वाओ! ओके।
धनु राशि वालों को गुरुवार के दिन किसी भी धार्मिक स्थान पर जाकर कोई भी एक पाठ या मंत्र जाप जरूर करने चाहिए।
हम्म हम्म।
पूरे साल धनु राशि वालों को अपने मस्तिष्क पर, अपने कंठ पर, अपनी नाभि पर हल्दी का तिलक जरूर लगाना चाहिए। नियम बना लीजिए, अपनी थर्ड आई को तो बिल्कुल आपको छुपा कर रखना है, जो आपका ये वाली जगह होती है,
ओके।
इसको छुपा कर रखिए।
ओके।
अगर आपके हाथ में यानी कि आपके फर्स्ट रिंग के नीचे ये जो पर्वत होता है, ये गुरु पर्वत होता है, बिल्कुल जी।
हम्म। ये जो उभरा उभरा है। ओके।
अगर ये उभरा उभरा है तो डेफिनेटली आपके ऊपर बृहस्पति की कृपा है। अगर ये आपका उभरा हुआ नहीं है या यहाँ पर बहुत सारी लकीरें हैं जो लंबी भी हैं और ऐसे क्रॉस कर रही हैं, ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के अंदर बृहस्पति की वजह से बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है।
जी। हम्म। ओके।
ऐसे व्यक्ति को सही गुरु नहीं मिल पाते, ऐसे व्यक्ति को सही मार्गदर्शन देने वाला व्यक्ति कभी नहीं मिलता, सब उसको घुमाते रहते हैं, कंफ्यूज्ड रहता है ऐसा व्यक्ति।
जी। हम्म।
ऐसी कंडीशन में हमेशा ऐसे व्यक्ति को नहाने के बाद केसर का एक तिलक अपने गुरु पर्वत पर जरूर करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति का गुरु पर्वत उभरा हुआ नहीं है, यानी कि शुभ नहीं है, और उसके ऊपर ट्रायंगल बना है, तो ऐसे व्यक्ति को स्ट्रगल के साथ सक्सेस जरूर मिलती है।
जी। जी। जी।
भाग्य साथ देता है लेकिन स्ट्रगल के बाद देता है, एकदम आसानी से थाली में परस के घी नहीं मिलता। ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में थोड़े स्ट्रगल के बाद सफलता जरूर मिलती है। खास करके ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के 38 इयर्स के बाद सफलता जरूर प्राप्त होती है और अचानक रातों रात ऐसे व्यक्ति को फेम मिलने लग जाता है, ठीक है।
ओके। जी।
तो ऐसे व्यक्ति को हल्दी से अपने गुरु पर्वत के ऊपर वन टू वन थ्री इस नंबर को हमेशा लिखकर रखना चाहिए।
गुरु पर्वत होता है ये चीज। ओके। लेफ्ट राइट या कहीं भी?
राइट, मेरा लेफ्ट है ये लेकिन राइट, ठीक है।
ओके। जी जी।
तो वन टू वन थ्री आपको लिखकर रखना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के गुरु पर्वत के ऊपर बहुत सारी लकीरें हैं तो ऐसा व्यक्ति धर्म को नहीं मानता।
हम्म हम्म। ओके।
ऐसे व्यक्ति का हमेशा बैर धार्मिक लोगों के साथ रहेगा।
हम्म।
कई बार आपने देखा होगा कई लोग बहुत चिढ़ते हैं इस बात से कि क्यों दे रहे हो पंडितों को पैसा, क्यों दान पुण्य कर रहे हो, बहुत एंटी होते हैं, बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करते इस चीज पे, बहुत लॉजिस्टिक चलेंगे वो।
हाँ हाँ एंटी होते हैं। जी।
ठीक है, उनका अपनी जगह सोचना सही हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं इस तरीके से आप अपने गुरु को खराब कर रहे होते हो।
ओके।
ऐसी कंडीशन में उनके घर के जो व्यक्ति हैं, जो दान पुण्य करना चाहते हैं, जो धर्म कर्म करना चाहते हैं, जो पूजा पाठ करना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो घर के अंदर अगर जरा सी भी पूजा हो गई ना तो इतना कलेश कर देते हैं, इतना कलेश कर देते हैं कि पता नहीं क्या गलत कर दिया।
जी।
पूरे घर वाले धार्मिक उत्सव मनाएंगे और वो अलग मुंह फुला के बैठे होंगे कि मैं तो नहीं आऊंगा।
हम्म।
कहीं मंदिर जाने की बात होगी, कहीं धार्मिक स्थल जाने की बात होगी तो वो कभी हाँ नहीं करेंगे जाने के लिए।
जी।
ऐसे लोगों के घर वालों को उनके नाम से सात गुरुवार पीतल के बर्तन और धार्मिक किताबें किसी ब्राह्मण को जरूर दान करनी चाहिए।
ओके।
ठीक है, जो लोग अपने जीवन के अंदर आशीर्वाद नहीं पाते,
जी।
उनको आशीर्वाद नहीं मिल पाता, ऐसे व्यक्तियों के इस पर्वत के ऊपर आपको ऐसी टेढ़ी यूं लहरिए टाइप टेढ़ी लाइनें मिलेंगी हमेशा।
ओके।
ऐसे व्यक्तियों को पीले रंग की जनेऊ या सफेद जनेऊ को पीला करके, है ना, हल्दी का तिलक लगा के ब्राह्मणों को गुरुवार के दिन दान जरूर करनी चाहिए।
हम्म हम्म। राइट। ओके।
ठीक है, कई लोगों के गुरु पर्वत पर स्वास्तिक का चिन्ह होता है।
अच्छा।
ऐसा व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होता है। ऐसे व्यक्ति को कभी भी कोई गलत आचरण अपने जीवन में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उनके ऊपर ठाकुर जी की या पितरों की या उनके किसी बड़े इष्ट की बहुत बड़ी, जैसे कि कुल देवी होते हैं, कुल देवता होते हैं, उनकी बहुत बड़ी कृपा होती है।
ओके।
कई लोगों के गुरु पर्वत के ऊपर शंख का निशान होता है। ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं ईश्वर के साथ बहुत ज्यादा कनेक्टेड होता है और ऐसे व्यक्ति की बोली हुई बातें हमेशा सिद्ध हो जाती हैं।
हम्म हम्म। ओके।
आज तक मैंने आपको एक बात नहीं बताई, आज बताती हूँ वरुण, बहुत कम लोग जानते हैं ये बात।
बताइए।
मेरे दोनों पैरों में ना कमल का निशान है
अरे वाह! ओके।
और जब मैं पैदा हुई थी तो पापा ऐसा बताते हैं कि वो एक ट्रेन में कहीं मुझे लेकर जा रहे थे, तो वहाँ पर कोई जानकार थे और उन्होंने मेरे पैर के उस चिन्ह को देखकर कहा था कि इसके पैर को हमेशा ढक के रखना
जी। ओके।
और इसके पैर के अंगूठों को किसी को टच मत करने देना।
ठीक है। क्यों ऐसा?
जब आप किसी ऐसे व्यक्ति के पैरों के अंगूठे को टच करते हो जो बहुत धार्मिक होता है या बहुत पूजा पाठ करता है, तो उस व्यक्ति की सारी ऊर्जा और शक्ति आपको तुरंत प्राप्त हो जाती है।
हाँ।
तो मतलब आपके कोई पैर के टोज टच करेगा तो उसको प्राप्त हो जाएगी? तो ये आप बता क्यों रहे हो? <laughs> ये तो ये तो वो वाली चीज़ हो गई ना जो जैसे रावण की नेवल का नहीं बताना था किसी को।
ले जाओ यार, आप ही लोगों के लिए है, किसके लिए कर रही हूँ, आप ही लोगों के लिए करती हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है।
पता है पॉडकास्ट देखने के बाद जैसे मंदिर में आपको मिलते हैं लोग सबसे पहले वहीं पे टच करेंगे मैम आशीर्वाद दो।
<laughs> कोई बात नहीं, किसी का उद्धार तो हो जाएगा ना, मेरा जीवन तो उसी के लिए है।
कृष्ण जी आप संभाल लेंगे।
मेरा गुरु शनि एक साथ में सप्तम में बैठा हुआ है, जिसे कहते हैं धर्म धर्म आधिपत्य योग।
जी।
ऐसा व्यक्ति बनता ही धर्म के द्वारा लोगों का भला करने के लिए।
I can understand and feel that.
और मेरा बृहस्पति जहाँ बैठा है वो अपने ही लग्न को देख रहा है, तो डेफिनेटली मेरे ठाकुर जी का मुझ पर इतना बड़ा कृपा दृष्टि है और इतना बड़ा एहसान है मेरे जीवन पर कि मैं अपने लिए तो कुछ मांगने लायक हूँ ही नहीं, लेकिन मैं जब भी दूसरों के लिए मांगती हूँ वो तुरंत सुन लेते हैं। लोग कहते हैं वो हमारी नहीं सुनते और मैं कहती हूँ मैं उनसे दूसरों के लिए जब भी कुछ कहती हूँ वो तुरंत सुन लेते हैं।
Wow! सुन लेते हैं, राइट।
तो ठीक है, मतलब ये ऐसी कोई छुपाने वाली बात नहीं है, लेकिन हाँ एज फादर मतलब जिन्होंने देखा होगा उनको ये नहीं पता होगा कि ये ऐसा कोई काम करने लगेगी या ऐसा कुछ होगा। उन्होंने इसलिए ये बोला होगा कि भाई कोई गलत व्यक्ति छू लेगा या कुछ होगा तो कहीं ऐसा ना हो कि बच्चे के ऊपर गलत प्रभाव पड़ जाए।
जी।
लेकिन ये मैं इन जनरल सबके लिए बता रही हूँ कि जो लोग बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं, मंत्र उच्चारण करते हैं, मैं देखती हूँ बहुत लोग हैं जो दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं, बहुत लोग हैं जो नियम से अपने पूजन पाठ को कभी नहीं छोड़ते।
जी।
ऐसे लोगों का अगर कोई अंगूठा स्पर्श करेगा, चरण स्पर्श करते वक्त अंगूठा स्पर्श करेगा, ऐसे व्यक्ति के ऊपर हमेशा ठाकुर जी की कृपा बनी रहेगी।
थोड़ा लाउड बोलना।
तो ध्यान से ये काम ऐसे भी मत कर देना कि आप किसी तांत्रिक जाके अंगूठा दबा दो तो पता लगे उसके पास जो भूत प्रेत उसने पकड़ के बैठा रखे हो वो आपके साथ चल दिए।
हम्म।
तो ये शक्तियां पाने के लिए या सिद्धियां पाने के लिए गलत व्यक्ति के भी अंगूठे मत दबा देना।
राइट.
पर आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए और खास करके जिसका उच्च का गुरु हो उसको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उसके पैर के अंगूठे को कोई टच ना करे।
Okay, got it.
ठीक है, तो ये छोटी छोटी सी चीजें हैं जिन्हें हमें अपने जीवन के अंदर हमेशा ध्यान रखना चाहिए। जिन लोगों का गुरु और चंद्रमा साथ बैठा होता है उन्हें अपनी फर्स्ट रिंग के अंदर गोल्ड में एक सुच्चा मोती जरूर पहन के रखना चाहिए।
ओके.
गोल्ड में आपने पहली उंगली में पुखराज पहना हुआ देखा होगा, लेकिन आपने कभी भी गोल्ड में सुच्चा मोती पहना हुआ नहीं देखा होगा।
हाँ। जी।
मैंने पहन रखा है लेकिन मेरा भैया नहीं है, मैंने <laughs> मेरे को सिर्फ पसंद है इसलिए पहनती हूँ, मैं कोई स्टोन्स नहीं पहनती हूँ।
जी।
तो लेकिन जिनका है वो ये कार्य जरूर करें। ऐसे व्यक्तियों को अपने कान के अंदर, जिनका गुरु उच्च का है, ऐसे व्यक्तियों को अपने कान के अंदर गोल्ड हमेशा पहनना चाहिए।
जी। जी, जी।
अगर लड़के भी हैं तो वो भी अपना एक कान छिदवाकर जरूर गोल्ड का कोई ना कोई एक छोटा सा टॉप्स या बाली जरूर पहन लें। उससे क्या होता है, उनकी ऊर्जा ट्रांसफर नहीं होती।
ओके, तो एनर्जी कंज़्यूम कर पाते हैं।
ओके।
उच्च का गुरु जिसका भी होगा ना, वो क्या है, उसकी ऊर्जा जो होती है वो तुरंत दूसरे के पास चली जाती है और वो व्यक्ति जो होता है वो डल होता चला जाता है।
हम्म।
और फिर थोड़े दिनों बाद जब वापस से उसकी ऊर्जा री कलेक्ट होती है तब वो वापस से फिर अपने उसमें आता है।
रीजनरेट होते हैं, हाँ। चलिए आगे। तो मतलब वो अपनी ही पावर्स को अच्छे से अपने पास यूज़ नहीं कर पाता।
हाँ, क्योंकि अगर लग्न को देखता हुआ गुरु है और खास करके अपने ही लग्न को यानी कि धनु या मीन को देखता हुआ गुरु है, तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वो स्टार फिश की तरह होता है।
ओके। हम्म।
वो बीमार भी पड़ेगा ना तो उसकी बॉडी स्वतः ही अपने आप ठीक कर देगी उसको, ठीक है।
ओके, गॉट it.
ऐसे व्यक्ति की अगर ऊर्जा डाउन होगी तो ऐसे व्यक्ति को धीरे-धीरे करके ऊर्जा अपने आप प्राप्त होती चली जाएगी, है ना।
जी।
लेकिन हाँ, ध्यान रखना पड़ता है, आपके कर्म वैसे होने चाहिए। ये नहीं कि आप गलत काम करें और फिर कहें कि मैम ने तो ऐसा बोला था।
हम्म।
गुरु रिलेटेड उसमें आ रहे हो तो गुरु से रिलेटेड चीजों का ध्यान भी रखिए, ठीक।
राइट।
तो ऐसी स्थितियों और परिस्थितियों में ऐसा व्यक्ति जो होता है ना, वो अपनी ऊर्जाओं को स्वतः ही वापस से खुद बना लेता है, रीजनरेट कर लेता है। तो उच्च के गुरु वालों के साथ भी सेम चीज है।
हम्म।
उनकी ऊर्जा जब कोई ले जाएगा तो वो बहुत डल हो जाएंगे, ऐसा लगेगा पता नहीं किसकी नजर लग गई, पता नहीं क्या हो गया, किसी ने तंत्र मंत्र कर दिया, और दो चार दिन बाद वो वापस से
हम्म।
उस उतने ही एनर्जेटिक हो जाएंगे। तो ये छोटी-छोटी चीजें होती हैं, इनको ऐसे व्यक्तियों को ध्यान रखना चाहिए। पीले रंग का वस्त्र ऐसे व्यक्तियों को कभी भी ऊपर नहीं पहनना चाहिए।
ओके।
जैसे आपने शर्ट पहन रखी है ना, ऐसे व्यक्तियों को शर्ट पीले रंग की नहीं पहननी चाहिए जिनका गुरु उच्च का होता है।
ओके।
ऐसे व्यक्तियों को इनर क्लोथ्स येलो पहनने चाहिए, जैसे कि नीचे आपने बनियान पहन ली येलो, ठीक है, तो आप अंदर या कोई अंदर पीले रंग की टी शर्ट पहनकर आपने ऊपर कोई और कलर की टी शर्ट पहन ली या शर्ट पहन ली, वो एक अलग चीज है।
येलो पहनना चाहिए। हम्म। Got it.
लेकिन पीले रंग का कपड़ा आप सामने मत पह-, पहनिए, वरना क्या होगा, वापस से वही सेम चीज। आपसे ज्यादा अगर किसी व्यक्ति के अंदर आपसे लेने की ताकत होगी तो वो आपकी ऊर्जा आपसे ले जाएगा
ओके।
और आपको पता भी नहीं चलेगा। और आप क्या सोचेंगे, मुझे नजर लग गई है,
हाँ।
मैं बीमार पड़ गया, क्यों? क्योंकि मुझे नजर लग गई है।
हम्म।
जिसकी भी कुंडली में उच्च का गुरु होता है ना, वो बहुत जल्दी डल होता है।
जी।
अगर वो अपने नियमित पूजा पाठ नहीं करता है, अगर वो अपनी चीजों को संभाल कर नहीं रखता है, आपको भंडार दिया है ठाकुर जी ने ऊर्जा का भंडार, लेकिन उसको संभालना, उसको कंट्रोल करना तो आपके ही हाथ में,
राइट। हाँ। हम्म।
ठीक है।
जी।
जिनके उच्च के गुरु होते हैं, ऐसी स्त्रियों को अपने पैर के तलवे में मेहंदी जरूर लगा कर रखनी चाहिए।
हमेशा।
कोशिश करना चाहिए हमेशा।
ओके।
सर्दियों में थोड़ा टफ हो जाता है, जुकाम वगैरह होगा, पर गर्मी गर्मी तो आप अपने पैर के तलवों में मेहंदी जरूर लगा के रखिए, नहीं तो थोड़ी सी लगा लीजिए, एक डॉट लगा लीजिए, जरूर लगा के रखनी चाहिए।
ओके।
ऐसी स्त्रियों को नंगे पैर ज्यादा नहीं घूमना चाहिए।
ओके, हमेशा फुटवेयर रखें।
ऐसी स्त्रियों को इतने ऊंचे से ज़्यादा कपड़े नहीं पहनने चाहिए।
ओके। यहाँ बहुत सारे कमेंट्स आएंगे कि मैम बहुत ऑर्थोडॉक्स है और ऐसे ऐसे, बट
बेटा जी मैं तो सिर्फ वही चीज़ बताती हूँ जिससे आपका फ़ायदा हो।
हम्म।
मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, मैं फर्स्ट टाइम बेजान दारूवाला जी से मिलने गई थी, आपने शायद उनका नाम सुना होगा। हमारे ज्योतिष के अंदर उनका बहुत नाम है, बहुत आ, उनका बहुत बड़ा माना जाता था।
जी।
और बेजान दारूवाला मतलब अपने आप में एक ब्रांड। तो जब मैं उनसे फर्स्ट टाइम मिलने गई, बहुत प्यार करते थे वो मुझसे। जब मैं उनसे मिलने गई तो मैं जैसे ही उनके कमरे में एंटर हुई, उन्होंने मुझे देखा और मुझे बोला कि वाह तू बहुत प्यारी लग रही है, बहुत सुंदर लग रही है मेरी बुलबुल, ऐसे बोलते थे वो। मतलब उनका बोलने का तरीका ही बहुत अलग था, बहुत एनर्जेटिक व्यक्ति।
जी।
तो उन्होंने मुझसे दो चीज़ें बोली। मैं बहुत छोटी थी, मुझे समझ नहीं आया कि इन्होंने ऐसा क्यों बोला, लेकिन जब बाद में मैंने चीज़ों को पढ़ना और बाद में जब चीज़ों को बहुत ज़्यादा गहराई से जानना चालू करा, तब मुझे समझ में आया अच्छा ये मतलब था इस चीज़ का। क्योंकि देखिए कोई भी ज्ञानी व्यक्ति ना आपको कभी ये नहीं बताएगा कि तेरा गुरु खराब है तो तू ये कर ले, तेरा शुक्र खराब है तो तू ये कर ले, नहीं, वो आपको सिर्फ ना कुछ चीज़ें पकड़ा देगा, कुछ कीज दे देगा, कुछ कीज दे देगा कि इन कीज को हमेशा संभाल के रख ले बेटा, तो तेरी किस्मत का, तेरे भाग्य का ताला खुला रहेगा।
क्या टिप्स दे देंगे। हम्म। हाँ।
उसी तरीके से उन्होंने मुझे दो चीज बोली। एक तो उन्होंने मुझे ये बोला तू कभी पतली मत होना,
अच्छा। ओके।
तेरे ये गाल है ना, ये जितने फूले रहेंगे ना उतना अच्छा रहेगा।
हाँ।
वो मुझे बाद में समझ में आया कि उन्होंने मुझे ऐसा क्यों बोला। जब मैंने बहुत ज़्यादा इसको पढ़ा और जब मैं बहुत गहराई में एस्ट्रोलॉजी में गई, तब मुझे पता लगा कि उन्होंने कितनी गहरी बात मेरे लिए बोली थी उस दिन।
क्यों? बताइए।
नहीं, वो नहीं बताऊंगी, <laughs> वो पर्सनल है।
अच्छा, वो नहीं बता सकते।
और दूसरा उन्होंने मुझे हमेशा ये बोला था कि तुम अपने पैर के अंदर ना एक काला धागा हमेशा बांध के रखना और तेरे पैर किसी को दिखने नहीं चाहिए,
ओके।
ठीक। और वही सेम चीज अगेन वही आ जाती है जो मैं आपको उस समय बोल रही हूँ कि जिन जिन के भी गुरु अच्छे हैं, अच्छी जगह प्लेस्ड हैं, ऐसे लोगों को इतने से ज्यादा अपने पैरों को
हम्म। शोकेस नहीं करना चाहिए,
नहीं करना चाहिए, वरना आपको यूट्रस रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी ही आएगी।
चेक कर लो और फिर ध्यान दो,
चाहे आप ये कहिए कि ये शुक्र से रिलेटेड है, चाहे आप ये कहिए कि ये आपको बृहस्पति से कोई आ, मैच नहीं कर रहा, आप कुछ भी कहते रहिए और आप कितनी भी कुंडली किसी को दिखाते रहिए, लेकिन इसका कॉज यही बनेगा,
ओके।
आपका यूट्रस रिमूव होगा ही होगा, आपको पीरियड्स की प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, आपको संतान संबंधी दिक्कतें आएंगी ही आएंगी, आपके अबॉर्शन ज्यादा से ज्यादा होंगे ही होंगे।
हम्म।
बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जिनको आपको ध्यान रखने की जरूरत होती है।
ये कॉम्बिनेशंस हैं कुंडली के। कुंडली कोई आपको बहुत बड़े बड़े रेमेडीज बताने से नहीं हो जाती। कुंडली के अंदर आप छोटी छोटी चीजों को भी फॉलो कर लेंगे ना, दो चार पांच चीजें भी फॉलो कर लेंगे तो भी आपको बहुत बल मिल जाएगा और आपकी कुंडली हमेशा आपका सपोर्ट करेगी।
राइट।
और बृहस्पति तो भाग्य बनाने वाले ग्रह हैं।
लग के।
हाँ, बृहस्पति हमेशा आपको सहायता देने वाले ग्रह हैं। आपको पता है पूरे ब्रह्मांड को जो संभाले हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ Jupiter है। अगर आप साइंस के हिसाब से भी देखें तो केवल एक Jupiter है जो पूरे के पूरे ब्रह्मांड को संभालते हैं, कंट्रोल नहीं करते, संभालते हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
दोनों चीजों में अंतर है, एक लाइन है दोनों चीजों के अंतर, एक कंट्रोल करना, एक संभालना। शुक्र कंट्रोल है, बृहस्पति संभालना है, केयर है।
वाओ। लाइक आप ना चीज़ें इतनी कॉम्प्लेक्स चीज़ें इतने स्मूथली और आराम से बता देते हो कि मेरे को ऐसे लाइक मेरे को इतने जल्दी चीज़ें समझ नहीं आती, तभी शायद मेरे को इतने सारे पॉडकास्ट लगते हैं ऑकल्ट साइंस समझने के लिए। बट आप जब बताते हो तो मेरे को चीज़ें क्लियर हो रही होती है और सेंस बनाती हैं। बट ये गाल वाले पे मेरा दिमाग अटक गया कि ऐसा क्या बोला उन्होंने आपको। <laughs> बट हाँ जी, मूविंग ऑन, बताइए बताइए।
वो मैं अलग से बताऊंगी।
हंड्रेड परसेंट
तो बृहस्पति जब जब भी आपकी कुंडली के अंदर आपको अच्छे रिजल्ट्स दे रहे होंगे, आपको इसको संभालना होगा, है ना।
जी।
आपको सात्विकता के साथ रहना आना होगा। आपको अपनी हर चीज अपने प्रधान, अपने इष्ट को समर्पित करनी होगी।
हम्म।
आपको अपने से बड़ा अपने ईश्वर को हर जगह रखना ही होगा। आप कोई भी घर का कार्य करिए, आप पीछे हट जाइए, चाहे वो काम में आपने ही पैसा लगाया, आपने मेहनत करी, आपने एक बहुत बड़ा ऑफिस खोला, लेकिन आप अगर उसका इनोग्रेशन कर रहे हैं ना, आप अपने माँ बाप को बैठा दीजिए, आप हैं ही नहीं कहीं, आप तो फकीर बन जाइए ना।
राइट। हम्म।
कर करके दूसरों को देते जाइए।
राइट। खुद मैं मैं नहीं आनी चाहिए।
आप मेरे साथ ब्यावला करने गए, आपने ठाकुर जी का ब्यावला मेरे साथ पूरा देखा करा, आपने देखा मैंने हर काम अपनी मम्मी से करवाया
हाँ जी। हाँ।
कि मम्मी आप करो या बुआ जी आप करो, ठीक, या तुम कर लो या आप कर लो वरुण।
जी।
मैंने किसी चीज को टच नहीं किया। आज तक मेरे यहाँ इतने हवन होते हैं, इतनी पूजाएं होती हैं, मैंने आज तक सिंगल एक पूजन भी अपने लिए नहीं किया। मैंने संकल्प भी लिया होगा तो हमेशा दूसरों के लिए लिया होगा।
हम्म।
जब मेरे गुरु बृहस्पति मुझे यही बल दे रहे हैं कि तुम्हें करना ही दूसरों के लिए है,
राइट।
तो आप अपने जीवन से मैं हटा दीजिए, अहंकार हटा दीजिए, मतलब हटा दीजिए, मतलब ही होना बंद कर दीजिए। अब बहुत सारे लोग कमेंट्स करेंगे तो आप इतनी फीस क्यों लेती हैं, वो भी मैं लोगों के उद्धार के लिए ही ले रही हूँ, अगर आपको समझ में आए तो।
हम्म। और जिनको आज नहीं आ रहा, I guess अगर मैं मैम के साथ जैसे ऑफ कैमरा भी बैठता हूँ तो मैम के विजन जो है, जो बहुत सारे हमने पॉडकास्ट में बात भी करी है, मंदिर जिसके लिए बहुत सारे लोगों ने स्कैम और पता नहीं चंदा इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया, I don't know why, but वो अलग टॉपिक है। अगर आप मैम के एक्चुअल मोटिव समझोगे तो आपको समझ आएगा कि क्यों इतनी हाई फीस है एंड एवरीथिंग।
इसी के साथ एक चीज और बताती हूँ, आपने एक चीज़ नोट करी है, हम कोई वीडियो बनाते हैं, हम कोई रील बनाते हैं, हमारी रील 500, 700, 1 मिलियन तक जाती है, और कोई दूसरा मेरी रील डालता है तो उसकी 10-10, 12-12, 22-22 एम तक क्रॉस हो जाती हैं, 30-30 एम तक चली जाती हैं उसकी रील।
हाँ। हाँ। राइट।
और एक नहीं हजारों लोग डालते हैं और उनकी रील्स जाने कहाँ से कहाँ चली जाती हैं। अगर मैं सच बोलूं वरुण, तो मुझे ऐसा लगता है हजारों चैनल्स खड़े हो गए, हजारों लोगों को रोजी रोटी मिल गई। क्यों? क्यों? मैं तो उनसे कुछ नहीं ले रही या आप तो उनसे कुछ नहीं ले रहे, लेकिन ये किस्मत ही है कि मेरी बनाई हुई चीजों से या मेरे द्वारा लोगों का भाग्य जागना है,
जगत कल्याण।
मेरे द्वारा लोगों की चीजें बननी ही हैं।
हम्म।
बृहस्पति ये केवल मेरे साथ नहीं है, I am तो जस्ट एग्जाम्पल। बहुत सारे लोगों का ऐसा है कि आप करते हैं दूसरे का भला हो जाता है, वो ऊपर चढ़ जाता है, आप वहीं रह जाते हैं।
हम्म।
लोग पार्टनरशिप करते हैं, दूसरा बन जाता है, आप नीचे हो जाते हैं। तो इस चीज को बैलेंस करना सीखे बेटा कि वो भी चढ़े और आप भी नीचे ना हो। इन चीजों को बैलेंस करिए। अगर आपने इसको बैलेंस करना सीख लिया तो आप भी अपना भी उद्धार करेंगे और दुनिया का तो उद्धार आप करेंगे, क्योंकि अगर बृहस्पति आपकी कुंडली में अच्छी पोजीशन पे हैं, अच्छी जगह बैठे हैं, उचके हैं, तो इसका मतलब आपको ठाकुर जी ने किसी एक मुख्य उद्देश्य के लिए ही पृथ्वी पर भेजा है। आप ठाकुर जी के ही दूत हो, आपको ठाकुर जी ने नियुक्त किया है अपने बाकी के बच्चों को देखने के लिए, संभालने के लिए या उनका सहारा बनने के लिए। तो जिनके भी बृहस्पति अच्छे हैं वो आज से इस चीज को समझ लें कि आपका जीवन सिर्फ आपके लिए नहीं है, या आपके जीवन के गुरु केवल आपकी प्रसिद्धि, आपका नाम नहीं है। आपके अच्छे गुरु से लाखों, हजारों, करोड़ों लोगों का भला हो सकता है, तो उसके लिए भी आप कार्य करना स्टार्ट कर दीजिए।
लाइक अपने आप से खुद को हटा दो और पूरा समाज के लिए कर दो, तो फिर समाज आपके लिए कर ही देता है। लाइक I feel that.
समाज को करने नहीं करना, मत करने दीजिए।
हाँ, ये ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए।
देखिए, आप जरूरी नहीं है कि हम दोनों पॉडकास्ट करते हैं तो सब हमें बहुत अच्छा ही बोलते हैं, हमें बोलने वाले बुरा भी बोलते हैं, हमें करने वाले बहुत क्रिटिसाइज भी करते हैं। लेकिन वरुण तो चूंकि मेरे साथ बहुत जगह घूमते हैं, इसलिए वरुण को पता है ये चीज़ कि लोग मुझसे, इवन कल मुझसे खुद वरुण ये कह रहे थे कि मैम लोग आपसे कितना प्यार करते हैं, आप जहाँ जाती हो लोग आपको मिल जाते हैं, और मिलते ऐसे नहीं मिलते कि मैम हम आपको देख रहे हैं या कुछ करें।
हम्म।
लड़कियां ऐसे जोर से मुझे गले लगाती हैं और खूब भभक भभक के रोती हैं
हम्म।
कि जैसे उनको ना उनकी माँ पता नहीं कितने सालों बाद मिल गई। ये प्यार, ये अपनापन मुझे बहुत मिला है, बहुत मिला है। Thank you, आप सबकी वजह से ही मिला है, thank you so much. लेकिन ये प्यार, ये अपनापन बहुत मिला है। अब इसके अंदर बहुत सारे लोगों ने हमें बुरा भी कहा, क्रिटिसाइज भी किया, बहुत सारे बैड कमेंट्स भी किए, बहुत सारी बुरी चीजें भी की। लेकिन अगर हम उन चीजों पे ध्यान देने लगते तो जो इतने सारे बच्चे प्यार करने वाले हैं वो कैसे मिल पाते?
पॉसिबल नहीं।
और हमारी एक्सपेक्टेशंस ना, जिनकी, जिनका गुरु बृहस्पति अच्छा होता है, उनकी एक्सपेक्टेशन कभी भी इंसान से होनी ही नहीं चाहिए।
That's a deep thought.
आपकी एक्सपेक्टेशन किसी इंसान से होनी ही नहीं चाहिए।
Right.
आपको ईश्वर देख रहे हैं, आप किसकी थर्ड आई में हो? ठाकुर जी की। आपका बिग बॉस कौन है जिसका कैमरा हमेशा ऑन है? ठाकुर जी।
Prabhu ji.
तो आपका बृहस्पति आपको आपके ईश्वर से डायरेक्ट कनेक्ट करता है, आपका डायरेक्ट संबंध बनाता है आपके ठाकुर जी के साथ।
Hmm.
तो आपको वो देंगे फल। आप दुनिया से क्या एक्सपेक्ट करोगे कि वो देंगे आपको? वो क्या दे देंगे? नाम, शोहरत, पैसा, सोना, चांदी, घर, गाड़ी। लेकिन अगर आपने ठाकुर जी के दस लोगों का आपने भला किया तो वो शायद जितना एक आम आदमी देगा ना, उससे हजार गुना ज्यादा आपको देने की ताकत रखते हैं।
राइट. उन्हीं से मांगो, उन्हीं से बात करो, लाइक I feel that.
मकर राशि वालों के छोटे-छोटे वाद विवाद चलेंगे इस वक्त में, बहुत काम का लोड आ जाएगा,
जी। हम्म हम्म।
बहुत सारी चीजें मल्टीपल एक साथ चलेंगी और ऐसे लोगों को मैनेजमेंट अपना बहुत अच्छा करना पड़ेगा। कोई भी चीज ऐसी नहीं होगी जिसे वो छोड़ पाए। करना सब कुछ है पर मैनेज करना है, और ये लग रहा है कैसे होगा, नहीं आया कुछ नहीं आया, आया तो एक साथ बहुत काम आ गया।
हम्म।
ये मैनेजमेंट ये पूरे एक साल इनको करके चलना है, तो इनके लिए बहुत चीज़ें बहुत स्मूथ हो जाएंगी। लव लाइफ में बहुत दिक्कतें आएंगी, इमोशनली ये बहुत वीक रहेंगे। पार्टनर की तरफ से इनको बहुत सारी चीज़ों को लेकर परेशानियों का सामना करना पड़ेगा।
ओके।
ठीक है, मकर राशि वालों को एक तो अपने से बड़े लोगों के चरण स्पर्श जरूर करने हैं। कोई भी कार्य के लिए जा रहे हैं अपने से बड़ों के चरण स्पर्श करके जाइए।
जी।
ठीक है, मकर राशि वालों को मंदिर में जाकर कोई सेवा जरूर करनी है।
हम्म। ओके।
ठीक है, जैसे आपने वहां जाके प्याऊ लगा दिया, आपने वहां जाकर प्रसादी दे दी, बहुत गर्मी है तो आपने शरबत वितरण कर दिया, चाहे आप महीने में एक बार ही करिए लेकिन करिए जरूर।
जी। हम्म।
ठीक है, गुरुवार के दिन अगर आप किसी ऐसी सिटी में रहते हैं जहां बहता हुआ जल है, तो गुरुवार के दिन दिन के 12 बजे से पहले बहते हुए जल में आपको एक मुट्ठी करीबन हल्दी प्रवाह कर देनी है।
ओके। ओके।
ठीक है, कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए ये बहुत अच्छा समय आने वाला है।
जी।
धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, आपको नए अवसर मिलेंगे काम करने के, आपको बाहर जाने की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, आपके अच्छे अच्छे लोगों से संपर्क चालू हो जाएंगे, आपको बहुत नया ज्ञान प्राप्त होगा, बहुत अच्छी एडवाइजेज आपको मिलनी चालू हो जाएंगी।
ओके, आई क्या? हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
हेल्थ को लेकर कॉन्शियस रहिएगा, घर परिवार के बड़े बुजुर्गों की हेल्थ को लेकर आप थोड़ा सा कॉन्शियस रहिएगा, आपके चिकित्सा को लेकर खर्चे बढ़ जाएंगे।
ओके।
मकर राशि वालों, आपके लिए एक चीज़ और ठाकुर जी दिखा रहे हैं, आप लोगों को अपने घर को प्रोटेक्ट करके चलना है। आपके घर के ऊपर तंत्र मंत्र बहुत आराम से हो सकता है। इस समय में नज़र दोष वगैरह आपको बहुत इजीली लग सकता है। दो बूंद शहद डालकर स्नान करना चालू कर दीजिए। शहद के अंदर केसर डाल के ठाकुर जी का अभिषेक करना चालू कर दीजिए।
बीच में से आया आप लोगों के लिए, देख लो, इम्पोर्टेंट है।
और अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई नेगेटिविटी है या कोई नज़र दोष है जो आपको दिक्कत दे रही है या आपके लिए पीड़ा का कारण बन रही है, तो आपको नित्य नियम से रोजाना अपने घर के अंदर बैठकर गणपति जी का पूजन अर्चन जरूर करना चाहिए।
हम्म।
उनका कोई भी पाठ कर लीजिए, गणेश संकट स्तोत्रम का पाठ कर लीजिए, गणेश जी के किसी भी मंत्र का जाप कर लीजिए, और ये नियम से करना है। आपको अपने घर का पूजा, जो जहाँ पर पूजा स्थल होता है, जो पूजा का क्षेत्र है, उसको गंदा नहीं रखना है।
हम्म।
पुरानी चीज़ें वहाँ पर आपको ज़बरदस्ती हमेशा रखे नहीं रखनी है। जो काम की चीज़ नहीं है, पुराने फूल हो गए, पुरानी चीज़ों को, उनको प्रवाहित करिए, उनको हटाइए वहाँ से।
हम्म।
अपने घर के मंदिर को कभी भी गंदा मत रहने देना, घर में जाले मत लगने देना। नेगेटिविटी आएगी आएगी, थाउजेंड परसेंट आएगी, और अब तो आदेश उधर से आया है तो आएगी आएगी।
जी।
मीन राशि, मीन राशि वालों को बहुत सतर्कता के साथ कार्य करना है। एडवाइस लेके चीज़ों को बहुत अच्छी तरह जांच पड़ताल करके, मतलब आपको सिर्फ जो ऊपर दिख रहा है ना उस पर भरोसा नहीं करना है, आपको अंदर तक तय में जाकर सारी चीज़ों को अच्छी से जांचना है, तब आपको उस पर ट्रस्ट करना है।
हम्म हम्म। पूरा।
जी, जिनके रिलेशनशिप फिफ्टी फिफ्टी चल रहे हैं कि थोड़े ठीक हैं थोड़े ख़राब हैं, थोड़े ठीक हैं थोड़े ख़राब हैं, ऐसे लोगों को इस वक्त पर दिक्कतें आ सकती हैं अपने पार्टनर्स से कमिटमेंट को लेकर।
जी। जी।
मीन राशि वालों के छोटे-छोटे काम होते होते रुक जाएंगे और छोटी-छोटी चीज़ों में अवरोध पैदा हो जाएंगे।
ओके।
इर्द गिर्द के लोग ही आपके कामों में टांग लगाएंगे।
ओके।
मीन राशि वालों के लिए फाइनेंशियली थोड़ा सा संभल के चलने का समय है।
हम्म हम्म।
हेल्थ को लेकर आपके लिए ये समय थोड़ा सा परेशानी वाला रहेगा,
ओके।
लेकिन स्टूडेंट्स के लिए इस टाइम बहुत अच्छा है। आप जो मेहनत करोगे आपको उसका रिजल्ट ज़रूर मिलेगा।
मीन राशि वालों को नित नियम से संध्या के वक्त, शाम के वक्त मंदिर में जाकर बैठना है। अगर आप आरती के वक्त जा सकते हैं तो ये आपके लिए और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा।
आरती अटेंड करें जाके।
आरती अटेंड करिए।
ओके।
जो आरती के बाद की जो लौ होती है ना, जो हमें प्राप्त होती है, वो आपको ज़रूर लेनी चाहिए।
जी। ओके।
और आपको नित्य नियम से हो सके तो रोजाना ये कार्य कर लीजिए, रोज नहीं हो तो कम से कम आप हफ्ते में एक बार या दो बार तो ये कार्य ज़रूर कर लीजिए कि आप मंदिर में जाकर माथा, पहले तो आप ठाकुर जी के सामने अपना माथा रख दीजिए और उसके बाद में आप अपनी चीज़ों के लिए उनसे क्षमा ज़रूर मांगिए, क्योंकि ये वो टाइम है मीन राशि वालों के लिए जो उनकी सालों पहले करी हुई गलतियों का भी इस समय उनको परिणाम दे देंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
आपने जैसा जो कर्म किया होगा उसका आपको इस वक्त रिजल्ट मिल जाएगा। सपोज आपने किसी को बहुत सालों पहले हर्ट किया तो अब कोई आपको हर्ट करके चला जाएगा। आपके पास्ट कर्मास
वापस आएंगे।
वापस आपके ऊपर इस वक्त में आएंगे।
हम्म।
तो ये थी हमारी बारह राशियां और बारह राशियों पे प्रभाव।
जी। जी।
लेकिन इसके बाद ये होता है वरुण कि आपकी कुंडली में आपका बृहस्पति कहाँ बैठा है और फिर उसका आपके चंद्रमा के साथ क्या संबंध है, आपकी कुंडली में बैठे हुए चंद्रमा का नक्षत्र कौन सा है, फिर अभी गोचर में जो गुरु चेंज हो रहे हैं उनका नक्षत्र क्या है, फिर उन नक्षत्रों के अनुसार गणना की जाती है।
हम्म हम्म।
तो एक पर्सनल आपकी कुंडली होती है जो आपको ये बताती है कि क्या-क्या चीज़ें आपकी ऊपर नीचे होने वाली हैं।
जी।
बाकी इन जनरल अगर हम बात करें तो चंद्र राशि के हिसाब से ये प्रभाव आएगा।
ओके। अ, जैसे गोचर चेंज होते हैं तो इसका अ, पूरे उसमें भी फ़र्क आता है, जैसे कि इंडस्ट्रीज़ में या फिर अ, कि जैसे बहुत ज़्यादा देश विदेश में चीज़ें होने लग जाती हैं तो उसमें भी कुछ फ़र्क आता है?
हाँ, फर्क आएगा। वो तो वैसे भी इस साल बहुत सारे प्रभाव आने ही वाले हैं हमारे। अगर हम वर्ल्ड वाइड बात करें या हम इंडिया की बात करें तो बहुत सारे प्रभाव हमें देखने को मिलेंगे, प्रकृति के अंदर भी, प्रशासन के अंदर भी, फाइनेंस के अंदर भी, बहुत बड़े-बड़े डिसीजंस को लेकर भी। तो जितने भी बड़े लोग हैं उनको भी अच्छे से सलाह लेकर, सारी चीज़ों को बहुत गहराई तक नाप कर, आगे के फ्यूचर को बहुत अच्छे से आपको परिपक्व होकर जानकर तब आपको डिसीजंस लेने चाहिए। लेकिन वही वाली बात है, हम उस पर बात इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि एक नॉर्मल जनता तो फिर भी हमारी बात मान लेती है, लेकिन जो उस पद पे बैठा होता है ना, उसके गुरु के साथ साथ कहीं ना कहीं उसका सूर्य और उसका राहु भी बहुत प्रभावित हो जाता है।
जी।
तो उनके अंदर मैं अहंकार इतना आ जाता है कि फिर उनको किसी की अच्छी बात भी उस समय नहीं, हम अपने आप करेंगे, वो वाली फील आ जाती है।
जी।
तो इसलिए हम क्या बात करें उस बारे में, वो बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है। पर हाँ, फ़र्क तो आएगा ही आएगा, लेकिन
Okay, got it. हाँ, ओके, सो आई, ये एक चीज़ है थोड़ी सी मेरे को पूछनी है, पता नहीं पूछनी चाहिए या नहीं पूछनी चाहिए, बट, uh, अभी आपने देखा होगा बीच में कट आया होगा, और अगर आप कैमरा फोकस करोगे, मैं एडिटर को कहूँगा कि थोड़ा सा फोकस डालेगा, तो आप थोड़े से जोन आउट हुए थे। जोन आउट एज इन कि आप कभी इधर देख रहे थे और कभी उधर देख रहे थे, और फिर आपने एकदम से बोला कि राशि वालों को थोड़ा सा तंत्र और इन सारी चीज़ों से ध्यान देना चाहिए, ठाकुर जी दिखा रहे हैं जी। सो ये लाइक वो एकदम से क्या हुआ था, उसके बाद फिर हमने पॉज लिया और फिर हमने आपने जल लिया, और लाइक थोड़ा सा आप बताएंगे ऑडियंस को भी प्लीज़।
नहीं, वो ठाकुर जी गुरु हैं मेरे, तो नेचुरल बात है कि वो देखिए आप इतने सालों से मेरे साथ, इतने महीनों से आप मेरे साथ पॉडकास्ट कर रहे हो, और मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा पॉडकास्ट आपने ही किया और सबसे लंबे पॉडकास्ट भी आपने ही करे।
जी। महीनों से, जी।
आपने कभी देखा नहीं होगा कि मैं कोई स्क्रिप्ट लेकर बैठती हूँ, मेरे किसी भी उपाय के लिए मैं कोई मोबाइल खोलती हूँ या मैं कोई किताब खोलती हूँ या मैं मतलब मैं बैठी हूँ तो मैं बैठी हूँ, फिर वो कंटिन्यूसली चलती हैं चीज़ें।
हाँ। जी, हम्म।
तो वो कहीं ना कहीं वो रहते तो है ना मेरे साथ में कि अब तू कुछ गलत ना बता दे या तू ये बताना, तो शायद वो मुझसे मिस हो रहा था, तो एज अ गुरु अ, उनको बताना ही था मुझे आके कि तू छोड़ रही है, रुक जा, ये बता दे।
गुरु के गुरु। जी। जी।
यही तो कृपा है, यही तो प्यार है, इसी के आगे तो मैं वारी वारी
हम्म।
कि वो मतलब कुछ गलती मुझसे हो ना जाए उससे पहले वो आके खड़े हो जाते हैं कि ये कैसे भूल रही है, ये कैसे तुझसे हो रहा है।
हम्म। ओके। अ, एक चीज़ और मैं अपनी साइड से डालना चाहूँगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि प्लीज़ जितने भी लोग हैं थोड़े से होशियार रहें, क्योंकि मैम के नाम पे बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीक़ों से पैसे चार्ज कर रहे हैं, बहुत सारा मिसलीड हो रहा है, बहुत ही मतलब मैं हर बार मैम से मिल रहा हूँ तो मैम की एक ही परेशानी मैं सुन रहा हूँ और बहुत टाइम से सुन रहा हूँ, और इसमें मैं कहूँगा जितनी, जितने गलत लोग कर रहे हैं उनकी गलती तो है ही है, उससे ज़्यादा कहीं हद तक आप लोगों की भी गलती है कि आप अवेयर नहीं रहते हैं, और इसमें नुकसान सबसे ज़्यादा आप लोगों का ही होता है कि आप कहीं पे भी कुछ भी अमाउंट डाल देते हैं और फिर आप आके कमेंट्स में या फिर हर जगह पे जाके ये परेशान होते हो कि यार हमको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, हमको मैम से कनेक्ट होने को नहीं मिल रहा है। तो आप ये समझो कि मैम के पास चौबीस घंटे हैं, चौबीस ही है ना मैम आपके पास भी, तो मैम के पास भी चौबीस ही घंटे हैं हमारी तरह, और उस पूरे घंटों में आप जितना भी मैम से मिलना चाह रहे हो उसका एक नियम होता है जो सारे मैम के चैनल पे भी मिलता है, बट इसके बावजूद भी बहुत सारे लोग जाके गलत जगह पे अकाउंट्स में, आप एक बार बताओगे सारी चीज़ें जो आप मेरे को बता रहे थे?
देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मेरे यहाँ जो कॉल सेंटर पे बच्चे हैं, जैसे कि श्री है, राधे है या सुधा दीदी हैं, ये जब आपके कॉल्स लेते हैं तो ये वही नंबर लेते हैं जो एस्ट्रो त्रिशला पे या मेरे ऑफिशियल Instagram पेज पर जो नंबर है, और वहाँ पर दोनों जगह मेरे एस्ट्रो त्रिशला पे भी ब्लू टिक है और मेरे Instagram पर भी ब्लू टिक है। तो पहली बात तो ये है कि आप कहीं भी देख रहे हो, कुछ भी देख रहे हो, लेकिन अगर आप मेरे सही नंबर पे नहीं पहुंच रहे हो तो आप बिल्कुल भी पेमेंट मत करो,
हम्म।
बिल्कुल पेमेंट मत करो जब तक आपको कंफर्म नहीं हो जाता।
जी।
दूसरी चीज़, लोग इतना तक कर रहे हैं वरुण कि गूगल पे में ऊपर नाम लिख देते हैं एस्ट्रो त्रिशला, लेकिन उसके अंदर बैंक रिसीवर नेम भी आता है।
जी। हाँ।
थोड़ा सा होशियार बनो बेटा, उसके नीचे बैंक रिसीवर नेम आता है, उसके अंदर वो कोई भी नाम लिख के दे रहे हैं,
हम्म।
ठीक। तो अगर आप मुझे पेमेंट कर रहे हो तो बैंक रिसीवर नेम के अंदर या तो मेरा नाम आएगा त्रिशला चतुर्वेदी, चतुर्वेदी ही आएगा।
और कुछ नहीं।
आज जो कह रहा था आपके सामने जो बात चल रही थी वो कह रहा था त्रिशला शर्मा है मेरी वाइफ का नाम, आप अकेली त्रिशला थोड़ी ना उस दुनिया में।
जी।
तो त्रिशला शर्मा और त्रिशला चतुर्वेदी में अंतर है भाई, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो मेरे यहाँ है वो यशी, आपको पता है यशी चतुर्वेदी। तीसरी जो आपको नंबर मिलेगा वो मिलेगा आपको संजय सर का, यानी कि मेरे हस्बैंड का।
जी।
यही तीन आपको बैंक अकाउंट्स प्रोवाइड करे जाएंगे।
राइट।
और जिन बैंक अकाउंट के अंदर आपको त्रिशला चतुर्वेदी नहीं मिल रहा है, वहाँ आप एक बार कॉल करके उनसे कह दीजिए कि मैम से आप या तो एक वॉइस नोट बनवा के हमको भेज दीजिए, या मैम से कह दीजिए वो एक सेकंड कंफर्म कर दे कि ये मैम का ही नंबर है।
राइट।
तो वो टीम जो है ना वो एक सेकंड के लिए मेरे साथ कॉल अटेंड आपका करके और आपको कंफर्म करा दे कि मेरी आवाज़ तो आप पहचानते ही हो, मेरी आवाज़ आपको समझ में आती ही है।
जी। हम्म।
तो गलतियां मत करो। और सीधी सी बात है, मैं मानती हूँ मेरी फ़ी बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप मेरी भी सिचुएशन समझने की कोशिश करो। आप दूसरे के हिसाब से या अपने हिसाब से चीज़ें मत देखो, आप एक दिन मेरी पोजीशन पे आकर बैठ के देखो।
राइट। तीन।
मैं इतनी व्यस्तता में होते हुए भी कभी भी आप लोगों को कोई भी मेन चीज़ों से, कोई भी ऐसा इवेंट आ रहा है या कोई ऐसा त्यौहार आ रहा है या कोई ऐसा पर्व आ रहा है, तो मैं कोई ऐसा काम नहीं करती हूँ कि मैं आपको वीडियो ना दूँ, मैं उस पर आपको उपाय ना दूँ। आप उपाय कर लीजिए, आप आराम से चीज़ों को तसल्ली कर लीजिए, पर कम से कम गलत हाथों में मत जाइए। और मेरा कोई असिस्टेंट कभी आपसे मेरे बिहाफ पर बात नहीं करेगा।
हम्म।
अगर मेरे यहाँ आपका अपॉइंटमेंट लिया जाएगा तो आपको मुझसे ही कनेक्ट किया जाएगा, मैं ही आपकी कुंडली देखूंगी।
सर का आप अपॉइंटमेंट लोगे तो आपको सर ही बात करेंगे, यशी का लोगे तो यशी ही करेगी। उनकी जगह कोई ये नहीं कहेगा कि माता जी तो साधना में हम बताएंगे। नहीं, ये मेरे यहाँ नहीं होता। जिस दिन मैंने ये काम करना चालू किया ना, उस दिन तो बेटा मैं दिन के कम से कम पचास अपॉइंटमेंट्स लेना स्टार्ट कर दूंगी। मेरे पास कमी नहीं है। मैं सौ, दो सौ, पाँच सौ लोग अभी बैठा सकती हूँ अपने कॉल सेंटर में और कह सकती हूँ कि वो माता जी से पूछकर हम आपकी कुंडली देखकर आपको बता रहे हैं। मेरे लिए बहुत आसान है एस्ट्रो टॉक या एस्ट्रो योगी या जो भी जितने भी आपके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, इनको दो मिनट के अंदर खड़ा कर सकती हूँ।
जी।
इतनी टीम है मेरे पास एस्ट्रोलॉजर्स की जो हंसते हंसते मेरे साथ काम करेंगे और आप लोगों की कुंडली भी देखेंगे और आप लोगों को बताएंगे भी।
जी।
लेकिन फिर वो माँ नहीं मिलेगी, सिर्फ एस्ट्रो त्रिशला मिलेगी। Now up to you, आपको एस्ट्रो त्रिशला चाहिए या माँ चाहिए।
तो आपको तीन अकाउंट ही पता चल गए, चौथा अगर मेरे पे डालना है तो <laughs> मजाक करो, सिर्फ तीन पे डाल मेरे को आ जाते हैं कि आप ऐसा करो, आप इतनी फीस मैम की है, आप कम ले लो थोड़ा या आप ज़्यादा ले लो, पर हमें जल्दी करा दो। तो हम तो हाथ जोड़ देते हैं कि भैया आपको वैसे डालने पैसे डाल दो, पर हम ये सब नहीं करा रहे।
जल्दी का भी ऐसा है, देखो बेटा मैंने मैं आपको बहुत क्लियर बताती हूँ। बैक कैमरा एक बैठी है,
जी।
हंस रही है, मुस्कुरा रही है, तेरी बात कर रही हूँ चश्मे।
<laughs>
इसकी अपॉइंटमेंट मेरे साथ ना पंद्रह दिन बाद थी, है ना, पंद्रह दिन बाद थी, पंद्रह दिन बाद थी और इसकी अर्जी लगी और ठाकुर जी ने कहा नहीं आज ही बात होगी इससे, आज ही बात करनी है, आज ही बात होगी इससे।
हम्म। हम्म।
इसको स्पेशल फ़ोन किया कि भाई आपकी अपॉइंटमेंट पंद्रह दिन बाद की है, लेकिन आपको आज ही मैम से बात करनी पड़ेगी।
हाँ। तो देखो आप फिर मैम से अपॉइंटमेंट लो,
तो मैं आधीन हूँ उधर,
राइट, अर्जी आप वहीं लगाओ।
वहाँ अर्जी लग रही है, वहाँ से आपको डेट या टाइम मिल रहा है। जब ठाकुर जी हाँ करेंगे तभी तो बात कर पाऊंगी। और अगर आपको सिंपल सिर्फ एक एस्ट्रोलॉजर चाहिए तो बेटा बहुत बैठे हैं, बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉजर्स बैठे हैं जो बहुत अच्छी कुंडली देखते हैं, बहुत अच्छा बताते हैं, तो फिर आप उनसे कांटेक्ट कर लीजिए। लेकिन आपको अगर उससे कुछ स्पेशल चाहिए तो फिर थोड़ा सा तो पेशेंस रखना पड़ेगा।
परफेक्ट। लास्ट सवाल मेरा सबसे ये रहता है, how was I as a host, कैसा रहा AdornTalks का एक्सपीरियंस?
How was I,
पर आपसे कुछ थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताओ। <laughs> लास्ट में को हमेशा मज़ा आता है कि एक लगता है कि मेरा पॉडकास्ट संपूर्ण हो गया। <laughs> जो बोलना चाहो आप, जो मर्जी, डांट दो आप, डांट दो
क्या बोलूं, लोगों ने बोलना स्टार्ट कर दिया वरुण को माँ ने गोद ले लिया है।
<laughs> जो आपको
I don't talk, I don't talk partnership में trishla mam के साथ चल रहा है,
पार्टनर हमारे फिफ्टी परसेंट राइट्स Trishla आपने ले रखे हैं। <laughs>
जबकि Trishla mam अपने ही अकाउंट में कुछ नहीं लेती।
मैं तो कह रहा हूँ चैनल मोनेटाइज करो पहले तो आप, बट है
मोनेटाइज्ड है हाँ, लेकिन मैं लेती नहीं पैसे।
अच्छा, इस पे हम करेंगे बात। सबसे पहले कंग्रेचुलेशंस वन मिलियन के।
Thank you,
इसका तो मैं बताना भूल गया, हमने एक वीडियो बना के भेजी थी, आपकी लाइव देखी थी, बहुत सुंदर थी।
thank you,
बहुत सारे जितने भी पॉडकास्टर्स थे और जितने भी लोग आपसे जुड़े हुए उन सबने विश किया, तो वो बहुत प्यारी इमोशनल वीडियो थी, तो उसके लिए भी Congratulations.
thank you.
And दूसरी चीज़, thank you so much AdornTalks पे आने के लिए।
<laughs> पहले सुन तो लो मैं कैसा हूँ।
अच्छा बताओ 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 बताओ
पहले मैं बता दूं कि आप कैसे हो।
जो आपको जो जो आप बोलना चाहो।
आ, वैसे तो मैं हमेशा वरुण के बारे में बहुत चीज़ें बताती हूँ, लेकिन कल ऑफ कैमरा मैंने वरुण के लिए एक बात बोली थी। और मतलब आ, आप ना जब जीवन के अंदर बहुत सारे लोगों से मिलते हो ना, तो आपको पता चलता है कि वो इंसान आपके साथ में कैसा था या उस इंसान के अंदर दूसरे के अपेक्षा क्या खूबी थी। आपको किसी की खूबी तभी पता चलती है जब आप 100, 200, 500, 1000 लोगों के साथ में मिलते हो, उनसे बात करते हो, तब आपको पता लगता है कि वो सरलता किसके अंदर थी, वो सौम्यता किसके अंदर थी, वो अपनत्व किसके अंदर था, वो आपको तभी अनुभव हो सकता है। तो हम ऐसे ही आ, बात कर रहे थे, तो मैं बोल रही थी कि वरुण के साथ एक बहुत अच्छी चीज़ यह है कि वरुण मेरे साथ ना बिल्कुल मेरे जैसा हो जाता है।
हाँ।
मतलब अगर मैं गोबर पे चल रही हूँ ना, तो वरुण मेरे साथ गोबर पे चल लेगा। वो ये नहीं कहेगा मैम छी ये क्या किया आपने, मैम आप ऐसे कैसे चल सकते हो।
हम्म।
वो एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है कि आप अपने हिसाब से ना ढल के आप दूसरे के हिसाब से ढल जाओ। ये एक बहुत अच्छी विशेषता है जो लोग नहीं कर पाते। सब अपने हिसाब से सबको ढालना चाहते हैं।
हाँ।
मैं ऐसा चाहता हूँ तो तुम ऐसे बन जाओ, मैं ऐसा हूँ तो तुम ऐसे हो जाओ, लेकिन किसी के पद चिन्हों पर चलना इट्स वेरी डिफिकल्ट।
हम्म। हम्म।
और वैसे तो मैंने आज तक बहुत कम लोगों को ये बात कही है, लेकिन मैं आपको सच एक बात बोलूं, आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हो।
बोलिए। वाओ, पूरे बारह साल के स्कूलिंग करियर में मैंने ये सुना है कि मैं सबसे वाहियात स्टूडेंट हूँ।
नहीं, आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हो। रीज़न बीइंग, जितना मैं आपके साथ रही हूँ ना, मैंने एक चीज़ ये देखी है कि आप, आपको मैं जैसे जो सिखाती हूँ ना, आप उस चीज़ को बहुत इजीली फॉलो करते हो।
हम्म।
उसमें आपका मुझे कभी भी आपका विचार नहीं आता,
हम्म।
ठीक है। ऑन कैमरा तो आपको मेरी बात पे हाँ ओके यस करना ही है,
सो ट्रू। <laughs>
वो तो करना ही है, नेचुरल बात है। लेकिन बिना कैमरे के भी आप किसी की चीज़ों को मान रहे हो
हम्म।
और उसके साथ चल रहे हो, ये क्वालिटी ना हर किसी में नहीं होती। घंटों घंटों मैं वेट कराती हूँ वरुण को,
हाँ, हाँ।
टैंट्रम्स।
<laughs> ओ माय गॉड, सीरियसली?
सेलिब्रिटी बन गई है मैम।
कहाँ से लगता है?
नहीं।
मैंने वरुण को परियों का बाग दिखाया,
हाँ, मैं डालूंगा वीडियो, दिखाऊंगा आप लोगों को। मैम हाँ मेरे को डरा रही थी। ओ गॉड, बनाएंगे एक पॉडकास्ट इस पे भी।
मैंने आमेर का फोर्ट दिखाया,
हम्म, खाना खिलाया बहुत स्वादिष्ट।
हाँ, जयपुर घुमाया, खोले के हनुमान जी दिखाए।
हम्म। हम्म।
मतलब जयपुर जो ब्यूटी है ना वो दिखाई आधी रात को।
आधी रात को पूरा जयपुर खाली है और हम बस गाड़ियों में ऐसे भटक रहे हैं, कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी यूं मोड़ दी कभी यूं मोड़ दी। गाड़ी का सायरन आ गया था, पेट्रोल डलवा लो। <laughs> और इतना बस गाड़ियाँ चलाए जा रहे हैं। जी।
पर सच में जयपुर बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छा है।
हंड्रेड परसेंट।
और सबसे अच्छी बात पता है क्या है, जयपुर का हर एक मंदिर तुरंत आपको फल देने वाला है, तुरंत फल देने वाला है।
हम्म। जी।
मतलब किसी भी मंदिर में आप चले जाइए, आप ये नहीं कह सकते कि वहां से आपको कुछ मिलेगा नहीं।
हम्म। पधारो हमारे देश।
एग्जैक्टली।
न्यू ब्रांड एम्बेसडर बन गया हमारा जयपुर का एक।
<laughs>
परफेक्ट, थैंक यू। तो बस मैं समझा कि मैं पानी की तरह हूँ, बस कहीं भी
हाँ, जिसे जिस पात्र में डाल दो वो वैसा ढल जाता है।
वैसा रूल है। चलो, ये good compliment. Thank you so much ma'am, thanks for being on AdornTalks.
Thank you,
हर बार की तरह हमारी पूरी टीम, पूरी जनता बहुत बहुत आभारी, आभारी होता है ना, बहुत बहुत खुश है।
thank you.
मेरी हिंदी थोड़ी ऊपर नीचे हो जाती है, तो बहुत बहुत खुश है हम सारे। और ये
तो हम संस्कृत में पॉडकास्ट कैसे करेंगे?
<laughs> मेरे को सिर्फ गज आता है एक पता है, और कुकुर, इसके अलावा कुछ नहीं सिखा रहे। So thank you so much आप लोगों का भी देखने के लिए पॉडकास्ट, एंड इसी के साथ बने रहे, देखते रहे AdornTalks hindi podcast। एंड एक और मैम का हमने नया चैनल स्टार्ट किया, Karmic Kritya hindi podcast, तो वहाँ पे थोड़ा भूत प्रेत एस्ट्रोलॉजी और डेप्थ में एक और पॉडकास्ट आने वाला है, तो आप वो भी देख सकते हैं। That's it, thank you so much and all the best.
जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा, राधे राधे।